कि आज हम पढ़ेंगे बिरिक का फ्लोर बिखाएंगे अब इंट को बिखाएंगे देखियागा इंट को बिखाने के लिए आपके फिगर दिख रहा होगा देखिए रोड बना हुआ है ठीक है इसे हम क्या करते हैं गाओं में मैंसम देखना को मिलता है या आपकर खरण जायक किनारे किनारे इंट को बांधने के लिए आपको ऐसा दिख रहा होगा इसके वाद एसा मिलेगा यह बांध दिए इंट को बिखा दिए ना एक कांटे निवस है आप समझ पार रहेंगे तो बहुत दूर तक जाएगा हम पूने जाएगा इसकी सब्सक्ति इसकी एक जामें देगा समझ करें अब यह बीच में बिच में बढ़ने का तरीकいます तीट है इसाल टाइक है तौर कि इसलोर कितने परकास पढ़ना यह दो परकास है एक पढ़ना है लुए अब व्यापन दूसरा पढ़ना को कि ब्रीक फ्लोर में दो तरह का इंदर क्या होता है कि इसके अंदर बर्ने के पर किरिया को क्या कहते हैं विधल के दितरा भड़ना है जब करना है जब करते हैं का त तरफ या फिर का घड़न बाइब बनंगे दर या फिर कर देखा रेंगा है नगिए लेकिनाइब कर देगा 75 सेंटिमेटर कि लिए लाइग के लिए लाइग बनाईए तो एक पिकर आपको दिखना आपको पिक्स कर दिया इसकी लंबाई में फिक्स हो कि लंबाई कितना भी हो सकता है पूरे लंबाई में सेम तरह से बिखाते हैं वह सकता है अगले अगले पड़ाएंगे आज हम पड़ाएंगे डाइब नावांड आप समझेगा इसकेल सबको पता है इसकेल का आपका 10 सेंटिमीटर कों कितना माने हैं जब सबस्केल कितना लंबाई खीचेंगे हम 17 सेंटिमीटर को कि शीच दिए 17 सेंटिमीटर को अब समझेगा इन लंबाई कितना है आपको पता है इसके लंबाई फिक्स नहीं इतना मंकर उतना लेंगा ज्यादा बढ़ा लेना है ज्यादा लेना बढ़ा लेगा तब यह थे नहीं लेगा ठीक है फेकर देना है उसके देखें इंट का साइज कितना होता है यह रहां कि देख हैं तो यह आहेंuss वूसार उपर से कंद दिखेंगेशंगा सुम्ल मनानें में सब्सक्राहं पर कि नो संद्राइब गय भीत रहता है तो मुझे दस का ऊपर से जखेंगे देखेंगे डीचने का 10 सेंटी मीटर का लाइछ जोड़ा किसेंटी मीटर का पास्का पास्ट उसके बाद इस में 20 सेंटी मीटर का वहाँ बना देंगे हम इन रखिए निजिक करना हुआ किनारे पर जहां आएगा मुहीं जा करेंगे इसको कांटिनिवस कर देंगे इधर क्या करेंगे आप मिला देंगे पचाथा सेंटीमेटर है तो पहले हम क्या लगा थे खिए क्या अक्या क्या है वाद मैं किन फिन से बारे में हमको बता देंगे सब्सक्राइब कितना दिख रहा है कितने का है दस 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 कितने का है और एक हो गया पांच क्या होता है देखें बता रहे हैं क्या क्या कि कहां से काट देंगे बीच से काट देंगे इसमें क्या के क्या बंजाएगा और इसमें क्यों बन गए दो तूर लंभाई उन्नीश रहेगा इसकी यह हो जाएगा और यह हो जाएगा आपका दस आधा पाझ इसागा प्षिंग काड कर जहां भी आए इसके बीच कितने सब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब करना है उसके बाद यहां से लगा जिने से जहां मिलें उससे बाद से इसके बाद से और लाइन कीचे एक दम हलका लाइन चाहिए ठीक है कर रहे हैं बस आपको दिखे किसी और को नहीं दिखना है एक दम हलका लाइब करेंगे लाइन से जो लाइन खीच सब्सक्राइब रखे रहेंगे उसी क्या करेंगे ऐसा मिला देंगे कि पूर्र में सब्सक्राइब करें इसको मिला के लिएग्ट की समझे देखे करेंत Was तो यहां से दूरी कितनी है तो ठीक है अब देखेगा अब क्या करेंगा अंदर यह बस निटा देंगे इसके बाद इसके बाद यहां खीचेंगे एक तो यहां से बाद देखेगा अब क्या रहां तो यहां से इधर जाएंगे इसके बाद आप क्याआं है एक फोड़ करके एक फोड़ करके आप लाइन चीजी दिए अब देखें इहां से कितना इखाएंगे 20 कटे यहां से आप 20 जा सकते हैं इसकेल पर चन्त करेंगे अब देखें अब देखें उसके बाद इसको पकेंगे एक फोड़ करते हैं मिला है लमभाई मिला है और चबड़ाय तो दस-दस कपाले था चाहिए एहां से कितना रहाएंगे 20 मार्ठे है इस सायब हर सकते हैं इहां से कितना रहेंगे 20 देखें दोंद्ध कितना रहेंगे और 20 जसा क्लोट लिए सबоваसाना के हां कि इसको बना सकते हैं इसको बनाने कई तरह में देखिए कि इसका बना रहा है उसके बाद जाकि यह बना रहा है कि अधर दाश कितना मिला बीच एक है यहां स्कितना जाएंगे लाइन खेज़ दिए यहां से लंबाइची यहां से यहां से और देखिए डाइगोनली एक इतने का 20 कुने 10 का ठीक है जिसे इसाब से अंदर भरियेगा ठीक है तो दिखें इसी को अंदर का डाइगोनली भरे तिसका ना में वहां प्रप्रींगर्णल बॉण्ड दूसरे टायब में तुसका ना होज़ेगा और सेम बाहर का सेम रहेगा और क्या करेंगे कि 75 सेंट्र में देजाएगा श्रक्राइट एक बेडियो मराएंगे एक आज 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 आए कि आपका 20 cm कि माँद रहा है यहां से कितना देगा यह लेगा आपका 10 cm अब जा भर तो भरते हैं इसा कहते हो लोग दी आफ़रेटिंग करते हैं कि आपका हो गया अब देखेगा यहां कि यह डाइज यह डाइज दाइबॉन और बॉंड है अब देखेगा बस आपको इसमें ज्यादा किसके वह दो कैसे वह डाइज है आप लोग लाइक करेंकी सेकेंडियर के आप लोग कम है तो अगला वीडियो ओगा यहरिंग बन उसके बाद वहाद बिलेगा आपका सेमिसरकल लाइज दो तरह के सेगमेंटल आच मिलेंगे फिर हम पडेंगे वेसमेंट आपका एक जांक है यानट देखा ना पिछले हम लिए थे हम पसातर सेंटीमीटर चोड़ाई के लिए डाइगोनल बन इसमें लहां है। जो shy सतर स्ंसांटिमेटर चौॉडाई के लिए सबवारे के लिए हैं ये रिंगल और का data प्रिक फोट बनाईगा है इद्ञा दो आप कम के संव्ल और कितना कितना बनाएंगे और समझे मिट अBeald 중요한 कितना लिया थे taking सेंटीमेटर है ना अब क्या करेंगे सबसे पहले देखिएगा सबसे पहले हम खीज देंगे कितना सबसे इसमें कितना है इसमें बताएं गालाइन में इसकी चमडाई कितनी है इसकी चमडाई है आपकी 1770 है इसके चमद Actually City Coach कितनी संतर सेंटिमिटर है Spreally छाले देख आब सलेघिते हैं यह आपकाव शत्र सेंटिमिटर का इछ समझब है किनारे किनारे 10 संक्राइं को मिल जाएगा आपको इक किनार आपको 10 क्या दिख जाएगा क्या करीं गया कर जाए जाएका और generating का बाध इस अबुड़नार किनारे कीसे पहले पहले इंट को सजा लेते हैं उसके बादंबें क्या करते हैं इस तो पिछली वीडियो हम से उंक ति हम खाल ऐखाल पै़ंगे टैकल window अन्य विड़ियो करने का hearing अब क्या 150 खैस से पहले क्या लगाएंगे क्वीन तेखिए 10 Sorti 5 सेंटि मीटर कि का हो गया क्वीन कुलोजर एक कितना आई आपका 20 cm प्लेज आप पिछला वीडियो नहीं देखें दूसको देख लिए ठीक है और यह कितना है एक कितना है मेरे भाई यह आपका 10 cm लेकिन यह वाला कितना क्यों क्यों क्लोजर एक पांच सेंटीमेटर का ठीक है उसके बाद इधर से भी लगा देता है क्यों क्लोजर इस अब जितना वाचे है उसमें पूरे पूरे को क्या लगा देंगे एक दो तिन चाओ ठीक है और दीखें है अब को लंबा लंबा लेंध दिख रहा हुआ और पूरा 20 cm का अब पतला दिख रहा है ना जो हैचिंग नहीं कि है उसको छोड़कर पतला दिख रहा है वो दद्ध सब्सक्राइब करेंगे कहीं लिख देंगे क्यों कि निरानी को बंद कर दिए उसके बाद ने जितना भी दिया रहेगा इसको क्या करेंगे इसको क्या करेंगे रख दिए और क्या कि इसको हम रेट से भरते हैं कि इसको कैसे बरेंगे हो रेड़ से यानि अंदर का इट को अभी इसा जाना देखें क्या कि एक लाइन खीज देंगे कि इसको कितना खेंगे हम 10 cm कितना गेंगे दासेंटिमिटर देखिए जात है कि इसके बाद इधार से भी दासेंटिमिटर फे क्या कि इंट को इस सजाते हुआ चले जाएंगे ठीक है प्र यहां से कितना the centimeter वह दिए दो सेंटिम्टेर प्राया हम कि यहां लगा दिए अब फिरास हाँ से दस क्यों और है कि ऐसा चल धेंगे खेए मेरा यहां थ्लेट कम हो रहा है यह ज्याधा हो रही कि जब बनाएंगे आपका एकदम एकुरेट हो जाएगा ठीक है ठीक है यहां से 10 सेंटिमेटर आएंगे कि यहां से 10 सेंटिमेटर जाएंगे कि एक यहां से बचेगा तो तोड़ा अब क्या करेंगे इसी में हम इट को भरेंगे ठीक है इहां से कितना तेहां समझाएंगे कितना कितना जाएंगे दर हम 20 cm है ना चले यह से नहीं मिला तो यह आ रहा है ठीक है अधीड है यहां से हर जगहां से कितना जाना है थर बीच जाना है ठीक है यहां समा गए लेकिन यहां को कितना जाना है यहां से मिले गाता आपको उसको भी चले जाना है यहां से कितना गए इसमें भी आएंगे हम बीश देखिए कितना बीश इहां से कितना देखिए इस देखिए अब ही आपका और इस पैस बसता है तो हाँ से भी कितना 20 ठीक है जहां है जो बच रहा जो बच रहा है उसको क्या करेंगे को जो रहा है उसको तो किका और समयेंगे दस सेंटिमीटार लाइन खीच देंगे त sauces wa pra ऊपर भी same जही सेंब यही रहेगा कुछ आझाय गांख कूछ सुंद्र नहीं करना कूह यह तो Когда है को कि उसके बाद किए पारदंगे इसमें हम एक नीट को लगा देंगे दिखेंअ Esse न हम इसे नहीं को अंगे कटना इन्य चैनल इस तरह होना चीए यह दूसरे का समान नहीं आना चाहिए को बना सकते हैं इसको क्या कर देंगे थोड़ा साम कांटिनीवस कर देंगे इसे कहते हैं क्या कहते हैं इसे कहते हैं हेरिंग बांड है तो आपका ब्रीक फ्लोर भी कतम हो गया अगला ट्रापिक चलेगा आपका और ठीक है अब लोग वीडियो को लाइक करिए ज्यादा ज्यादा लोगों तक परम चाहिए क्योंकि हम जितना आपनों की संख्या पढ़ेगा हम बिल्ल तापिक चुश्च अब समझिएगा सबसे परले हम समझेंगे कि कौन-कौन संब को पढ़णा है कहां बनाते हैं अब बनाते की नहीं बनाते समझ यहईका जैसे क्या है कि आपका बिलिंग बना रहें ठीक है यह हो गया अपका पिलिंथ लेवल अब इसके ऊपर क्या करते है हздए इसके उपर करें घम चनाई करते चले जाते हैं इसा यह तो चनाई करते हैं बगल निकल जाते हैं अब इत की चनाई कर दिया है अभी तक ठीक है अब क्या कि यहाँको चिनाइरा पड़ेगा इसके उपर क्या करना पड़ेगा हमको जब चिनाइ BUR Vietnamese इसके उपर नम चिनाय कर दे तो यह जो डोड और B chúng स्टियल है होद राटा लगड़ी करता यह दह कि दोनों क्या क्या जाता है आज कल इसके उपर आप देखेंगे डोर और बिंडो पे लोड नहीं जाता है ठीक है लेकिन जब डिवलप्मेंट नहीं था जब बीम यह करते थे तब हम दोर और बिंडो बनाते थे एक सरकर बनाते थे जिस हम क्या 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 outrageous देखे डीचे Loch g forever क्या बना देते थे इसطरता का बना देते थे डोर यह बिंदो पर बहुत माडल से बनता है कई माडल समग बना देते अब क्या हुआ है इसको फ्रम करनते थे ट कiénारे पधिर का बना रेट बींडों पर लोड़ नहीं जाता था यहीं क्या होता आपका आर्च एक आर्च कों अपके कि अब नहीं किए जाता है क्या जाता है यह किया जवाने शुटल का अब देखेंच अह आपको कितने तरह के आर्च कितने तरह से आपको पढ़ेंगे दो तरह से एक होता आपका से anarच क्या वोग आपका सेमी सरकल आर्च और दूसरा हमको पढ़ना है सेगमेंटल आर्च पहला क्या पढ़ेंगे सें डौए हैं अब सेभ्ए हम पढ़ेंगे सेभ्माल आप पर हिंगे सेमी सरकल है ठीक है सेमी सरकल में कम से दopy में कितना को कितना का देगा की तीकने कड़ेगा 20 सेंटीमीटर कुछ कह सकता है आपसमझेन इसś Li x2 १Кि थिकने कि थिकने कि तिन आय। कि द्सक्राइब का थिकने कितना इस टी सेंटिमेटर हैण तीसregackics किने तो देने का चांस है और का सकता है ओपनिंग हाइट कि ऑपनिंग हाइट का देगा आपका दो मीटर यह दो मीटर का दिया समझ एक डौर बनाना है यह दो अब समझेगा अब हमको सबसे पहले देखना है कि डाटा कितना है थोड़ा सा बड़ा अपने सपेश के हम क्या सबसेन आप एक संबंद 10 का इतना तक इसमें माले चलेगा कितने समभंद 15 का का सबसे पहले कहीज नाम को इस पांग कितना हैं इस पांड कई आउंग 2 एक मीटर को स्केल पर कैसे चलिज करना समझेगा एक मीटर है न तो जींटी मीटर हो जाएगा माल ले रहा है कि एक सम्मद्र का लिए ठीक है अभी स्केल वेट करिये तो कि हम कल्कुमेटर लूढ ले रहा है हुँम unterstüt ooh चलिए कितना किछ नाम को तो ससींटी मीटर्र से लिए तो क्या देंगे निए 55 से तो 250 facts-57 संप्रक पेंड कितना जागा शब्सक्वा चेहाँ एяс कि आप एक सम्मंध़ दस म junior होते तो सो चोटा हमको लग रहा है कितना आपका 10 cm अब देखिए 10 cm क्या खीज़ दिज़े अब समझेख हुग आपका सब्सक्राइब को मतल्ब कि यह कुपर सिर्धा रच बनाना कि ऊपनिंग उपनिंग कितना तिरा कि मिल एक स्टी कितना मिल आपका एक दस्मरों VO 5 मीटर थे ।oi । इस थे कि चैनल यहां कितना आपका एदकने कि इस पान को कि मैं चॉल टु एक मीटर है अब यहां किया ओपनिंग हाइट अ कि आपका सेमी सर कल अब क्या करना है इसके एकदम बीच में एक मीटर है इसके एकदम कहां जाएंगे आप समझेगा ऑपके कितना करेंगे किटना यहाँ करेंगे पंदरों सेंटि मीटर इसके कि अगले मिलेगा यहाँ को को 15 mm ठीक है एक मीटर यहां से टचAL आइंगे और अर्छ आदे क्रणिंदे मेत ऐसे पर आपको पता है कि तो कितना पता से न हुगा इस हुगा वोगे होंना सो कितना यह साहले सिंटेश्ट मार्णेट बना उठ्च ऐसे टवका अх Im थो ön यह यदि सेमी शरकल आर्च का इसपान देगा उस्पान देगा थी तो क्या देगा स farmersानियुद Siya parliament थे गेंपोल देगा तो देखें पांब कितना स्रूर्आ जब भी ते इस पांब कितना कि इतना यह मतलों वस्टाइब तो जितना इस्पान का आधा ही राईज देगा सेमी सरकल आर्च में क्योंकि यह 50 लिए जा रहा है तो जितना इस्पान दिया रहे गा उसका आधा देगा ठीक है असान है आप क्या करेंगे यहीं से आर्च की मुटाई कितना है जो यहां से चंटिमिटर होंगे क्योंकि एक मीटर है तो 50 सिंट्यमी अब यहीं से दो सेंट्यमिटर और बढ़ जये और क्या बना देंगे एक हुआ है बस आपका रेडी हो गया क्या सेर्कल आर्च है को नहीं असान दोसान है ठेक आपर क्या करना लेकिन विलेगा जिसे कहा दाता है इस पुरिंगर कि अधिक क्या कहता है इस प्रिंगर करते हैं इस लिए घृट कर दिया है अब समझेगा अब क्या है कि दीवार दो कितना भी कम्रा दीवार हो सकता है इहां एकदम दिवार ही दिवार हो सकता है इधर भी दिवार ही दिवार हो सकता है आप समझ पा रहे होंगे हमको पूरा एक घर बनाना है तो बीच में आपका आर्च बीच में रहेगा लेकिन इधर कितना भी वाल हो सकता है ठीक है कि स्केल कितना माने हैं एक संबंद है दस का तो इहां से जितना मन करें चले जाएगा इधर जितना मन करें चले जाएगा दोनों साइड में लेकिन दोनों साइड में एक कोल जाना है ठीक है इधर जितना जाएगा उधर इतना जाना है उसके बाद ऊपर जितना मन करें उतना चले जाईएगा है ना और क्या करना है जब जितना मन कर उतना गया है तो कांटिनीवस का सीमबर बना देना है ठीक है क्योंकि इधर की चला यह लंबाई फिक्स नहीं है क्योंकि हम इस अध्यान भी नहीं देंगे यह तो आपका वाल है आपको तिकने से बात को समझ रहें इसकी जो मूटाई है ना ओंती 100 सेंटिमीडर यह तो मतलब कि कितना भी रख सकते हैं इसको तीस नहीं रखना तीस भी रख देंगे तो घलत नहीं होगा ठेक है अब समझेगा अब क्या करेंगे इसको हम बना देंगे आप जानते हैं यह आ अच्छे जाना है कि सुन्दर लगे अब कितना वी चले जा सकते हैं ठीक है मेरे पास उपर इस पेस नहीं है इसी थोड़ा कम ही गया है आप कितना वी जा सकते हैं बढ़ सुन्दर लगना चाहिए अब दिखेएगा यहां साब आप लिख सकते हैं यहां से ओपनिंग हाइट आपको अच्छे लिखे देना है एक दसमेलों पांच मिट अपनिंग हाइट ठीक ना अब समझेगा अब इसमें क्या भरना रहता है आपका यह जो आर्च रहता है ना वह इंट का अब दिखेगा जो सेंटर पर गये थे ना वहीं सेंटर से क्या करना आपको ना इसकेल लेन उसमें दिखा देना बराबर दूरी पर देखें किसके प्रति घुमा रहे हैं यह जो सेंटर लियत है अब यह जो अब बार बार गुमाएंगे लेकिन अच्छी बात है जिसे आध्य तक कहुंच गया अब फिर कहां से सुरू कर देंगे हम इधा से शुरू कर देंगे ठेक ह कि अब समझ गए होंगे ठेक इसको अटाथे इसकर प्रति क्या करना है और बीच में जो मिलेगा उसको क्या करना है थोड़ा चांड नीचे का भी ऊपर चाहले रहता है और तो रहता है थोड़ा साइड थोड़ा भीचों यह दूनों तरफ से जोड़ते हुए जाते हैं और की स्टों कि ना कि क्या है कि कि पीच में से करते हुअ कि दोनों को के करते हैं कर देता है सबसे उसे उपर वाले पोर्शन को क्या करते हैं यहीं टाज काते हैं क्या काते हैं हम टाज काते हैं ठीक है इस प्रिंगल लाइम अच्छल लेक्षे रहा है यह पी आर आई यह जी यह लाइम हें है ना अज़े खीका अंदर वालो काते हैं हम लोग इंट्राडोस क्या कहते हैं इंट्राडोस ठीक है बाहर वाले क्या कहते हैं इक्स्ट्राडोस क्या कहते हैं एक्स्ट्राडोस कहते हैं ठीक है एक क्या होजाएगा आपका वाल कि और वाल मेंशनरी और अ कि यह शुंद हुट्ट्छ चैनल कर एक यह पत्थर चिनाई कर बना रहता है तो बस सिम्पल सा इलवेशन हो गया आपका सब्सक्राइब नहीं देता है तो अब जितना मन कर उतना बना देजिए इसी तरह कर देना है और क्या कर देजिएगा तब की बात है चलिए इसको अपनिंग बना दे रहें है कि अब इसको इसका क्या बनाएंगे हम सेक्षन करेंगे अब देख रहें थी स्पेस है कि नहीं ऊपर ठीक है अब देखे अब क्या करेंगे इसको मिटाते हैं अब क्या करेंगे हम सेक्षन करेंगे यहां पर क्या लिखेंगे यक्स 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 डैस एक सेक्षन कैसे कर देंगे यहां कर देंगे बीच में वाटिकली इसको वाई वाई डैस लिख देंगे ठीक है अब देखे अब इसको काट दिये अब काफी ड्राइंग पढ़ लुठत कर दोड़ देख से तो इसके वह जोगया है अब क्या मिलेगा अब जो मिलेगा अब समझेगा और जो मिलेगा नई दिखियो प्रोजेक्शन जा रहा कि यहां कट रहा है ना इसके किनारे तक किनारे तक कर दिए अब देखे इसके समना आएंगे इसको पूर्जेक्शन जाएंगे और इसके बराबर बना देंगे हम क्या वाल भूए नेमा कि मेरा इसकी मॉटाई अलग है मेरा एंहां से कुछ अलग दूरी गये हैं लेकिन आपको इक Ο水 आप इह से जितना लजाना है उधर आपको इह से आएंस रहेगा उत्ना आवे रहए गाको तो आप इसके लोग बनाएंगे तो सही होगा ठीक है अब इसकी चमणाई कितनी है यह जो है आपका 30 सेंटीमीटर है जो वाल की मोटाई थी आप खुद समझ यह यह इसी को पर बना हुआ अब आप जब काट के ऊपर से देखेंगे तो अब क्या दिखाई देगा दिवार की म मोटाई इसकी हम सेक्शन कर देंगे ठीक है समझ रहे हैं अधिक है समझ हागा थी सेंटीमीटर जो तरह है वही आपको इस तरह दीख रहा है है इसकी मोटाई इसकी मोटाई एहां देख़ा पुरा आपका तो कटके निकल गया है तब क्या करेंगे हम आर्च का सिम्बल होता अब कि आपका आता स्ट बहुत है औस तेस देखाइं रहे। और ज़ाने का ने जाते हैं कि दिवारों की मोटाई कितना है 30 सेंटिमेटर क्या करेंगे में माप देंगे यह वाला डिश्टेंस कितना है एससिंटिमींटर इधर से जब काटके वर्टिकली देख रहे हैं किया बना रहे हैं क्रास सेक्शन य V LIKE जब वक्ठिकली आप देख रहा है तो बताइए तो दिवार की मोडाई दिखाई देंगे यही बना रहे हैं अब क्या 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 कैट रहा है यहां कट रहा है प्रोदेक्स चले जाए जाए अब देखिए यहां कट रहा है Progress चले तेग है अब देखे ओपर क्या कतरा एतना दूर क्या कट रहा थे एतना दूर कटरा आकवका वाल तो डीखिये वाल का सिक्सान इतना दुर्ण आपका की स्टोन कट रहा है निस आर्च कट रहा है ऐसा होता है हर्जेंटली ठीक है मैं है यह गांता हुआ तो यह सभी में कर देते हैं उसके वादेग्यode कर दें लिखे नहीं 對 पीछे का तो नीचे नहीं करतें लेकिन एहां क्या है कि कि परसाइं चलिए हम घंदा करते है ठीक अब डnek में यहां से लेकर गए गये वाला और यहां से यहां तैंने सरकल में क्या रहा तो उसको डिखाते हैं इस दिखाते हैं यूद्ध सी नहीं है याद रखेगा कोई सेक्षण नहीं है इस इमबल एक वह आपका करव हो रहा है जो पर नीचे देखे नीचे तो दिख रहा है क्या यह वाल दिख रहा है लेकिन कटा नहीं है ना तो बस सीपल छोड़ देंगे तो नहीं दिख रहा यह आपका कंप्लीच हुआ क्या सेमें सरकल आर्च कि अब हम क्या पढ़ेंगे हैं कि अब आ हम क्या पढ़ेंगे आपका सिगमेंट और ओर कि क्या पढ़ेंगे सेग्मेंटल sine और जी किछटिए कि लड़ तरह का कोसटन मिलेगा सजमेंट नुए समझेए सबसे पल़क पहले काःभा क्या कहेगा इस्पान इस पाइन काताएगा दो मीटर opening हाइट कि कि ओपनिंग हाइट कितना मिल जाएगा यह भी माल लेते हैं दो मीटर हो गया ठीक है उसके बाद क्या मिल जाएगा आपका आर्च थिकनेस ह我要 Thickness कितना मिल गए वही 30 cm मिल गया है न उसके बाएद क्या मिल जाएगा आपका k तो वाल थिकने कितना मिल गया आपका 30 cm कहेगा ना इंगल अब देखे इसमें क्या आये गांतर इंगल एट सेंटर यानि केंदर पर जो अंसर कितने आपका कोल बना रहा है इतना तक तो पहले से दिया हुआ था सैम से मिला था इस पाइम आपको से अंगल एट सेंटर अब देखे इसमें को डाटा बड़े बड़े हैं दो मीटर दो मीटर यहां इंगे लेगे हम इसके लेखे एक संब्सक्राइब का दिलिस्ति का एक समझेश का भी ले सकते हैं ठीक है इसकेल कि नियाट तेंशन नहीं है इसकेल करना हम बता है कैसे स्कील को चिंज किया जाता है तो आप वीडियो देख लिजिए गा चले देगा अब समझेगा सबस्पर क्या सब्सक्राइब और कितना यह सब्सक्राइब किदना मिल गया है अब क्या करना है इस पान कितना मिलना आपका दो मिटर अब देखिएगा इसे पर इसी पर इसे पर बडिस्टेंस कितना हमको मापना है सिंटिमीटर इंगे दौसे कितना आपका 10 सेंटिमीटर इहाँ कितना आपको 10 कि आक भotted स्हाइस आपको dentro fracture नबेर अभी उपनिंग हाइट कि इसर्फ हैट भी कितना है अब इही से नीचे कितना जाएंगे रेकितना हेंटी मीटर अब कि इसको अप這些 कितना आ जायगा दस सेंटी मेटर कि है कि मिटाज एड़ेंगे कि क्या करेंगा रखेंगे हम दिखकत नहीं है ऐपको मिल गई इस पार में गया अब क्या करेंगे शमझेगा अब बॉच और डि पंसल का नोख कहां रोंगे मतलब कि दिऴाबर को यहां के न हम आता आज कि लए आगा है मला कि यहां से लेकर сказать कि बनातेंगा स्मझों समझेंगा जब लिख बहुत ब़ड़ा बंगल जैसे इसके आपको ढूंवा भूसाना वैं मिरमें अलमारी में माडल फेक हैँ क्या वहाग है उसके लिए इस पांग क्या हो जाएगा बहुत बड़ा हो जाएगा जब इस करते हैं थो राथा इस तरह बनाते है उसे से लेकिन सेगमेंटल में क्या हो गया कि थोड़ा सा नीच यह इसलिए हम क्या बना दिए सेगमेंटल आर्च ठीक है अब दिखें उसके बाद कितना चाहिए हमको आर्च की मुटाई कितनी सेंटीमेटर अब यहीं से अच्छे सार्च उसका आपको पता है इधर क्या होता है आपका कांटिनियोस का सिंबल जितना मन करें चले जाएए अब आपको कोई विक्कत नहीं होगा है कि היה करें की इसमें हम बनाएंगे जो जीणाई करेंगे इंट मुछ आगी पत्थर का क्या कि बहुत लोग तो यहीं नहीं बनता है बहुत गदह गदह लड़कर रहत है आप लोग बिलियंट अधिके उसके बाद एसा हो जाएगा अच्छे बना लिजेगा बुक में देख लिजेगा यह वच्छा सा बनाया होगा अच्छा क्या ठेकी है इसा है ना बस कंप्लीट हो ग आपका यह लोगा क्राउं धिक लिखाए लाता इसम मैं असके बाद एक क्या आपका इंट्राड लोग ऑे क्या देख आपका इस्ट्राडोस अधिक है एकजाव आपका की स्टून कि यह वाल मेसने इंड्रेम हाल मैसने इस्टोन में कर सकते हैं अब तो असान पिछली बार झाला सारी चीजे लिख देना है अब इसका स्थेश्द आपको बनाना हुआ बताना पड़ेगा क्या उपर चले जांगे खीज देंगे ऐसा काल देंगे कुछ नहीं सेक्ष्ण अजले क्षेवादा फिसले वाला ही सेक्ष्ण हो जाएगा तो आप यहां से प्रिजिक्षें ल अब क्या जाएगा सेगमेंटल आर्च है तो तो डाटा दूसरे तरह से देगा कह देगा इस पान सारी चीज़े एक जगां तिन जगां होगा दो मीटर ओपनिंग हाइट कह देगा दो मीटर और आर्च थिकनेस कितना कहो देगा अब का कहत है तिस सेंटीमीटर ठे एक है उसके बाद वाल थिकनेस कि हुआ वैक्यों तीस सेंटीमीटर अब देखे उसमें इंगल एट सेंटर था इसमें क्या कह देगा राईज राइज गांडेगा हाई जितना इफ्मे Pandर भी सबसे पहले सबसे पहले मिश्पान घिचेंगे कितना कितना खिचेंगे कि दो मीठर इसके लोगी रहे बहुत असान आपके करेंगे अब इसके हम आधे पर आएंगे किसके आधे पर आगए हम एक मीटर पर उसके बाद यह उसके बाद समझेगा उसके बाद कितना जाना है यहां से किसके बाद यहां से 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 सेटीटे में है लिकीनिकी बार याद रखेगा आर्च बनाने मैंने इक उर्ची बहुत ज़रूरी यह एक उरेशी आप के अंदर होनी चाहिए नहीं तो क्या होगा कि धर उधर मिल जाएंगे सब ठीक है तो आप रखेगा एक उरेश रिकाइस में उसको फिर वही काम करेंगा आर्च की मोटाई तीस है यहां से तीस सेंटीमीटर बढ़ जाएंगे और बना देंगे आर्च की मोटाई अब तो आपको पता है कि पॉइंट के वाउट क्या बना देंगे आपका राका न की टोन राता थोरा सान किनारे से बड़ा रखते हैं इसका कि अस्का से कि उसके बाद आपको पता है किनारे समको कर देना है कि अब फिर कोई बताने का कोई मतलब नहीं है बहुत सिंपल सा तरीका क्या है इसका कि मतलब कि पिछले वाले का तरीका क्या था कि सबसे पहले इंगल लिया थे सेंटर पर है ना तो बस तरीका समझना था आपको कैसे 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 और रहा है उसमें सेम वेशन से चलॉशंत की है और सोक्राइबगा च्राइब कर दोन में आङ इसक्षन करेंगे इसका प्रोजेक्षन लेगा तो तो टाइम वेस्ट करने की जरूत नहीं है अल्दी वेरी वेस्ट करेंगा तो कुछ चीज आपके लिए मतलब आपके लिए मॉस्ट इंपारेंट है जैसे आपका हो गया ड्राइंग यह दियाप सेविल इंजिनरिंग कर है और आपको ड्राइंग नहीं आता तो सिविल इंजिनरिंग करने का कोई मतलब ही नहीं होता है क्योंकि आप तीन सल पढ़ने के बाद साइट पर जाएंगे तो आपके हाथ में क्या दिया जाएगा अब क्या बनेंगे आप साइट इंजिनियर बनने वाले हैं डिप्लोमा इतना सेंटिमीटर चर डालना है तो इस सब कैसे आप समझेंगे जब आप डिप्लोमा में ड्राइंग को अच्छे से पढ़े रहेंगे अब थर्ड समेस्टर में अभी से आपका ड्राइंग मिलता जाएगा फूर्थ समेस्टर में इर्गेशन और वेस्ट वाटर इंजिनि सब्सक्राइब करेंगे तो अब जानते हैं कोई वर करेंगे सबसे पहले बिल्लिंग बनाएंगे सबसे पहले क्या बनाया जाता है नियुक होता जाता है किसकी बात करेंगे किसका फांडेशन अब बना सकते क्योंकि अभी अभी आप फॉस्टियर के बारे में ज्यादा आपके पास नालिज नहीं है अब सिंपल सा एक बुक पड़े होंगे बिल्दिंग कर्श्रक्शन का या फिर बिल्दिंग मैटेरियल का उसमें बिल्दिंग मैटेरियल के बारे में बता के इंट क्या होता है पफर क्या होता है क्या होता है कंकरीड क्रीट क्या समझेंगे कंग For the具 ने का थी होता है स्टेख्टर को क्या करते हैं लोग कंक्रीट काते हैं हम आप से क्या है सी सी क्या है और सी सी में बहुत यह अंतर होता चीजिए आप लोगं को अभी नहीं पता होगा क्योंकि अब थार्ड समेस्टर में तो फांडेशन के ड्राइंग पढ़ने से पहले से अब बेसिक चीज को समझेंगे जो फांडेशन बनाने में काम आएगा च। आप घर में बना अपने खर सोचे नियुक कियोंगे घर तो उसे क्या कहते हैं उसके बाद एक मोटा सा दिवार चलता है उसके बाद पतला सा दिवार चलता है जो आपको च्छत तक जाता है तो सारे चीज दिवार को क्या करेंगे उसके नीचे को पाट को क्या करेंगे जमीन को उपर को पाट को क्या करेंगे यह सब बेसिक चीज लेकिन आपके अंदर दो एक असान है ना ड्राइंग बहुत असान है तो लेकिन इसको डिटेल में पढ़ेंगे तो आपके अंदर एक कैसा भी रहेगा उसको समझ लेंगे बना लेंगे ठीक है और देखिए एक ऐसा सब्जेक्ट है कि ड्राइंग पढ़ने से नहीं होता है हम पढ़ा दे को तो कुछ नहीं होगा जब तक आप इसको बनाएंगे नहीं टाइम मिलेगा उसमें यह जो गलत रहेगा इहाँ गलत है यह सही है तो नहीं देते हैं है ना हो सकता है किनों थे पाएं तो थोड़ा जो कि मेरा भी हम भी हम तो यदि नहीं आता है रिपलाई तो हम तुरंत उसका रिपलाई देंगे ठीक है चलिए शुरू करते हैं का सेस्ट नियू अब क्या होता है अब दुखिए हम लोग क्या पढ़ने हैं ड्राइंग में क्या होगा हम आपको डिटेल में थीरी पोर्शन नहीं बताएंगे लेकिन ड्राइंग में हम तो कुछ बताएंगे लेकिन विपन सके šके ठीक है ऐसीमपल शाब लोग जानता है पाट होता और बूदिंग का ओवा हुझा होतां फ है ठीक है नियू क्या होता है बिल्डिंग का वह भाग होता है जो ग्राउंड लेवल इनि जो भूमी आपका राता ने जमीर राता उसके नीचे राता है यह इसके नीचे क्या हो गया देखिए हम इयाँ समझने हैं यह नहीं हो थिक यह हुआ कि आपका जमीन हो जाएगा सनथ हो जमीन के नीचे रहेगा उसे मुप कहते हैं सब सि角 च्रίας कि क्या काता है सबिटक और जमीन के ऊपर वाले भार को क्या कॉलब्पर ए चल किया काता है रहें57सॉअ सब आख स्टेक्टर होता है नीचे जमीन के सब इस्टेक्टर जमीन का रहा है या आप सीवील इंजिनियर आज किया काते हैं कि लिल आज के बाद हम जमीन को क्या कहेंगे ग्राउड लेवल यांगी जीर करेंगे तो नीचे को उम काते हैं ठीक है जील के उपर को बहुत कुछ होता है खिर्की डोर बिंडोर जील की नीचे को हम लोगाते हैं सब इस्टेक्चर यादिStar राचना अधिसान पर शूपर रचना होता है याहल के नीचे सब इस ट्रेक्टार आपका श्रट भी वगरा जाएगा सारे वक्तारे सारे क्या होता क्या होता है बिदिंग का था है तो पर्चार से पहला होता आपका उध्ली नीऊ और दूसरा क्या होता आपका गाहरी नीऊ ऐड़ारी नीऊ मतलब सैलो इसले कहले है और गाहरी मतलब डीप न डीप ओ मंडेशं में तयक कितने परकार से मिले दो परकार से उथल किरी नीव किसे और जितना चांड को रहे हैं ऑग nature उतली निव और गहर निव किससे कत निव के अधार पे निव के चांड आई के अहार पे और गहर आयए के अधार पे ठीक है अपने घर में देखें लिए तरह बना होगा कुछ फाउंडेशन ठीक है थोड़ा समझे बाकी आप चीज़े समझते जाएंगे कोई दिक्कत नहीं है यह होता है आपका फाउंडेशन ठीक है जो बाउंडेशन की घराई और ब्रकाउंडेशन को अब फिर बता रहा है अपने घर में देखेंगे इतना फॉंडेशन ठीक चीज़े अब जमीन के जो नीचे रहें गण्राउंड ब्रकाउंडेशन की घराई आई म। यानि जिस का चंवलाई इसकी गहराई से जद्धिक या फिर बराबर होता है बी क्या आगा नीव की चंवलाई और अब इसको मिटा सकते हैं कोई दिकत नहीं है इसको अच्छे से लिखेते रहे हैं बी क्या होता है अगा कि नियू की और टी क्या मिल जाएगा नियू की गहराई है ना लिए जिस नियू की चंवाई उसके गहराई के बराबर या फिर अधिक होता है उसे हम लोग आते हैं अब दूसरा वह समझा गया होगा तो जिस निव कि गहराई यह जिस निव कि चंवा क्राई संवेक्स होता ह待 गहरई नी unas अब समझेगा अब सेलो और वह कौन कम इरेश्य शॉंपर सब्सेर क्यों की आधाता इन्युन प्पूटिंगेशन श। परमडेसन को ख्ष्ष माना क्यातायँ सबसे पहला इस प्पूटिंगेशन इसका हिंदी अता आपका खशकेदाण आप मेंगों क्यातायगा खश्केदाण नें हो ठीक है दूसरा आएगा आपका सट्रीप Parkinson क्या आपका का इस्ट्रीप फांडेशन ठीक है थर्ड क्या आजाएगा आपका इस्ट्रेप फांडेशन है थर्ड क्या आजाएगा आपका इस्ट्रेप फांडेशन फोर्थ आजाएगा आपका कंबाइन फांडेशन क्या आपका कंबाइन फांडेशन ठीक है फित क्या आजाएगा आपक आप यहां राफ्ट फांडेशन है ना राफ्ट फांडेशन इसमें बहुत सार याज देंगे एक दो और भी आजएंगे ठीक है हमको इसमें इंट्रेस्ट ही नहीं है अब समझेगा विल फांडेशन यानि डीप फांडेशन क्या होता है भाई हम आभी डीफिनिशन बोले थे फांडेशन क्या है जैमीन के नीचे नीचे घ्रांड्ण के नीचे थे तह honoring वी थे चाल रहता है जो का फांडेशन चाहां वह जानिक mrience आप घूल रहता है तो बी काफी नीचे तक गय रहता तो 성ा राइए उसके डाया से काफी तो उसकी चौड़ाई उसकी चौड़ाई से काफी अधिक काफी नीचे तक उसको ले गह रहते हैं तो ओवी एक तरह से क्या हो गया घरी हम किसी में भी इंट्रेस्ट नहीं है हमको बस किसमें इस कोई भी लेना नहीं अभिंगरím लिए करहां की परकार से पढ़ेंगे तो हम इसमें इंट्रेक्टेटर एक बात याद रखिएगा इस टाइप आफ सेलो फाउंडेशन है ना इस प्रेट यह किसका भाग है उतली नियुका किसके भाग है उतली नियुका गहरी नियुका हमको पढ़ना ही नहीं होता है ठीक है आगे जैसे में जाएंग स्प्रेट फोटिंग फांडेशन जैनि खसकेदार नियुका अभी लिए अपने घर में पहले के जवाने में आप सब पर बन रहे हैं उसे हमनों कालम फूटिंग करते हैं अब सारे सारे पहले कालम बींप बन जा रहे हैं अब की बात नहीं यह अभी इस पूरी लंबाई मे इस्प्रेट फूटिंग फांडेशन बनाए जाता है यह सिर्फ न दो तीन मंजील एक लिए होता है दो से लेकिन तीन मंजील के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं इस्प्रेट फूटिंग फांडेशन का है ना खसकेदार नियुकिस के लिए वह लिए होता है सिर्फ दो वजा लेगा ठीक है को मुझचे इसके डिफिनीशन है ना जैसे डिफिनीशन नहीं कहेंगा इसकी टर्म केंगे क्या होता है लुए पता है हम गजा, С ne नहीं पता है हम कहती होगा को आपको है नहीं पता हैом समझते हैं सी máं होता दॉटat मतलब आपका प्लेन सिमेंट कंक्रेट है उपमतलब आपका यसे लेश्य में पॉर्समेंट कंक्रेट यर आप यह कंद उसको हंद्य। कंक्रिट का सिम्पल सा मतलब क्या होता है मजबूती परधान करना अब देखते हुआ कि यह ज्यादा यूज होता है कि यह सनिक ट्टोकोड़ी लड़ने गया तो दूसरा गया है ना उसको मजबूत देने के लिए पीछे जाता है रिनफॉर्समेंट काते हैं जैसे आप लोग बनाने के लिए देता है जब आपका घर बनता है तो चट में उसको मझबूत ही देता है किसको को मजबूती देता है तो क्या होता है और जगा नहीं का आपको आज के बाद डीकत्य चल्द गया उसे एम으면 डालते हैं оно की जिसको जूकने की जंधोना है उसे में जालते हुँ कुछ नहीं यह कुछ नहीं कि झाल भर्स कभी हम फ्डिक को तीक काइब अब इसका लिखेंगे चार यानि करों इस समदरे सकता है कंब बारे चकुछा तो उसकता है एक समद्न को सोबन हो सकता है एक समंद च्छसम अंद बार्य ताइसा नहीं कि यूसे इसके सामने हम cambi लिखें तो यंद्र नहीं हो इसके आगे लिखें तो यसा नहीं होता है एक उसको ढूंस भिली चींट को वे सैंद और तीसरा में यह कंपन्न का सिमन honeymoon सबको को पता है सिमेंट मतलब सिंपल सा सिमेंट होता है दूसरा सैंड यह बालू होता है और इस टोन पत्थर का गिट्टी सिमेंट बालू और पत्थर को गिट्टी को मिला कि हम क्या बनाते हैं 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 अब समझेगा एक यह इक भाग क्टेमेंट है टो सब्सक्राइब कर उताद से उप्सक्राइब कोई भी मैटेरियल में लेजिए किसी सभसे पहले क्या रहता है सिमेंट उसके अगला वाला सन्ट इंदो को संयूख तरुपश हम लोग वह कि आ stato एग्रिगेट यानि Millaba क्या क्या काते हैं वो मिलावा ठीक है और monstr lip वह काते हैं कि अध Capine एंपंग्रिगेट के फाइनि ऑ Hmm अग्रिगेट क्या पहुता है क्या हुता है का मोटा मिलावा यहां तक आपको समझ आया हम कहते हैं एक दो चार में एक क्या है तो आपका एक सीमेंट थो क्या है दो बालू है चार क्या है चार पत्थर के गिट्टी एक यह ना मोटा लगा कि अभिए पी-छी क्या पान स४भाया, घर में बंप कुछ गिट्टी डाला जाता इंदसेंस मतलब क्या वहागा निए खोदने के बाद इंट का गिट्टी डालके दुरमूर से कुटाई करते हैं उसमें बालू थोड़ा था चीड़क देते हैं और क्या करते हैं पानी चीड़क देते हैं अपने घर में इसाइब फांडेशन के खुदाई किये उसमें इंट क फेंट के साथ साथ बालू डालते हैं उसके साथ साथ हम यहाइं इम अपने घर मैं देखेंगे यहाइण तो और पैसा हैंसे के लिए पत्थर के फिरेए उसमें उसमें तक रुदाबन नहीं है यानि जो हम सीने घर अंत कैसे का क्या चला लेते हैं हैं बालू लिख्री यह पत्थर बीख लेए तो तो मजबूत ही होगा ना अब वाले से तो मजबूत ही होगा है किकल esse इसको जादे मजबूत और करने की ज़रूरत नहीं है कहने का मतलब है हम आपसे पूर्च दें एक दो-चार में और एक तीन-च्यम में और एक-चार-अठ में जादा मजबूत कौन होगा तो आप कहेंगे मजबूति नई देगा बना रहेगा उसमें बना रहेगा इसमें जह सर भाग को बांधने के लिए एक बाग क्या है सिमेंट। इसमें बारे बाल जुशाओने के लिए एक भाग्समेंट इसमें नो भाग्स करते हैं कि मजबूत होगा सब्सक्राइब क्या होता है एक संबंध चार संबंध है साधा सिंपल सा हम उसको इंट की गिट्टी और बालु से काम चला रहे थे लेकिन उसके अस्थान पर सिमेंट और पत्थर की डाले तो हम ज़्यादा मजबूत नहीं बनाएंगे है ना तो क्या हम बनाते उसे कहते हैं यह आ पशहा लगएंगे फिरीन, नंहीं, अदिक कामजोर होता है किसा के पेस्था प्यूंट कींट का प्यूंट और सिमेंट कंक्रीट आपका। इसमें भी सिमेंट बालु और की में नहीं कि सिमेंट बालु और गिटी रहेगा किसमें सीसी में जिलेघ़क सबेखरए में इसका कब mango के ता है मत одноम लबुक्स कैसे होता है इसका बिए 124 होगा फिर की संबंद एक संबंद 2 हो जाएगा या फिर एक संबंद ये ना है इसका रेसिowing देख रहा है इसका रिए तीन एक दो चार एक दो शॉब्सकर एक चार आठ एक शैबार है तो सी और सी डोनों सीच है समझ आया और जब पिशब में भब सबस्रों सब्सक्राइब तक है族 में मесघ बंदे हो रहा है रोड़ नहीं बने coming का पाँ इसीोड में चछानों नहीं होते हैं मागव में थीज़ा एक सब्सक्राइब थीज़ा अथ एक छार तो क्रिश्टल की फिर बनाने पर ठीक है अब वह कुछ चीज आपको बतानी है बना लेते हैं उसके बाद बताएंगे कोई दिक्कत नहीं है में अापके झांड एक लाइन का कोश्चन आएगा कि 30 cm वैल के लिए क nei किस्प्रेड्ड्फोर्टिंग तरगरेंशन का कि सुआ उस्प्रेड्फूटिंग प्रकंदेशन का कि ती सेंटीमेटर वाल के लिए इस्प्रेट पूटिंग फाउंडेशन का और एक खीचिए अब अच्छे से एक्जाम में अच्छे देगा वाई करा सेक्षिए या फिर कहा देगा होगी उचिती माप यह उचिती स्केल पर खीचिए कोचन दिखाए दे रहा है ना उचित कह समझेगा सब्सक्राइब के लिए इस्प्रीड फूटिंग फाउंडेशन का रहें क्यों क्योंकि आपको से लिए तो वही आपको खीचना रहेगा है अब समझेगा अब मिस्तिरी को बिलाएंगे मिस्तिरी को और मिस्तिरिस कर देंगे दिवार रहा हूण तो कहा पागल हो क्या तुम मोटा हम इहां क्या दियांगे हँ तो हमको दिवार की मोटाई बता रहा है कितना चौड़ा क्या लेना देना लेकिन वहीं चीज़ आप हमसे कहेंगे कि सर्जी 20 सेंटीमीटर मोटा दिवार है उसके लिए फांटेशन बनाईए भगो ङेंगे ठीक है दिवार की मोटाई मिला मिले सेंटिमेटर की दो मैं ठीक दिवार कि लिए होता है क्या होता इत्लायी कोटी प्लस 13 हम निकाल लेंको फिर момент तोर्श क्या अदिवार की मॉटाई हैएं थीस सेंटी मीटर आप tattoo कितना थार्ट यानि कितना पता ज़या कि कि आत्मान की मॉटाई थाइस फांडे समोद था लगा कि त्था दिक ना पले तर्ट अम न कल यानिन इब तर्ट यानि 90 सेंटी मीटर हमको ₹फ था रत ख sex तो चीह अब आप कहेंगे सब चमड़ाई तो पता चल गया इतना चमड़ा खोदेंगे लेकिन जमीन के कितना घरा खोदेंगे घराई भी कुछ क्या होता है कि नीव की चमड़ाई के बढ़न होता है नीव के घराई के बराबर होता है हम बताएथिक नहीं आपको कि बताएते हैं आपको अधिक होगा या फिर बराबर होगा घहराई के तो नीव की चौड़ाई 90 cm तो नीव की नोट रहें दौने हो गया मेरा फांडेशन होगा कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए ठीक है अब एक नोट समझेगा नोट क्या है कि नोट समझें इंपटेंट नोस है कि उथली निव जो है ना उथली निव ओ उथली निव गहरी निव हो सकती है उथली निव उथली निव नहीं हो सकती है यह क्या मधर वाई उथली निव नहीं हो सकती है समझेगा इंपाटेंट नोट कया रहा है कि उतली नियु नियु नहीं हो सकती है लेकिन दिली नियु नहीं हो सकती है तो जो फॉब्डेशन के चंड़ाइघ नियु और इसे क्या होता है इस लामिक इंडियन स्टेंडर्ड जो इंडियन स्टेंडर्ड होता है उसा एक चीज़ा बोल देता है कि ऐसा होगा तो ऐसा होगा हम उसके करते हैं कि इसा क्यों होगा ठीक है इंडियन स्टेंडर्ड और सब क्योंकि वो सब प्रेक्टिकली पर्योग करके सब अब्जर्वेशन दोरा बताते हैं सब कि इतना होना चाहिए तो उतना होगा हम उसके क्यों होगा समझेगा अभी लाजिक हम इसका बता दे रहें कि उथली नीव गहरी नीव हो सकती है यह तो तो क्या उतली नीव है ना कि इसकी अधिक हो जाएगा नहीं होगा जैसे अधिक हो गया तो क्या घड़ा खोद देंगे फांटेशन की घड़ाई तो कमजोर थोड़ी होगा यह तो आपका मजबूत होगा लेकिन नुक्सान क्या होगा आपका ज्यादा कोस्ट नीए खर्च लेकिन चाहिए जो बना रहे थे नदी में पाइल फांडेशन अब जितना चाहिए उससे कम घरा डालेंगे तो क्या हो जाएगा कमजोर हो जाएगा क्योंकि उसको उस गहराई तक ले जाते हैं जहां तक कठोर मिटी मिल सकते तो कभी भी गारी नीए उतली नहीं हो सकती है को समझ दाने को इसलिए बता है पता चल गया लेकिन आप यह जानना चाहेंगे कि भाई जो हम लोग जो PCC बनाएंगे PCC आपको समझ जाना चाहिए PCC मतलब क्या है तो के सबसे नीचे सिमेंट बालू गिट्टी का परत डालते हैं आपके घर में क्या डालता है इंट की गिट्टी बालू दुर्मूर से कोट्चें उसे हम क्या कहेंगे PCC कहेंगे कितना मोटा PCC डालेंगे तो यह हो जाएगा आपका PCC की मोटाई सिमाल टे कितना होगा निम की गहराई का निम की गहराई का बाई थर्ड कितना देगा तीस सेंटिमेटर अब दुखिये अब यही में निटे हैं अई 70 cm आता सब्सक्राइब तक लोग तो कितना होता कि आप यंद्ध यह समिश्टर में कोई भी ट्राइंग आप डश्मलों नहीं लेंगे तो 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 पांच चलना इसे द्राइंग क्या होता आपके पागल हो जाएंगे ठीक है तो हमेशा हर एक डाटा को किसके नुपात में लेके चलना है तीन के नब्य के जगा यदे हम सव मान लिए होते हैं तो नियों की मुटाई कितना आता पीसी सिक मुटाई सव का तीन तीन आता है ना इसको मान लेते 25 सिंटीमिटर बात को समझ आ रहा है है ना ठीक है आगे आपका सारा डाटा मिल गया है इस डाटा को अच्छे से नोट करिए उसके बाद हम क्या बनाएंगे अब इसके सब्सक्राइब करिए वीडियो को रोकिए नोट करिए ठीक है चलिए हम इसको ड्राइंग बनाते है ठीक है मिटा दें अब चलिए सबसे पहले मिलेका निव की दिवार की मोटाई थीक है तो दिवार की मूटाई यरी मिला था का 30 cm ठीक है और क्या मिलाथ आपको निव की चंवलाई कि यह असों मिला था नवे संटिमेट्र और क्या मिला है कि कि आपको 95 है cherry कि मोटाई किeffective कि मौटाय यह इसमाल टी कितना मिल्क रापको मिला हुआ है की अबुट दिखाए तुन आपको ना क्या हुआ हुए मिला हुआ है कोई दिक्कत नहीं है अब आपको क्या कितना ड्राइंग खिचना अब समझें इस फ्रीड फूटिंग फांडेसन होता कैसा है इसका हिंदी क्या होता है खसका दार नहीं हो है ना तो इसमें क्या बना रहाता है खसका बना रहाता है देखिए चाहा है अब देखिए यह जो foundation है यहीं आपका कौन सा foundation यह अपका है अब क आपका क्या है इसप्रीलपूटिन फ्रीटॉलतन घ्रिक है श्षाट ऑनि तो 3D है और हम लोग क्या बनाते हैं 2D बनाते हैं हम लोग क्या बनाएंगे ड्राइंग में 2D बनाएंगे अब समझेगा इधर से आपको देखके बनाना है अब समझेगा इधर से आपको देखके बनाना है अब समझेगा इधर से बनाना इधर से सबसे पहले आप स्केल तो सबसे पहले इधर से देखेंगे तो क्या दिखाई देगा पर फांडेशन की चौड़ाई दिखाई देगा तो फांडेशन की चौड़ाई कितना है 90 सेंटीमेटर एक लाइन कीचिए आप दिखाई देगा एक लाइन कीचिए 90 सेंटीमेटर दिखाई देगा अब 90 सेंटी ठीक है तब खीर दीजिए कितना सिंटीमेटर कितना संटीमेटर ठीक है कितना किच देंगा आप दिफिकर है ठीक है अब देखे यह क्या है यह वहला दूरी क्या है आपका यह आपका है PCC की मुटाई अब देखे अब फाइक्टियर में बनाएंगा कोई भी ड्राइंग बनाएंग तो हम काट के देखते हैं न यह दिवार पूरा था तो इसको बीच में क्या कर दिये काट दिये इस इंपल सा दिवार था यहीं से क्या कर दिये हैं कट कर दियें के दिखाई देगा दिवार की मोटाई और नीचे जो खसका निकला हुआ है सामने देखने पर वहीं हम देखके बना रहा है तो 90 cm मिल गया एक क्या है यहां सबसे नीचे घर में रहा तापक है PCC प्लें सिमेंट कंक्रीट इसकी मोटाई कितनी है 30 cm इसके लपर कितिना आएगा 30 cm को 10 से भाग देंगे क्योंकि 10 से मी कोई एक से मी मार रहे है तो तीन सेंटीमेटर आदेगा ठीक है तीन सेंटीमेटर क्या बना देजिए पी-सी-सी बन गया ठीक है अब समझेगा PCC का सिंबल कैसे होता है चलिए इस कश prose therapy use Cane का मतलब एसा नहींगा इसे बनादीजिया अैसा लाइन से रहाख आप हो कशा 25 इधर बनाना ठीक है और बीच में screen को भरना नहीं है बीच में खाली ठीक है बीच में खाली मतलब देखें जो हम concrete बना रहे हैं इस तरह भरा नहीं होना चाहिए एक किसमें भरते हैं इतना दूर एक भार खीच आतना फलिक एक चीच सब्सक्राइनोल किया तुखर ओघ। आधे किया हो गया आधे सिमिंट और आलो गया अब इसको यह से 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 लिक दिखाना है इसको रीकार कल रूप में तिक फोइन के रूप में ठीक आधिक आपका समझेखा अ दुनों सो कुछ छूटा है दुनों तरफ से कुछ चूटा है उसके बाद मेरा दिवार बढ़а है है सबसे पयाएं दोनों तरब से 15 पंद्रैं सेंटीमेटर का कितने संद्र dennо और सब्सक्राइब 15 सेंटीमेटर का ठीक है यानि समझिएगा घस का छोड़ करके एक हीट मोटा हम दिवार चला देंगे अब इसकी मोटाई कितनी मिली इसकी मोटाई तो आपको पता है तीर होगे आप बनाने जानते होंगे कहां से 50 से 90 सेंटीमेटर अब दिखिए ट्राइंग क तब आपका ड्राइंग अच्छा लगने वाला है इतना जितने दूरी पे रखें उतने दूरी इसको भी रखना है ठीक है तव widget अच्छा लगएगा और समझिएगा पहला-खस का कितने को छोड़ हैं पंद्रे जितना-जितना इसके बीच में छोड़ना सारे के बीच में उतनाइज सिंटीमीटर छोड़ना है को फंदरे सेंटीमीटर इनि पाला खषक कितने कप सब् t अबह्रे में 15पjan त्याएं तो बच जाएगा में सासन सेंटीमीटर कितना पचे के आपका 60 cm अब इसकी मुचाई कितनी है मेरे इसकी मुचाई तो आप जानते हों कि जब आप एक इट लेते हैं आप पढ़ेंगे का आप का साइज क्या होता है हुआ है कि अपने घर में देखतें और दुसरा इट है जो पर देखते में दूसरा यह होता आपका 19 cm और यह क्या होता आपका 9 cm और ऐसे रखेंगे तो 9 cm मिलेगा और एक cm क्या मिल जाएगा में जाएगा अग्या में जाएगा तो तो यह तो ऐसा रखेंगे इस तरह तो लंबाई में तो रखेंगे नहीं तो एसा रखेंगे तब भी उंचाहिए नहीं मिलेगा और इसके नीचे मसाला लगाएंगे तो लगेगा तो कुल मिला जो लगे वलाओंचाहिए कितना मिल जाएगा आपको 10 cm कितना मिल जाएगा आपका 10 cm ठीक है अब देखिएगा अब ज्यादा कुछ नहीं है ड्राइगा बन चुका है पाहला खसका कितना छोड़े हैं पाहला खसका फांडेशन बनाने में पांच पांच सेंटीमीटर का खसका कब तक जब तक दिवार की मोटाई के बराबर मोटाई नहीं समझे इदर उसके बाद पांच पांच सेंटीमीटर का खसका कब तक जब तक दिवार के मोटाई के बराबर मोटाई नहीं मिल जाए समझे इदर उसके बाद फिर समझे पहला खसका पंदर पंदर सेंटीमीटर का उसके बाद पांच पांच सेंटीमीटर का खसका फिर पांच सेंटीमीटर का चलिए कि 5 सेंटिमीटर का चलिए मैं लेए मैं एकीड़ फिर चल दिए आप इदाी चल दिये बना इधर से छूता इधर से पंद रचोटा है ना कितना मिल गया कर« 60 अभी मिल ज आपको 50 सुसेल करें किटना मिल गया 50 सूर में पूरेंगे तो कितना मिल जाएगा को अब 3 cm भाई यह हैं हम क्या बतक है लगला क्या सेगे हैं यह 30-25 cm का उसके बाद coffee का फैस्थ कि जब तंस जागा जो तक ब Three sister मिल गया क्या सब्सक्रास को दिवार मोटाई मिल में जाए कर देंगे और उपर क्या कर देंगे हम कट कर देंगे ऐसा अब इसका क्या नियम है इसको लिजाएं के ऊपर तक और इधार से भी यहीं और क्या करेंगे कट का सीमबल का मतलब क्या हुगा क्या हुगा यह है दिवार काफी वार गठात अब आपको क्या पढ़ना है अभी आपको क्या पढ़ना है फाउंडेशन तो एक कितना भी ऊपर जाए आपको उससे लेना देना नहीं होना चाहिए बात को समझ आ रहा है बात समझ रहा है अब इधर से देखने पर यह वाला पॉर्शन 2D में दिखाया कि नहीं इस सब से कोई मतल सेखने में जिना सब्सक्राइब जितना भी है उसको दश सेके डिन तो उतना से सेंटीमेटर में अभी सेखने ठीक है इन का सिम्बल क्या होता है कि इसको मिटाते हैं है कि हुआ है इस आप इट का सिम्बल क्या होता है समझेगा यह की जब तक आप जिन्दा रहेंगे तब तक आपको ड्राइंग कि यह सिविस से कनेक्ट हो गए तब नियत्माली आयसपैसेस बन गए तो को नहीं कि अधना कि यह कि आपका है इसका सिंबल हो गया यह आपका इंट का सिंबल हो गया अब समझेगा सब्सक्राम का हना जवना चाहिए इंदोनों की दूरी सेम होना चाहिए इन दोनouth की बीज में छाइए तब यह यह 30 है ना को अभी चलता ना पलब श Rider के तस सेटेमेटर पता दी है लिए थिस चाहिए अभी अपने मेरे बाट अब जिसक्राइबर नहीं है जितने लाईव चलाने के लिए थीये थीमिल को आप लोग बढ़ साप नमबर दी है कि कोई भी दिक्कत आ रहा है तुरूंत हम से कंटेट कर सकते हैं तुरूंत बनाई तुरूंत बेज़ी अब तुरूंत बता देंगे सही है कि गरात है ठीक है ती सेंटेमेटर है और टेलिग्राम में वह वह अब सब पर नहीं मिला निव की घहराई मिला नियू की घहराई के कुछ नहीं जाना है 90 सेंटेमीटफर और एक सेने या इसको बनादेना का सिम्बल मित्टी नीचे इस ग्राउंड लेवल तेकै ऐसे लिखिवर आले क्राउंड लेवल के लिखेंगे ग्राउंड लेवल और यहां से एक लाहिन आएंगे लिखेंगे आप 90 सेंटीमेटर है की नहीं 90 सेंटीमेटर पर मिल गया आपको ग्राउंड लेवल यह यहर्म फर्स वालें कैता हम लोगे अपकी मतलब जो आपके घर निकल रहाएं उसी के भरवर से थोड़ा सा उठbn और भडखेंगा तो घर के आपके आगए है जमीन वह तो ग्रांड लेवल हो गया और जो उठके जो फर्स बना उसे हम लोग आते हैं समझ यह जैसे कि यह हो गया आपका बिल्डिंग कि मैं एक आप फांड़ेशन ठीक है एक बिल्डिंग का फांड़ेशन बहुमंजिली बिल्डिंग चलिए कोशन आपके लिए आप समझें बताइए एक मंजिल दो मंजिल तीन मंजिल चार मंजिल पांच मंजिल का मकान है अपने मन में सुचिए पांच मंजिल का मकान है तो चतों की संख्या कितनी है कितने मीलेगे कितने मिलेगा किसी अपने में जाएंगे दवा कराना या पिर कही जाएंगे तो आपको जब बलड निकलवाना रहेगा तो मैं इसे कहँए बत्याइगा कि ja अंब कर दो समझेगा क्या है जमीन हो गया ठीक है जमीर से घर में कटो पूस्ट लगाएंगी रखे जमीन्फ रहते हैं और क्या तो कितना लेवल कितना होता है अंहीं से 45 से 60 mm से कहा एंड qualidade से 70 इहां क्या लिखेंगे लेवल क्या लिखेंगे प्लीन लेवल ठीक है अब 15 सकते हैं पचास रख सकते हैं पंच हमसे बढ़ बीच बनता है तोמׅ कि आप यह खड़े हैं आना यहां खड़े आप प्रet along level i1 बीच में बनेगा ठीक है फार्डवम अगला कर दकता प्रेंगा अपना फ्लौर यह इसी को बीच में बनाएंगा ठीक है तो अब आपको समाझ आ रहा है इसके बीच में होता है अब समझेगा कि अब क्या होगा आप देखें कोई घर देखें किया होता है कि तलाब के किनारे रहे गा या फिर गड़े के किनारे रहे कभी भी कैसा नहीं कि सीलन ऊपर चला जाए कैसे कि जो होता है नहीं मतलब नमी को सोखता है अब यदि इसके बगल में तलाव है तो क्या करेगा नमी को सोखता है और इसको धीरे-दीरे पहुंचा देगा च्छत तक पूरा दिवार का प्लास्तर फूरा खराब होड़ने क्या होगा पानी को सोख लेगा नमी कौन सोख एक क्योंकि नीचे तो सब हीट है ना अब इडिको सोख और धिरे-दिरे-दिरे ऊपर पहुंचा देगा च्छत तक पूरा पुरा प्लास्टर खराब होगा पूरा अब का दिवार खराब होगा लेकिन आप देखें कि किनारे सीड़न नहीं जाता यह क्यूंकि एक कोट कोट इपकर अब क्या समझेए का अब देखेंगे इस इसी को पर Kara क्या डाल देपे पाट कुछ को बddendo कर देतें उट्सिंट लिए-डिश्म्यक्त नीथ निए इशरי लिघीए सब्रक्राइब डियूट के ये सम्वंद संब्द है तेन आप से पूस् दें ये क्या है उस्मेंट है टेनल पत्तर की इंव ढटी। अब समझेए डिपीॡस हो थैक ये डिव streams जिसी टेंप इसे प्रूफ प्रूब कोर्सर गे वाटर कौर्व देखें फेस्टर मतलब डोटा होता है मानितल के आप न gibi मतलब ह्म चता है रॉक अब नियों कौर्ण यह प्रूड यह दितने पाइज प्रूड र gefश्माय संतर। सब करें बरत Radha तो एक क्या होता है अपका डीपीची एक संबंदे दिनर संबंदे तीन कहने का मतलब क्या है इंक डालना कि समझेगा कहने का मतलब क्या है कि डीपीची डैंप प्रूफ को और सीलन रोक रहा है जब इहां करतेसं का तो जब यहां तिसकी ऊपर अगुंक्रीट का त्ढ़े कर दिंगे कृट का कितना सेंटीमीटर 5cm से लेकर में चाहें को समझे कि मजब़ूत काफी कर रहा है ठीक है जहां कंक्रीट कर दिया क्या नहीं जाने देगा ना कभी यह उपर नहीं जाने देगा क्यों क्यों के साथ कि जा पायगा तो और यह तो तो थो थोड़ा थोड़ा नमी याद तो देते हैं कि में बालू गिट्टी साथ सब्सक्राइब लिक्विड भी डाल देते हैं तो एक होता है कंक्रीट हो जाता है इसे हम लोग कहते हैं डैम प्रूफ कोर्स क्या है कुछ नहीं है तो यह कर देना है यहां लिखे देना है कि नार किनार किनार क्या कर देंगे हम प्लाश्टर कर देंगे थे पैंसल को दो बारा और चला देंगे कि ग्राउंड लेवर से 10 cm नीचे तक हम प्लाषटर करते हैं ठीक है कहां तक ट्रक्राउंट लेवर से 10 cm नीचे तक कि अब सब कुछ लिखना नहीं होता ठीक है प्लाषटर लिकेंगे अम प्लाषटर एक संबंध है चार का ठीक है इसे यहां से लेके जाएंगे लिखेंगो ठीक है ना क्या लिखेंगे लिखेंगे यहां लिखेंगे यहां पांच सेंटी मीटर जो रहे थे कि यहां क्या पीच से एक संबंदे चार संबंदे आठ है ना बता रहे थे ना पीचिसी क्या होता आपका काफी कमजर होता है तो एक संबंदे आठ का तो यह कुछ हो गया आपका फांडेशन अब फांडेशन जो है किसी आप और से पढ़ें तो दूसरे तरह से बनाएं इसी फ़म्डेशन को इस तरह से बन सकते हैं घवलाने कि वह इस तरह बना दिये टिर्ट थेख है तो कन्फिव्ड थोड़ा नहीं है जो दूसरे तरह से बना रहा है उसका भी सही है और मेरा तो सही है ठीक है तो आज की लिए विडियो को लाइक करिए और कमेंट जरूर कि पहला लेक्टर था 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 अब लोग से हम लोग नहीं है अब हमारे आपके बीच में थोड़ा इंट्रेक्शन नहीं क्योंकि आप फर्स्ट यर से आएं सेकेंडियर में और फ़र्स्ट यर काम क्लास लेते नहीं है तो थोड़ा बहुत हमको जानेंगे आपको जानेंगे जरूर करिएगा आपको वीडियो कैसा लगा ठीक है कितना तो इतना ही आज के लिए और कुछ फूट नहीं रहा है ठीक है अब अगला टापि क्या होगा मेरा कि क्या होगा फ्लोर होगा यह निहीं फर्स होगा ठीक है फर्स हमको कई परकार से पढ़ना होता है तो बताए का कैसा लगा वीडियो आपको अपने जादा जादा दोस्तों को सेर करिए ना क्योंकि जादा सुस्क्राइबर आजैंगे चैनल को ग्रोथ थोड़ा कम ही है कि नया चानल है कि अभी तो आप कुछ नहीं जानते बहुत टिपकल सब देखते हैं तो भी हम सुरूप करेंगे अब सपोर्ड करिएगा मेरा ठीक है आज हम पढ़ेंगे ड्राइंग फर्स का यानि फ्लॉर का ड्राइंग पढ़ेंगे इसके पिछले पीडियों हम बताये थे ड्राइंग है और उसी में कुछ बेसिक है आपको आइडिया लग गया होगा कि हम फर्स कहां बनाएंगे हैना उसके उपर क्या मिलता है पाइटालिस साथ सेंटिमीटर पिलिंट लेवल यहनि पीयल हमें भी बताये थे जिएल और पीयल के बीच में क्या बनता है आपका फर्स बनता है मैं समझसे जब भी हम प्रस का ढाइंग बनाएंग तभी बना सकते हैं जब पीछे वाला वीडियो यानि क्लास नमबर वन को नहीं देखें तो आपको जादे अच्छे से समझ आएगा नहीं भी देखेंगे उसको इसको देखेंगे तो समझ आएगा लेकिन थोड़ा बहुत करने वाले तो आप अच्छा ही रहेगा कि डिरेक्ट की लेक्चर में आए तो आप सबसे पहले उस लेक्चर को देखेंगे तब इसको देखेंगे शुरू करते हैं जैसे है ना अब समझ आपका एक लाइन का आएगा कि चाली सेंटीमेटर वाल के लिए क्या देगा चाली सें तो माप पर आरें खिश यह इसा लिखेगा शाठकर लिए दिया है कि चाली सेंटीमेटर वाल के लिए क्या बनाना है आपको फर्स का ट्राइंग बनाना है अब समझेगा इसी तरह सेम आपका पिछला वाला को सेंटीमेटर वाल के लिए इस पृट्ड फूटिव लिवार की मुटाई थीर्स बनाएं अब चल्कली उसका लिए मिलमा क्या है मीशित्यमेटर निकालते हैं तूटी प्लास 30 से दो पूले दिवार की मुटाई 40 सेंटीमेटर है ना पिछला वाला हमको यादर आए 30 30 है ना कितना देगा है 110 सेंटीमेटर वजह गाना असी 90 110 सेंटीमेटर उसी तरह कि गहराई कि निव की गहराई भी कितना रखते हैं लोग निव की मोटाई निव की चौड़ाई के बराबर यानि 110 सेंट्रीमीटर क्या रखें के हम निव की चौड़ाई अब क्यों इतने रखें हैं है आप पिछले वीडियो देखके आईए आपको अच्छे समझाएगा अब समझेगा निव की चौड़ाई निव की गहराई लगो पराबर हो गया फिर निकलते हैं की मोटाई निकलते हैं पी की मोटाई 9 कि क्या होता लेकर चलना है पांच के नपात में काम नहीं करेंगे तरह काम नहीं करने वारे हम लेकर चलेंगे पांच के रेशियो में आपको मानना कि मुटाई तो आपका कमज़र होगा की नहीं अधिक रखेंगे ताका क्या होगा मजबूत होगा बस आपका खर्चा बढ़ेगा तो खर्चा से क्या लिए ना देना है फाउंडेशन आपका मजबूत होना चीए ठीक है खर्चे पर हम ज्यादा फोकस नहीं करने वाले हैं का से हैं इतना देक्षार हम क्या किछेंगे सबसे पहले हम क्वाऊंडेशन शापका न नहने हैं सबसे पहले इसलिए ना कितनाली है दसंटी मेटर का माण रहे हैं एक संटीमेटर का मान सबसे पहले हमको खिचना पड़ेगा 110 cm निव की चौड़ाई यानि इसकेल पर खिचेंगे कितना 11 cm है ना इसकेल पर कितना खिचेंगे आप 11 cm निव की चौड़ाई ठीक है क्या हो गया 11 cm निव की चौड़ाई उसका PCC की मोटाई 35 cm है इसकेल पर आएगा 10 से भाग देंगे सारे सारे सेंटीमीटर में आएगा सारे 3 cm कितना आपका सारे 3 cm ठीक है बचक क्या करें कि इसको हम पाइट कर देंगे यह हो गया आपका PCC यहनिंगे कितना आपका 110 cm है ना और यह कितना मिल जाएगा आपका 35 cm ठीक है कितना मिल जाएगा 35 cm कितना मिल जाएगा 35 cm अब समझेगा हम आग domestic उनटेस्टाल बनाते हैं पहलाए वावका कितने सेंटीनीमीटिडर का छोड़ेंगे हो पंद्रे 25 सेंटीनीमीचे का वह सबाइंब तक नो जरू सेंपल खमके ऑदES लिखेंगे कुल कि नहीं करिंगे यह दूरी कितना है आपका पंदः सेंटिमीटर थी कितना हम इसंटिमीटर पर 55 cm का हैना हम क्या बोल रहा हैं पाला खसका पंद्र 55 cm का उसके बाद 55 cm का खसका कब तक जब तक दिवार के मूटाई के बराबर मूटाई नौ मिल जाए न दर्धिये गा 110 था तो पंद्र पंद्र निकाल लेंगे 110 में से 30 निकाल देंगे कितना मिलेगा LIKE 10D में जाए आपका 80 cm प समेटर पर इधर पांच और इधर से 5 तरी मिल गए आपका 70 cm सही थे पर सी एथर से 5 एधर से मेटर बितना मिल जाएगा आपको आसे संटी मीटर फिर इधर सो पांच और DRS पांच एक कितना मिल जाए आपको पचाश संटी मेटर अब फिर fan director अब निकालिए नमबर आप खसका ताम जम करिए उसमें डिश्टर हो जाएंगे तो सबसे आपके लिए यह याद करना कि सबसे पहला खसका 15-15 cm का उसके बाद 55 cm का खसका कब तक जब तक दिवार के मोटाई के बराबर मोटाई नौ मिल जाए अब देखें पी-सी का सिम्बल ह तो ताय से ऐसा बरना आपको ठीक है दिखें रहो सकता है ड्राइंग तो इस तर इस तर बन गया तो आप समझ सकते हैं तो इसना तो बनना यह थेक है अज़िके एक आपका पी-सी-सी है ना बालू सिमेंट दिखा देजिए आप बालू सिमेंट ठीक है यह दिखेंगे आप यह 35 हो गया और सारे के सारे को लेकर एक साथ जाईए और कितना लिख दीजिए आप इसको सारे को एक साथ लेकर जाईए और कितना लिख दीजिए पांच सेंटी मीटर है ना कितना लिखना आपको पांच सेंटी मीटर इसको लेकर यह लिखिए पी-सी-सी-सी-सी-सी-सी-स संबंद है चार संबंद आठ इसकेल को मिटाते हैं सब कितना है आपका कि आपका था सेंटीमेटर एक सेंटीमेटर अब समझेगा फाउंडेशन के घार आई देखे दिवार की मुटाइब सेंटिमिटर आपको मिल गया है दीवार की मोटाई 40 सेंटिमेटर आपको मिल गया है तिर सिर्व 9 if एक सब्सेंटिमेटर्मिल प्सेंटीमेटर मिल गया है अभी आपको क्या चाहिए नीजिद कि खराई यहां समाप लेंक़े ऑफ बना देंगए 30 लेवर कितना मैं चाह ti सब से कम निया की दूरी कितना होता है जी प्ल की दूरी कितना होता है 45-65 से सेंटीमेटर है इसके बिज़गत कर दया है अब इतना जलिदी बता रहे हैं क्योंकि इतना सारी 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 चीज है ना प्लास्टर करते हैं इसी पत्फुला से नीचे तक क्या लिखते हम लोग प्लास्टर एक संबंद है ठीक है अब समझेगा इधर में प्लास्टर कर देंगे इधर प्लास्टर कर देंगे आल के सिम्बल में और आज श्कलासिंबल कर देिक्व का स्मयों पोर अब समझेगा पर बनाset च्छेएंग रिख्ञें सब्सक्राइब कर रहे हैं अब हम क्या बताइथ है कि आप रहते कि तरह हैं आप इसी पर आइंगे है ना आप किस पर अपने घर में फर्स के ऊपर ही तो चलते हैं यह फर्स हो गया और आपका बकल बताये थे चलते हैं दो अच्छे से जो रहे हैं आप देखेंगे से आपका घर राता रहाता है समझ्जेगं है त्योंगों बता थेया यादि को इते है इतना सारी चीज अभी तक दो हम बनाएं है किसमें फांडेशन में इसे किसमें बद dipping समझें वागे बनाने वालएं ऐसलिंपल सा यह ज़ूजएगा वाल के एक उसलिए थैसे मिलेगा अब समझेंगा जो काट समुख़ रहे हैं तो वाल ह boundary पी और माल ले रहा हैं हम च्छत बना गुआ देखिए यहां क्या बना हुआ है और समझेगा जब आप इसको ऐसे काटेंगे तो च्छत भी तो कटेगा तो लेकिन च्छत में इंट्रेस्टेड है नहीं हम किसमें इंट्रेश्टेड है फ्रोर में परस में अब बताइए यहां इसकाटेंगे तो सारा वाल दिखा और आप नीचे खसका कैसे कैसे बना है बनाए थे बताइब आप इसे अवाल को काटेंगे तो यह एक कटेगा कि नहीं कटेगा बिल्कुल कटेगा आप बात को समझने कोसिच करिए इहना जो पिछेश रहेगा है नो मुबाईल यह फोर्स काटें गर फ़र्स बीट कटे वह किномिंगे तो क्या दिखाए कितना कितना मुटाइब कौन संथा सब दिखाया दिए इसके इउपर डिये हैं इसके ओपर यक्ता तो दिखां नहीं यह ओंड़ गया और आपने जिस दिखाएव चीजें मैं कटा होता है tutti दिखाई देगा हम आपको बताएंगे कि यह दिखाई देगा ठीक है इसको किहीं से प्रूफ करके नहीं लाया देगा अब समझेगा इसको क्या करेंगे इसको किनारे से क्या करेंगे क्या करेंगे सचेगा इसका हुआ आपको समझा रहा होगा इसका समर्ला कांटिनिमस काफी दूर तक है दो ईसके बीच माइनगा फर्स même को पूरा फुर्ष देखें गए तो इसलिए क्या करते हैं काड़ देते हैं अब समझेगा सबसे पहले क्या करेंगे सोर कर रहे हैं सब्सक्राइब करने काने का मतलब अब जील का सिंबल क्या मिल जाएगा यह हो जाएगा आपका ग्राम फ्लेबल ठीक है बिलने के भीगा आपका सबसे पहले क्या ना आपसे समझेगा the just फर्न क्या घ्राप समलता होगा तो आप यह लोग सबसे पहली है मिट्टी रहता है मिट्टी को पर डालते हैं अब लगो को खोटाए करते हैं फिर उसके ऊपर हो करते आब आपको पता होता है क्या होता है तो अब देखें होंगे तोड़ा सा सीमेन डाल करके और मोटा मोटे दुरुमूर से कूट जियाता है जब हाट हो जाता है उसके बाद उसके उपर हम कंक्रेट की ढलाईया कर देते हैं सिंपल सा ही होता है लेकिन हम मुझ तरह नहीं पढ़ेंगे हैं ना कि हम एक हैं सिविल इंजीनियर की परपस से बनेंगे यानि इस्टेंडर टाइप में फर्स बनेगा उसको बनाएंगे समझेगा तो सबसे पहले धाई सेंटीमीटर क्या रहेगा आपका समझेगा इसको तीन समखने दो समखने चार का है ना यह निए सबस Highway बनाट रहेगा 20 मुटा सीमेट कंक्रीट दो सबसूर प। स्वाなる कंक्रीटesi में रहेगा इस संबर दो समखने3 ठीक अब इसमें सारी चीज़े आपको पता है सबस्क्राइब प Nathanि इंख सा व्यात इस विखने लाइम सेमेंट कंक्रोट में चुना डालता है क्षिक को डालेंगे चूना डालेंगे और इंट की घृट्टी डालेंगे तो अब या करेंगा आप jut acon temperature है क्या स्काइब क्या है एक क्या है चुणा चार क्या है बालू और 8 क्या है इस चूना डालेंगे तो क्या है अपने घर में कभी आप देखें यह चूना डालें नहीं कदेखेंगे लेकिन हम इस्टेंडर्ड जो मेरा ड्राइंग है उस हिसाब से पढ़ना है जो जो इस्टेंडर्ड दिया हुआ है तो आपको डालना है ठीक है तो अपमान को सोखने के लिए क्लिए क्या डालते हैं और एक बाद समझेगा जब अपने घर में ना कहीं भी फर्स बनाईएगा तो उसमें देखेंगे कि बीच-बीच में पतला एक सीशा टाइप में होता है उसको जरूर डालिएगा क्योंकि जब टंपरेचर का इफेक्ट आता ना जब टंपरेचर जादा होगा तो कंक्रीट फैलेगा टंपरेचर कम होगा कंक्रीट सिकूड़ेगा यदि अपने घर म जब भी फर समने तुझ में सीशा डरूर दिलवा दिजिएगा काफी बेनफिट रहता है ठीक है सीशा समझ रहोंगे है ना पतला पतला रहता एक लंबा सा तो धाई सेंटीमेटर सीशी सलसा सेंटमेटर के लिए में सीटी जालते है आठ क्या है इंट का गिट्टी चार क्य ुझ थीक है वालू एक क्या है चूना है धूय हो जैगा आपका 10 सेंटीमेटर है तक थीक क्या रहता सेंड क्या आपका बालू 20 सेंटेमेटर फिर 15 सेंटेमेटर डालेजिए इसके आल आपको पता है तो दस सेंटेमेटर इसकल टू एक सेंटेमेटर उसके बाद जो है वह आपका अर्थ थेक है क्या है आपका अर्थ है पिरते भी है अब आप में ऐसा नहीं मिलेगा जब आप बनाएंग ना तो बहुत ही कम मिलेगा धाइंटीमेटर मतलब समझ रहे हैं एक एमेम आएगा एक इस तरह मिलेगा यहिंता दिर लेकिन दोटेशिक आइस जया जब में जिकीर हैं कि भी सेंटीमेटर में तर जंचे कि नहीं पांच सेन्टीमेटर 25 से एक कितने लों wszyscy 5 सेंटीमेटर 5 इनी 5 छूटा होता है इसका डाइम सब्सक्राइब कोई दिक्कत नहीं है तो यह सीची का सिम्बल कैसा होता इस तरह है इसमेंट बालू लेकिन यह वाला है सिर्फ बालू है तो सिर्फ बालू रहेगा इसमें कंक्रीटिंग नहीं करना नीचे आर्थ है तो सिर्फ पॉइंट रहेगा है ना क्योंकि बालू अर्थ का सिम्बल बालू और मिट्टी का सिम्बल ही होता है उपर दोनों में कंक्रीटिंग है तो हम इसमें गिट्टी भी बना दिया जितना इस तरह करेंगे उतना आपका अच्छा लगएगा अभी आपका फर्स कंप्लीट फिर्फ ऐने गए हूँ अब समझेगा तो क्वेश्च्छन क्या देंगा तो कहेगा कि 40 सेंटीमीटर वाल कि लिए कि आयरा आजो का फर्स बनाई प्राज वह को तैरायो का फट्वस चाली सेंटीमेटर वाल के लिए सी से का फर्स बनाई है ठीक है कौन कहेगा एक्जाम में कहेगा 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 चाली सेंटीमेटर वाल के लिए टाली से का फर्स बनाई है वो कहेगा चाली सेंटीमेटर के लिए कंक्रेट का फर्स बनाई है किसका फर्स बनाई है कंक्रेट का वो कहे गा इतने सेंटिमूटर दिवार के लिए संग मरमर का फर्स मुलाइए पिसका काहेगा इतना फर्स आप किसे लेबश थि कह großes अभी सब कर ना booking को सिंबल को सिंबल क्या होगा इस तरह की सिंबल अब कि सिंबल कि इस तरह होगा टायराजो का इस तरह हो Sapp decent सप्याय कर सक्दमोल कर इस तर और संगमर्मर का इस तरह अठीक और सबस्याधा खांए सब्सेदाना कि इसका नुइए इसमें से किसी युष्ट ना या-ट इसमें चाइब कांक्रेट suis फिर क्यां और अब का उपर कितना संक्तमेटर में में अब इसंते मितर नियुक Michael की लेकिन अब को महां में नहीं लिखना है निर्टना थिक है से घुचना इन das देना होस इसको लिखना नहीं है इसके तरह लिखना निए ठाल जिसका बहुत ह्त कहंते है को कह खाना तयार हो जाएगा उतना ही था अब आपको समझा रहा होगा कंक्रीट संगमर वर्पार में रहता है को तरह को तरह को होते हैं तरह होते हैँ जर॑ कि पराकार को होते हैं एक दो तेन चार सबसे पहले बन जाएगा आपका बना देंगे असान था इसके बाद क्या मिलेगा अगला टापिक में रहोगा फर क्या होगा चत होगा सबसे लेवल पर आता है नो में रहाता हुएम बीच के जितने भी मंजिल मिलेंगे वहां लोग काते हैं फ्लोर काती है पहले होता है तो लिए बन जातए तो आपंगा उप्र ना क्या आता है तो चाहँ पढ़ेंगे बिल्ली कस्ट्रक्षन में उसके साथ आप जानते हैं लिंटल में भी और लिंटल एक चीज नहीं होता है ठीक है घाषम को पढ़ना है डो परकार के और अपर सब्सक्राइब किसका चत पर नाम को और सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कि मतलब होता है रिन्फोर्समेंट क्या होता आपका रिन्फोर्समेंट सिमेंट कंक्रेट ठीक है क्या हो जाएगा अपका reinforcement कंक्रीट कच और सिंपल सिंपल समझ रहेगा कंक्रीट पत्थर नहीं होता है कंक्रीट क्या होता है सीमेंट बालू और पत्थर कि गिट्टी का पानी कसा जो किया रहेगा कंक्रीट रहेगा और जो देखते हम आप मशीन से ड़लाई करता है कंक्रीट को मिक्सिंग करके ओपनाते और क्या होता है विदियो में आज हम किसको पढ़ना है यूद अगले वीडियो तेक पीछ अगला वीडियो देगा आपका रैन्फर्समेंट ब्रिक कंक्रीट का शलेट का सलेव कुल रूप यह थिए सब् siguecken RCC खे ri pafette seriously अवी सब्सक्रोंत और एख समझेखां अब एक बिफ्निंग है कि तरह का बड़ा से अब इसको पर कायं से आपसे करेंगे यह कटेगा तो क्या दिखेगा मालिद यह कट गया देखिए अभी तब पैक था जब एसे काटेंगे और काट के इधर का निकाल लेंगे अब इसमें क्या क्या दिखेगा आप बस एक तो क्या करिए कर डिवार की नीचे जाएंगे तो नीचे भी मिलेगा ओपर का च्छत च्छत कटा है कि नीचे जब ऐसा काटें आप तो क्या कटा है चत कटा है अब छत में क्या क्या डाले रहेंगे आपको सेम सेंदी जाएगा ठीक है दिखेंगी नहीं आ इसकेंट को इंटरेस्टेट किसमें निचे नहीं नीचे तो हम पिछली वीडियों पर चुके हैं बनाएंगे ॉपर किसकों बनाने इंट्रिस्टेट किसमें है नीचे नहीं है हमको बेसिक लिग न है उपर पर न है उपर दिवार दिखेगा और उसके उपर हम एतना किलियर है कैसे काटे हैं समझ आगया है वह कंट है कि período काट के कि tsunami देखना है ठीक है कि अपने कीस्ट, अपने काता है रूम की लंबाई बहुत कपूर अब इसलेम हैं kay समाज़ागा अभी आगे लॉसके आगे जाएंगे वि Shit Was करते हैं थार्ड समेंट्र में आपको TMT करना होगता कि質ने मोटा मोटा मेटेडियल दिख़ाएं तो चलिए शुरू करते हैं को संबस्स एक लायन का आएगा कहेगा फिर उसी पूराना कुस्टान 20 कि मिजद्ध 23 कॉस्टाइन दिवार के लिए Spirit Footing Foundation बनाई है या फिर हम फार्स में भी रही कहते है बीस एथी सेंट्री मिठर की मुटाइं के लिए सब्सक्राइब अब भी कह रहे हैं कि बीश सेंटी मेठर के लिए रके सि का से बनाई ये और आपके वह सकता है आपके एक जूता है कि इस मोटाहिं नहीं नेचर को पढ़ाये थे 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 ना इसा बनाये थे न कुछ अ कि यहां पाँडेशन बनाएं और यहां क्या किया था हम कांटिनिवर्स का सिम्बल लगाए थे ठीक है और कहें थे इसके उपर मेरा क्या है वाल है लेकिन हम उसमें इंट्रेस्टेट नहीं है उसमें कि पिछली बार वहीं हम इंट्रेस्टेड है इस बार है न हम नीचे को आम से इस बार नीचे से नहीं लेना देना है कहा लेना देना हमको पूरा पूरा फोकस रहेगा ऊपर ठीक है चले सुरू करते बनाते हैं इसकेल क्या रहेगा आपका इसकेल वही पुराना वाला 10 cm is equal to 1 cm एक सेंटीमेटर कितना मार रहे हैं हम एक सेंटीमेटर ठेक है दिवार की मुटावी कितना लेज़े हम 20 cm कि आप कि अब कर दिखेगा नहीं तो यहां दिखना प्रएगा सब दिखतु रहा है हाँ ठीक है कि एक हो गया आपका कांटिनिवस का सिंबल ठीक ना कितना मोटा वाल है कि रखते जो अब कितना उपर जा सकते हैं कितना व जासा जोगेगा में लगने वाला इन तो इतना डिमाख सेना है कि रहेिका तो थोड़ा साम चले जाएंगे अब देखेगा एक आओ गया आपका दिवार की मुटाई उसके पहले देखें आपको घर में क्या होता सबसे पहले सबसे पहले चट की ढलाई करने के लिए सबसे पहले पट्री वगरा बिचाते हैं उसके उपर क्या करते हैं हम लोग छळ डा टेक है सबसे परले इसमने मोही करेंगे इसको यह तींटी मीटेर के रएधा पॉसक्त कि उत्लिशा ने किसकी 200 का सिंवल कनटनीवाश का अभी हम सब्से बता रहे थैसे करी कि जो एक किनारे का वाल है यह पूरे च्छत तो बहुत लंबा होता है क्या पूरी लुबाई का च्छत बनाएंगे को मतलब भी नहीं है थोड़ा सा बनाएंगे तब भी उतना ही में टेजल दिख जाएगा जितना मुटाई का देखना रहेगा है ना कि देखते हैं क्या हो जाएगा सबसे पहले हो जाएगा दस या बारे सेंटीमीटर मोटा समझेगा क्या हो जाएगा दस सेंटीमीटर या फिर बारे से में ठीक सेंटीमीटर सेंटीमीटर क्या है अब समझेगा अब क्या करेंगे इसके उपर हम डालेंगे अब आपके च्छत में सीरन भी तो आ सकता है क्यों च्छत सबसे उपर वाला पार्ट क्या होता आपका अच्छा तो होता अब से बचाने के लिए इस पर हम ना डालेंगे एक है डालेंगे हम बीटुमीन ठीक है अब तूरा सा मोटा कर देंगे और उसनी पर डार्क टैकक मकद करेंगे और रूख कर देंगे र लिखेंगे हैं तु कोट हर्ट बीटुमीन है अब मैं क्या होता है अब मत無house अदेंगे जिससे फबनता है है एद च्छत क्या करेंगा विटमीन करते हैं लिकना से बताएगा ऊड़ेगा लेकिन मैं अलग नाम से जानते हैं लेकिन होट बिटमीन मिषाएंगे छोट मशनला माइव क्या करना है इसको कैसे बीचाएंगे 27 को गर्म करेंगे मतलब है को समझाए गर्म कर दिए गरम करके उसके बिचाएंगे जब फिर यह वाला थन्टा हो जाएगा फिर दूसरे मेटि और गरम करेंगे एक बार और विचाएंगे यह निए क्या करेगा सीजन को बचाएगा कि इसके उपर हम डालते हैं अब कितना इधर आएगा यह आएगा ना कितना 20 cm कि जितना दिवाल पर चाहता है उसे हम लोग कहते हैं यानि चढ़ाओ क्या कहते हैं बीरिंग कहते हैं ठीक कितना आएगा बीस सेंटीमेटर यह दिवार की मोटाई 30 cm आता तब आगे देखेंगे अब समझेगा एक आप उसके बाद हम क्या है अब देखेंगे सबसे उपर वाला पार्ट क्या होता है च्छत होता है बार बार म करें अब जब सबसे ऊपर होता है बिल्डिंग का तो इस पर टंप्रेच में 331 तेंटिमेटर सथीर से छोना रहेगा मालो रहेगा और इन का गिटि यह अब वहागर एगा तब मान को सोक लेगा है कि नहीं इंट का गिट्टे क्या करेगा ताप मान को सोख लगा आप इसा कहीं नहीं होता है लेकिन हमारे से लेवस में तो ऐसा ही पाहना है ठीक है तो हम चुना पत्थर भी उसमें डालेंगे यह सिसी डालेंगे ठीक है आगे बढ़ें उसके उपार धाई सेंटीमेटर क्या डाल दिया सीमेंट कंकरीट अब सेम सेम आपको कैसा दिख रहा होगा यह फर्स की तरह पर समयाद करिए ऐसा ही था कि नहीं धाई सेंटीमेटर सीसी सबसे उपर उसके नीचे सरसाइज सेंटीमेटर यह सीची था है ना उसकी नीचे दस सेंटीमेटर बालू था उसका कशना बन जाता है एह गर में जहां जाता है एक- gjॉप करने का लाइन को करदेगे और लिख देंगे के दिखाने के ज़रुतने ह включ प्लास्टर है ठेके फाउनिसिंग कर दिया प्लेन हो गया क्या हो गया कैना सा http अब देखिएगा अब इधर क्या होगा भई अब क्या होगा इधर इसा तो छोड़ेंगे नहीं चत बनाके यह फिर हम कहा दें कि यह यह दिया बीशी सेंटीमीटर का दीवार रहाता तो आपको बीशी का बीश चाहाना था बैश का बेश आप चलाती होते ठीक है इसमें कोई वह पदमास वह रहेगा है अब क्या होगा अब खेलते खेलते आएगा इधर दर रहेगा है कि क्या होता का निज्ञेर का छिवार कर देते हैं अब यहां कितना उपर जाएगा है हाँ किइस एंजिनियर का लड़ का सांथ थुड़ी होता arrow 75 से लेके नब बीचे तेघ थे कर फिषडम से लेके मैं से क्या रहेगा आपका प्यार पेटवाल इसे हो लोक आते हैं उसको इसको कि अधार पेटवाल थेक है कि पायरा पेट उपाल दीवाल कितना सेंटिमेटर मोटा है दस सेंटिमेटर जो समझेगा इन्हें कितना है ले के चला जाना जीतना मेरा बचा रहेगा है हुआ है है हां पताथ से नबबे सेंटिमेटर अब समझेगा उपर नहीं थोड़ा माडल बनाते हैं कैसा माडल ऐसा अब ठेक है इसमें भर देते हैं कंक्रेटेंग ठेक है को पिंग इसको मिटा सकते हैं कि इसम क्या कहते हैं कि एक संबंधे दो संबंधे चार का अब समझेगा एक संबंधे दो संबंधे कि क्या हो जाएगा आपका कोपी हो जाएगा 124 ठीक आप समझेगा इधर क्या करेंगे प्लस्टर कर देंगे वह संबंधे इस के चार का इदर बहूं जो दिवार बागी बचेंगे उस पर क्या करते हम को प्लाइटर कर देना है अगे-टू-kot-haut भीटमीन बिटमीन सबसे मोटा रहेगा है ना जो आप मोटा करेंगे सबसे मौटा यह रहेगा उससे पतला यह रहेगा देखिए जब सब्सक्वार सबस्क्राइब कोपिंग आप निचे साब का दिवार गया एक तरह इस तरह भी बना सकते हैं ठीक है एक अब भलागा से नीचे साब का दिवार है अरव सिंपल सा ऐसा बना सकते हैं भी यह नीचे से आपका दिवार है कि आए ना ऐसा बना सकते हैं तो क्या अधर्थ होता है कोपिंग कर बनता है आप देख लिएगा जब आपको सुभजाय बना देखा ने ठेक है ते अब कोपिंग एवाल हो गया वाल का है चिंग कर देजिए कि अब समझेगा एक या चीज़ है यह आपका और सिसी है ठीक है इसमें कंक्रेटिंग बनाई यह ट्रेंगल बनाई यह जो ट्रेंगल क्या रहाएगा आपका बहरा हुआ ठीक है उसके बाद इसला साथ सिंटिमेटर यह भी तो कंक्रेटिंग है ना यह वी कंक्रेट बनाई यह आप सबसे उपर वाला सेशी है और भी कंक्रेट बनाई है अब देखे जब आप इस केल पर बनाएंगा ना थे बहुत चोटा-चोटा होगा बहुत इसकी बीची के लिए बहुत पतला-पतला होगा ऐसा नहीं के सर्जी तो बहुत दूर-दूर बनाए थे तो मेरा भी दूर-द का खाल अ-गूर अ-ग और कलया है हाँ ऑप सेमेंट और बालू ठीक है होगए अग्यार और कोई दिक्कत नहीं है लेकिन समझ जेगा यहां क्या लिखे अंट सेया 12 cm मूट ऊटा क्या लिखेंत इन्ट गोड़ना को दिखाएंगे तो आप किस दिखाएंगे ज़ड़को दिखाएंगे तो चटल नीचे लगता है अब नीचे क्यों लगता है आप देखेंगे और बात में बता जाएगा क्यों सब्सक्राइब बताया घख कि होता है अप क्या होता है छोटव मारक यह कि में वेट करिए समझ देगा एक दिक्ैक पॉईंड रूप में लाइन ना कि मेनि वह हुआ हैक लिखना आपको में बार हो जो पॉाइंट कर रोप में इनधा से लिखना उससे लिखना को डिलीश्नवार है क्कश Bluetooth और क्या लिखना आपको पॉइंट कर रूप में देखरा है तो गया आपका थिकैंप अब प्रेट से रेंगे अब देखर आप च्छत में कैसे रखाइब अ यह एक च्छत दो च्छत तीन चड़ अब कितना भी चछाइब टाल दें कितना सामने से एक ये दिखेगा हाई की नहीं तो दक्षिकनाक ज Te Regault पॉइंट करूप नियें पॉइंटर वाला आपका है डिस्टिबूशन बाद है हमेशा नीचे से अब कहेंगे एक इतना छोड़ के डालें तो इसका ना डिजाइन के आप दो एम तीन फोड़ के डाल देगा एक नीचे छोड़ के लिए गाते इसा नहीं कि नीचे कुछ नेवर ना है नेचे भी आपक चल गया है ठीक है तो कंपलीट हुआ कि आपका इन्हीं स्लेव कंपलीट हुआ इतना इथा तो इजए एजए एजए टापिक मिलेगा ज्यादा हाट नहीं मिलने वाला है अगला टापिक हम क्या पढ़ेंगे रैनफोर्समेंट बिरिक स्लेव सेम एशार आएगा एक दो साइज क्या है कि अगले वीडियो हम परेंगे आर बीशी का सलेव इतना तो आपको पता चल गया होगा और बीशी का सलेव होता क्या है ना राइनफोर्समेंट बिरिक कंक्रीट अब इसका बेसिक समझे अब ब्रीक का स्लेव को होता है वही एक पुराना वाला अब दीखे पिछले बार इसको हम रूम बना एक ब्रिक ब्रिक येंए का साइज क्या होता है कि एक क्या होता आपका 19 ओनिश सेंटिमीटर और कले नुशुत तरह है ठेक है क्योंकि जो हम लोग यूज करते हैं अपने घर में और ऐसा नहीं होता ठीक है बस ऐसा पढ़ाई जाता है इसा हम आद तक खुद नहीं देखें तो ऐसा बीरिक होता है आपका 19 गुल नौ का जो कि हम जो पर अब इसको आप यह होता है कि अब इसको हम अब इसको आप कि या फिर ऐसे रखेंगे तब ही नहीं मिलेगा उचाहि नहीं मिला एसे रखे तब आपका 9 cm मिलेगा और एक सेंटीमीटर हम ऊपर नीचे माशाला माल लें तोटल हम माल सकते हैं 10 cm है ना क्योंकि हम बताए थे कोई भी काम आपको दसमलब नहीं करना पांच के मतलब अनपार्ट में लेके चलेंगे तो यह दस सेंटीमीटर इस तरह रखेंगे तब भी मिलेगा एक चलेंगे तो इसके पीछे वी क्या रखते हैं एक पीछे वी हम क्या रखेंगे तरह समझेगा पीछे बिद्ध रखे ठेक पीछे उसके बाद इट है ना यानि एक की पो कहते हैं चारों तरस घर देते हैं इसको प्लान से म्हेर्ध देखज़ इतर रहा है किसी सीम्पल साइड कोह मिलान पिर दिखेगऄ से ठेक सब्सक्राइब कि एकत्र रखए हँद में तो यहें एक य cooling मारे सब्सक्राइब जोने सब्सक्राइब आफिन रखे हैं चलरके इत फिर इतर इतर जर वर तरे डिन है ऊथ कर टेकर उनको अब को समझाक अगया है आब कि अगरी मैं इस्वीच बना रहा है प्लांत से देखके बना रहें हाज तक अज Up स्क्राइब क्या रहा है आपका आर्बिशी स्लेट को इसके यह क्या रहा है आपका 10 cm एक सिंटीमीटर है ना कि क्या बता है थे कि क्या देगा 30 cm वाल के लिए बनाई है एक लें का कोस्टन देगा और उस दिवार की मुटाई से आदारी को श्राइब करते हैं इस में को डिवार के चांड कोस्टे में कोस्टन आएगा का छत रहें dość किस देखते हैं सबसे पहले किया जाएंगे हम नीचे जाएंगे 30 cm मौटा वाल है कितना पर मोटा क्या चले जाएंगे हम वाल जाये और जानते हैं इस पर हम कितना कितना यह आपका यह तो नहीं बताने विडियों आप जान गया होंगे ठीक है अब अब लंबाई अब जतना मन को उतना जा सकते हैं कि अब समझेगा पिछले वालें क्या था यह था आपका 10 या फिर 12 संटीमीटर मोटा रसी का सलेव यह था ना बस इसी इसी खंड में मेरा अंतर आएगा कि इसमें अर्वी सी के सलेब में ठीक है वन मिनिनुट करें करें कि देखते हैं क्या है आपका अल्सक्राइब यह है ना जो यह है आपका कि बारे या फिर 15 से में ठीक अर्वी स्लेव एक संबंद है दो संबंद है चार का कहने का मतलब समझेगा इसमें क्या है रेंफोर्समेंट भी है रियनफोर्समेंट भी भी है कंक्रीट भी अब एक ऐसे है अई और अगे को देखेंगे ठीक है इसके ऊपर क्या अफ्टर आपका इसके उपर टू कोट हाट बिटमिन है ना इसके आपको पता चल गया है यह चीज क्या होता है क्या होता है तिलीक दिनगे तूठ हाट बिटमिन यह पिरिए को पता क्या होता है क्या होता इसके उपर क्या जाएगा शौरर साथ सेंटीमेटर मोटा कैंने मिलेगा आपको यह सी शी आपको कैसे बनाना आपकी सब्सक्राइब दाता बाखी सबका क्या होगा उसके बाद इसमेंट बालू हो देगा तो तूना और बालू सोझेगा एक क्या देगा आपका कि क्या देगा यल सी थिख है क्या लिखेंगे शच्छा साथ सिंटिमीटर थीक है ए beat goal cc 1 संबंदै 6 संबंदै बारे हैं इसके उपर कि इसके उपर услов Dos Entre मोटा मैं क्यों ज़ते माउठ का ड्री चेस्ज में ठीक rasig है एक संबंद्気 2 संबंदै चार्वा ठीक रफिस बना के इसमें और इसको पर क्या कर देंगा हम फिनिशिंग कर देंगा है क्या कर दें हम फिनिशिंग जी फिनिशिंग कर देंगा आपका बनके तयार हो गया है क्या अर्श लेखने पैराफेट वाल को को उपर क्या बनादेंगे हम को पी है ना कि को पी में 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 कि एक संबन्द्दे दों मनद्दे चार में ठीक है कितना जाएंगे पचाइतर से लेकर 90 सेंटीमीटर अब अब 50 चले जाये 85 चले जाये 90 चले ठीक है अब का वाल का सिंबल हो गया हुआ कि इस इधर क्या कर देंगे प्लाश्टर एफिर प्लाश्टर में कि प्लाश्टर कि एक संबंद है पिएधिया आपका पैरा पेटवाल कि पैरा पेटवाड ठीक है और तो इतना तो क्या इतना तो सिंपल है किसके तरह है तो पिछला वीडियो पढ़ा था उसी के तरह है लेकिन इसमें इंट दिखना चाहिए कि नहीं नीचे याइस तो काटे है क्या दिखाए गाइब इसको कहां दिखाएब्ध यहीं से काट देगा इहीं से त्रीडी में क्या दिखाए देगा यह कहां से दिखाई देभा अब क्या मुपने 10 अब क्या करना है सबसे पजेंगे 10 KINARे 20 लिखना शोड़तें ओपर दास किनारे यह शोड़आए यह पर 10 किनारे 10 और फिर तीन से पांस उड़ेंगे ती मरें प्रवसर के विच्छ क्या बाइंगे हम कंक्रीट बढ़ेंगे इस और इक तो क्या बढ़तना है कंक्रीट वर झाल और एक कितना है आपका 10 सेंटी मेटर कि इतका साइज होता है दज सेंटी मीटर यह कितना वोदाग आपका दज सेंटी मीटर इसारे को क्या भर देना है कि कंक्रेटिंग कर देना है कि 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 थ्यूद्र भूर तक यह अब अर्युंग भीक्र गया ग्यात थे ख़िए अब क्या डिख्येक कि कि इन प्रस्मेंट्रेओ कि अब आधा समध आ रहे कि नहीं आ रही को उसनी आ ना छहत रहेका विश마 औध आसई इसी में न लोट देखनेका अब भी सोला ठीक आप अब सामने से देखेंगे दिखें यहां तो एट था एट कबर कर लेगा लेकिन जहां इप नहीं यह उतने दूर क्या दिखेगा आपका यह बनाई धर बनता है है ना चाहँ रहता है आपका नीचे रहता है एप आब एक अपका गोला ऐलट पाइंगे जो नीचे है उसे हम कहेंगे में वार क्या कहते हैं जो नीचे वाले का थे में बार और जो उपर उसे कहते हैं डिश्ट्रियूशन राए ठ्लीस तो आपको समझा गया होगा ठीक है एक दूरी कितना है तीन से 5 सेंटे मिटर तो देखिये रिए विभा एड के भी दिख रहा है थो पिजिद्थ धूर और इसमें कर देख अब आपका एसे कहसान है तो एप यह बनता है आपका पर समयन बिरेग कंक्रेट का सलेब तो कंप्लीट हुआ अभी तो कुछ उट तो नहीं तो यहां देखें प्लाइटर यहां भी तो होगा है नहीं यहां प्लाइटर अब समझें अध्याशन को अब कि extent कि एक्व में क्या कहें लाकिक अध्याशन की याशन खेए जिसमें उसकी ब्रेवस्थरा करें तो अब मतलब जो च्छत का पानी है उसको भी निकलने का यहीं से बनाई है और इसके किनारे किनारे आजाई आजाई है मन कर तो पूरा आजाई है ठेक है नहीं तो इतना याजी अपर आज़िक अधिश्व कहेगा बात को समझेगा यह कहेगा कि जन निकासी की ब्यवस्था करें ठेक है यह कहता है दखे है मैं को बनाना यह जाए तब निकासी की ब्यवस्था करिए तब करें आइसा बनाएंगे अब इसा कैसे बनाएंगे यादी प्राइब के लेवल से काटे हैं कहने का मतलब समझेए एक और अब छत था ठिक है इसी पर क्या लगा था आप मालिव छत के उपर लगाते हैं शाथ लगार लगाते पाइप तो पूरा-पूरा दिख आए आपको पाई पूरा-पूरा दिख किनारे के लेवल से काटेंगे तभी आपका चड़ दिखेंगे नहीं कि किनारे क्या यह किया है कि पहले से काटेंगे तब क्या करेंगे अंदर पाइप का हम क्या दिखा तेंगे दिखा देंगे K a किया दिखा धर गुंच बात को समझ दीका सकते हैं कोई दिखकत नहीं खो लेकिन दोर को की अच्छा लगता है तक इन दोनों के बीच में न है इस पाइप और दिवार के बीच में एकदम थोड़ा सब्सेयर दीखे कि हूँ फाइब का लाइन ठीक मतलब कि सब्सक्राइब क्योंगे यह फेक्षेए नहीं कर देंगे बिल्कुल कर देंगे ठीक है अब इसको करने कामन है इसको आप vestड़ लेकर चले आई है इसको नीचे चाहिए इसकों कूल कि बार्षा अब कितना है बोलगे ईससंद्र नइंहाँ करदेंगे अधाङ पाइप लिखेंगे कितना पाइप 20 सेंटीमेटर कितना कि आपका कि आपका दो सेंटी मेटर टेक्टा सेंटीमेटर बहुत है तो पानी निकलने का पाणिपल सथा कुछ नहीं है तो क्या नंबर है उसमें ठीक है तो क्या करना है और सेंड कर देना है उसको क्या कर देंगे तो सुधार करिए देखें वीडियो उसको बनाएं कि इसका सब्जेक्ट होता है बनाने का जब तक आप इसको बनाएंगे नहीं दो बार तीन बार चार बार कितना भी पढ़ेंगे मजा मतलब कोई मतलब भी नहीं है ठीक है तो आपको समझाया होगा रैंफॉर्समेंट ब्रीक कंक्रीट और इसके पहला वाला क्या बताएं तो आज हम पढ़ेंगे पैनल डॉर यह दिल्लेदार दरवाज अभी तक हम क्या क्या पढ़ लिया अभी पढ़ेंगे फांडेशन इन्हीं इस्पिरिट फोर इक उसके वाद ना झाब सिह साथ परकार का प्लॉर देखे थे उसके बाद हम स्लेप देखे थे और सिसे का स्लेप और आरवी का आज पढ़ेंगे डूर टापिक का लंबा चले क्या करेंगे तो सब्सक्राइब हो सकता है थोड़ा सा दिक्कत हो हम साथ में साथ कोशिच करेंगे फिकर आपको दिखाते हुए चले लेकिन आपके जो घर में आपके घर में जो दोर बनाया उसको जरूर देखिएगा ठीक है हम यह बताएंगे कहेंगे डोर में देखिए ऐस खुंठा होगा तो आप देखिएगा ऐसा मिलेगा साथ हम कोशिच करेंगे कि फिकर आपको दिखाते हुए ठीक है डन चलिए शुरू करते हैं आपको इसलेबस में जो है ओ है आपका पैनल डोर है कौन साथ और आपका फैनल डोर है ना यानि दिल्लेदार दर्वाजा के द मुड़ता है लघड़ी का और दूसरा हम पढ़िए आंसिक लखड़ी है और तो आंसिक काच ने है शीशे का ठेक है यह वैसा डोर जिसमें कुछ पार्ट सीशे का लगा रहेगा और कुछ पार्ट लखड़ी का ओभियम को पढ़ना और यहाँ जो पूर्णत किसका रहेगा ल पैनल डॉर यानि फूली बूड किसके लिए हैं पैनल डॉर करें फूली बूड हम पढ़ेंगे ठीक है पूरता लकड़ी का बना हुआ दिल्लेदार दर्वाजा ठीक है अब पैनल डॉर शुरू करने पहले कुछ टर्म समझें ठीक है हम लिख देरा है यहां पैनल डॉर है न अब का 1.2 मीटर गुण है 2.1 मीटर ठीक है क्या है यह दो दॉर की इंट्रियम जहां करेंगे उसके कितनी है समझेगा कभी एक दुम्रार फीक्स है लेकिन कभी-कभी एक दुम्राइब के जगा यह दूरुफाउच मीटर दे सकता है क्यों क्यूंख घर में घुशने वाला इंट्रेट में गेट रहता है वह थोलंव उसक्थ यांधे सकते हैं लेकिन क्या है कभी-कभी देगा स्टेंडर्ड क्या आपका एक दसमलों दो मीटर गुंड़े दसमलों एक मीटर आपकी आप क्या कहेगा पाइनल डोर का प्लान और क्रसेक्शन बनाईए तो आपको क्या समझ जाना है कि मेरा साइच क्या है एक दसमलों सब्सक्राइब नहीं तो देगा और साइज देगा इतने इतने का पैनल डोर बनाएए और साइज कौन सा देगा एक दुछ दो मीटर मुने दो दसमेलों एक मीटर इसको रट लिजिएगा ठीक है कैसे रटेंगे आप आपको देख रहा है आपको रटना ही जरुवत नहीं पड़ेगा और इस समेस्टर में आपको पता हो नहीं पड़ेगा जैसे उसमें क्या बता है पाला खसका 15-15 सेंटीमीटर का उसके पांच-पांच-पांच सेंटीमीटर खसका जब तक दिवार की मुटाई के बढ़ा और सेंटीमीटर सेंट उसके बाद अर्थ सब क्या था रटे ही तो थे रटे ही हैं तो इसमें कहां संफर मूला आपको दिखाएंगे नहीं दिखा पाएंगे तो काने मैक्समाम चीज़ बिल्दिन ट्राइंग में आपको रटना पड़ेगा कि इतना डाइमेंशन इतना होता है अधिक का डिमेंशन इतना होता है इसका लंप आहीं होती है इसके इतनी होती है किलियर हुआ वह चले स्बूर करते हैं यानि दो कोई कोई गलत ने होगा सब्सक्तुराइब का कैसे डो रहते हैं आपके में एक बाइन इसकी साइज कितना होता है होता आपका 75 सेंटीमीटर गूले मे 지ndra क्पचातर सेंटिमिटर कुれ 210 सब्सक्राइब पचातर सेंटिमीटर गुले 210 सेंटिमीटर यानि 90 सेंटिमीटर गुले 210 अब देखें उंचाइए हम उंचाइए कम करतेप कता हैं जितनाफ लंबा हैं तो लंबाई नहीं कम करते हैं लेकिंड़ाइं कम करते हैं कहां वह जानुट हो गया जैसे इस्टोर हो गया है ना यह वाले डूर देखेश की चंड़ाइं इससे कम है सब्सक्राइब कर सकते गटा सकते हैं इसमें पचातर सेंटीमिटर वेकिन आदमी को तो उतना ही रहेगा अगे तो आदमी लड़ जाएगा उसमें जाते हैं तो बार बार डाक्टर को बुलाना पड़ेगा खर्चा बढ़ जाएगा तब समझ लिए होंगे चाहिए सब में एक ही है अब दो मीटर को इसे लिख सकता है इसा बनाते हैं कि क्या करेंगे रिख सब्सक्राइब कर देखें लिख लिख करते हैं घर के सबसे बाहर इसको लगाएंगे नहीं इसको तुम्परी यूज करने लिए यहां चारा रखते हैं या फिर कुछ कबार रखते हैं लाइटीन बाथ रूम करने मतलब कि जहां दिखाई नहीं देता हो है ना चोटे-चोटे अनिपाटेंट वर के लिए इसको लगाते हैं यह होता है आपका बैटन एंड लेग्ड दोर यह पट्रे को कहते हैं बैटन यह अब है सुखकेन दंट यह ऊश्य पट्रा है कि बंद आता धरें से किस सबसरे स्कूलि On the कि इस तृट मोड़ी के सब्सक्तेया सब्सक्रांच है यह दो समझा रहा गाँ अथना आप नहीं है लुग हम बता देंगे ठीक है अब हम क्या बनाएंगे दोर बनाएंगे उससे पहले कुछ हम तर्म समझते हैं कि होते क्या है यह समझेगा दोर ठीक है सबसे पहले समझेगा पोस्ट पोस्ट मतलब होता है अब देखिए हम जो है ना डोर का फिकर बना दे रहें उसके बाद को समझाएंगे ठीक है अब बने रही है गाज के बाद आपका कोस्ता नहीं फसने होला ठीक है अब रहा है झाल झाल वहोगा कैसे उननीव अकृंकर देखे आपकोलग रहोगा रहा लएक क्या बन गया रहा दोट भडरल बन गया अनि दरिवाजा बन गया अब समझेगा इसांव гораздо चाव करते हैं जोंखत क्या पोस्ट इसां है यह नर्मिद worked पूस्ट पेलो को समझें पोस्ट होता कैसा है और समझेंगा यह के आपका पोश्ट का इस तरब हर वह दिन संधा ने फिर्ट अब इसमें और आइसे शाया रहता है यहां समझें है हुँ समझेगा यानि यह वाला जो होता है यह होता है आपका एवला डाइमेंशन शाड़े साथ सेंटिमेटर कितना होगा आपका साथ तेनों सेंटी मेटर ठीक है कितना अताब का साथे साथ और साथे नौ इसी तरह जैसे माली इसको अभी इसको बना दी है इसी तरह किधर भी होगा कि अगर भान भाई कि अगर कि अगर ठीक है कि इसी तरह किधर अब समझेगा है ना यह बन गया आपका क्या चौकट बन गया ठीक है यह वाला दूरी कितना है आपका अब बताइए जबसको घुमा कि आप सामने जर्खेंगे तक वाला दूरी दिखेगा साठे साथ वाला है ना यह निकहने का मतलब एक वाला कितना आपका साहे साथ सेंटीमेटर एक कितना हो जाएगा आपका जो चौकट है साहे साथ सेंटीमेटर अब जो कटे हैं कटा है अब कटने में क्या होता है डोर आग इसी में इसी में फिक्स रहता है आग इसी में निकलता है डोर इसी में रहता है इसी दोनों तो रहते हैं फंसेंगे निक मलते हैं तो यही दोनों में कहा है फिक्स रहता है यह वाला दूरी समझेगा यह वेला कि इधर से देखेंगे तो उतका 10 cm एक सपनुपांस यह वाला कितना होगागा यह का आप से लेका लेकिन इधर से देखेंगे तो कौन साथ दिखाए देगा तीन वाला सुन्भाद सब्सक्राइब है और था से 5 संतीमीतर पर अब हम बनेगा अब हम बनाएंगे आपको आपको हम समझा रहें ठीक है अब हम बनाएंग तो बनता है नप समझें कि तब्सक्राबशक रस्तिंटाबसे करतें रिंट्फ अई इधर कितना गया गए हम 12 1 divided सेंटिमेठर कटा है यह सब्सक्राइब दो काटा ऑग कि इवला कितना दिख जाएगा 15 सिन्ति मीठ्य है क्छा है अपने घर में देखिए और बंद वह होगा वहाँ काट होंगे हैंना है इसी तरह उसी में क्या होता है फिक्स रहाता है और लोहे का जो ठोकां रहाता है और असे मैं एक गुमता रहाता है थेखने तीन से देखनें कि सिर्फोट ब़ुकर था हुआ हिसी तुरह ओपर सब्सक्राइब कि आपका हेट पोस्ट यह वाला इस वह तो ऑफा इस तरह कि आये इसमें बिसक्राइबा कटा लाएगा इसमें भी देखेंगे का हमें इत्य आफ देगा वाला कटा रहेगा अब अब जहां आप है अपने घर में लकडी का चौकट होगा देखिए जिसमें दोर खुलता है और बंद होता है तो क्या होगा यह सिंगल पल्ले वाला यह तब भी चलेगा डबल पल्ले वाला है तब ही देख लिए चारू तरफ चौक यह रिएट कितना रहेगा तीन का ठीक है उसके बाद इस सारे सारे चीजें हम कहां शब्द बताएंगे ओं तरह बदाएंग इतना बताना था आपको पोष्ट के बारे में और हेंग पोष्ट के बारे में ठीक है अब समझेगा जह 120 क्योंगरे 210 होता है एक सोबीस कहां होग दर्वाजे की नीचे तक कितना होता है 2-10 होता है ठीक है इसे मुझे काते हैं होर्ण कितना निकल राता है ये 15 सेंटेमीटर कि कि 20 या पिर 15 हम निकालेंगे 15 सेंटेमिटर अब किलिए रहा है निचे से लेके अगदम उपर तक कितना है 210 सेंटीमेटर जब कि चौकट के बाहर से बाहर कितना 120 सेंटीमेटर यहीं सेंटीमेटर को क्या मानेंगे एक सेंटीमेटर पर खिचेंगे अब समझेगा सबसे पहले आप खिचेंगे कि एक सो एक सो एक सेंटीमेटर यहस एक सोथी एक सेंटीमेटर है यहनिंडे की टीकर अब धिक है अब समझिएगा में 120 हो गया दो इसकी मोठाई कितनी है इसकी मोठाई है आपका सब्सक्राइब कितनी है Depression ऋए शेंटीमेटर आपके घर मेरी एधिस लगडी कते हो दिखें जिए उम बतास दो आपको मिननट पो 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 का मैं की लिएखिए कि ये वाले क्या है है आपका है आपका शारे कम है तो ऐसा लगा होगा करने मतलों मोटाई ऐसा होगा ठीक है और आपको साड़े साथ वाला इने पतला वाला भाग दिख रहा होगा और मोटा वाला भाग क्या होगा इधर होगा ठीक है ऐसा है ठीक है पतला वाला भाग दिख रहा होगा मोटा वाला नहीं दिख रहा होगा तो यहां से करके यहां से लेकर यहां तक कितना है 1.2 मीटर इस केल पर 12 सेंटीमेटर ठेक है अब दोकिए सबसाइब क्या है सबसाइब का है इसकी मुटाइब 10 बाग देजिए तो कितना देगा दसमी लोब 7,5 cm यानि 7,5 mm 67 mm ठीक है 75 mm को नहीं समझा रहा है तो mm में change कर दिए 7,5 mm खिदिए 7,5 mm पर ठीक है हो गया अब समझेगा उसके बाद 210 cm क्या बनाएंगे हम 210 cm हम बनाएंगे थे लौब बढ़ा के दे रहा है कि 210 सेंटीमीटर क्या बनाएंगे हम इसकी उंचाई बनाएंगे तो 210 को स्केल में चेंज करिए 210 का दस से भाग देंगे तो एक अई सेंटीमीटर है ला यह एक दम उपर से आई आए आप नीचा तक कि अधी सेंटीमीटर करेंगे यह यह तक कितना घया आप एक ही सेंटीमीटर ठेक है कहां से एकदम ऊपर से ठीक है अब देखेगा चौकट ना 120 के अंदर ही बनाएगा फिर 67 सेंटिमीटर कि इसकी मुटाई कितनी है सहे साथ फिर 67 आईएगा और इसमें बना देज़ेगा ठीक है इसके अंदर ही है कि आधा मोटा हो गया इसको भी लेवल में करते हैं तक है बात समझ रहा है तक है कि एक सब्सक्राइब आप उसके बाद यहाँ से पंदरे सेंटिमीटर निकाल दीजिए आप पंदरे सेंटिमीटर चौकट ठीक है 15 सेंटीमेटर क्या निकाल देज़ एंहां स्याधिए आफ 15 सेंटीमेटर ठीक है यहां सब्सक्राइब का इसे बनाना है एकदम ऊपर से लेकरके एकदम नीचे तक 2.1 मीटर कि महांद एक दढ़ा दो मीटर के अंदर की सवकट बना एक देज़नों की सब्सक्राइब क्या है ठेक दिखा है गाल यह अब देखें डा थोड़ा सफ टेना बन गया ठीक है कि वहां नहीं बीशेद होगा आप लोग समाच सकते हैं थिक है अब समझेगा इसके बाद इसके बाद इसे दोग कहते हैं क्या पोश्ट हुश्ट है कितने का है साथ सेंटीमीटर गुणे साथे अपका पोस्ट इसके वाद देखेगा इसमें क्या बनाएंगे हम 10 cm रिवेट आपको समझा गया जिसमें दर्वाजा फंसता है वह क्या काते हैं उसे हम रिवेट काते हैं अपने घर में देखें ऐसा बना हुआ तो सामने इस देखेंगे ना दर्वाजे के बाहर से इंधाय द तक करवादा क्या होता है ठीक है तो जो नहीं दिखता है उसम कैसे दिखाते में पढ़ के नहीं दिखता है उसम दिखाएंगे it से थीक है अधे समझेगा इसके बाद क्या आएगा है इसके बाद 120 के ना आधे पर आएगे नीडिसाथ 120 के कहां पर आगे और एक लाइन की देंगे त्थिक है लाइन की देंगे उसके बाद एक दिख रहा एंव दुरी कितना होता है 10 सेंट्स बांगे येख से 10000 उसे मोज़ें ओधरैंगा इधार है कित्ना होता आपका दस सेंटिमिटर इस किलब परश्र कराई जबंगे गगे तो इसे हम लोग कहते हैं इस दोसव दोस को इधर साथ आते हैं क्योंकि दिस्टेब करेगा ठीक है हम बताया थे ने ड्राइंग ना अच्छा लगना चाहिए ठीक है तो 210 सेंटी मीटर या फिर 210 मेलों एक मीटर इसे हम लोग काते हैं है करें हें हैं कि या इस्ति वाई'RE हैंगिन स्टाइल कितने कह है दस सिंंटी मिटर जो फान सेंटी मिटर अब समझें इसमेका integer कहने का मतलब जो आपका दर्वाजा होता है दर्वाजा चौकट की मुठाई से कम होता है है ना दर्वाजे की मुठाई जो घूमता रहा था जब पल्ला काते हैं पल्ले की मुठाई दर्वाजे की मुठाई से कम होता है तो चौकट की मुठाई कितना है ठेक दिये जो था चौकट की मुठाई कितना था जो सामने दिख रहा हो आपको दिख रहा आए इन्हीं 10 cm वाला तो दिख रहा है लेकिन किने की मोटाई कितनी होती है सद्थर जैनि धाई संथिमिटर कितनी होती है थाइज सेंटिमीटर रखतें इसका इंट मिल क्यान किया करें कितना काटे थे हम समझे यहां कती है है कि यह थीरी तेकि तैना हो कि तीछ राप को तो कहें थे इधर का मिलता है टो इसकी मों लोटा हुपाई कि नहीं द्रवाजे के मूटाई धाई इस में तु होता है कि सैंहें आका फेस्ट हो कि इसा तो नहीं है एके घर में जो दरवाजा और निकल रहाथा तो नहीं है में तेंस जो दुखिए गार पहले लिखेंगे जो नहीं दिखेंगे घर गाई संटीमीटर है किसे हम लोग कहते हैं दोनों जहां एक जगा मिलता है इसे मृतिंग स्टाइल किया कि एक लाइन में लाकर लिखने पर नहीं सुन्दा लगता है इस यहां से फिर यहां से ठीक है विख professorkī serves north iоп करेंगे और जब एक एक जगह मिलता है जैसे इदर से को इसको बंद करेंगे दर्वाज में कुछ कटा रहता है तभी तो जाके कहा कटा रहेगा आपके घर में दो पर लेवाला दर्वाजा उसको देखे इता खुला और जब आके यहां एक जगां बंद करेंगे तो एक क्या रहते कटे रहते तब दूसरे पाक चिपकते आच्छे से एक कटा रहता है यह दोनों में कट रहते हैं तो भी एक जगां मिलेंगे तो इसमें या फिर इसमें इसमें अब नीचे बनाएंगे तो दस सेंटीमीटर जाइए उपर और बना दीज़िए इसे हम लोग कहते हैं बॉटम रेल आले ठीक है पॉटम रेल एक कितने कहें यह आपका है दस सेंटीमीटर गुणे डाइ सेंटीमीटर कितना है दस सेंटीमीटर आपको दिख रहा है डाइ सेंटीमीटर नहीं देख रहा है फिर हम नीचे जाएंगे कि असी या फिर नब्वे सेंटिमीटर हम कितने पकए नीची सेंटिमीटर रचाएंगे कि उसके बाद 15 एक डूला दूरी कितना है आपका पंद्रे सेंटिमीटर इसकी चौड़ाई 10 सेंटिमीटर लिखिन इसकी पंद्रे और कितने का है 15 cm गुणए 20 cm कितने का है इसकी चौड़ाई क्या है अधिक पंदर सेंटीमेटर को गया और अधाइ सेंटीमेटर उसके बाद निच्छे आएंगे फिर बनाएंगे लिकी दे लिकी देंगे कैया के कितने का है कि आप में ने खिर हेला है दल ने संदेंटीमेटर कि इद काया व्यावा वाण्याओं नकितने का है फंद में आप बनाते हैं अब समझेगा इसके बीच में क्या बनेगा काफी आपके स्पेस बचेगा तो इसके एकदम बीच में आएंगा कहाएंगे एकदम बीच में ठीक है इसको हम इधर से लेखे चले आप समझ गया आप लोग बात इसको बना देंगे इसके एकदम बीच में आईए ठीक है कि एकदम बीच में इन दोनों के जो बॉक्स दिख रहना उसके एकदम बीच में और उससे समझेगा उससे और त्समिलों 25 cm उपर 60 25 cm नासे तीन स्थम 225 ओपर 65 cm संसै назв it मतलब सलसा सेंट्रीमेटर के इस कहंगे तो आफ ले कि तो का नतीन का मीटिंग रेल ठीक है आप मीटिंग स्टाइल ठीक है आपको सीथा ले जाना एक कि इसको नहीं लगाते हैं तभी कोई दिकत नहीं है लेकिन आपका ट्राइंग उतना अच्छा नहीं लगेगा ठीक है इसके बीच में ना काफी इसके बना देते हैं ठीक है इसके इसकी चंड़ाई थोड़ा कर दें कि तो अब दोनें बिच में बिच से अधा नीचे फिर पांच सेंटीमीटर ओपर 5 सेंटीमीटर नीचे आजैंगे दस सेंटीमीटर का बना देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है अब देखित जितना भी आपका बचा अब जितना बचाना इसमें क्या बनाना आपको पैनल बनाना है क्या बनाना पैनल और एक बात नोट करें का पैनल का कोई साइज नहीं होता है ठीक है अब समझें सबसे पहले क्या करेंगे किनारे से 3 mm छोड़ेंगे अज अब 2 पैनल नहीं होता है लेकिन हम अब को उतना छोड़ा रहे हैं उतना छोड़े आप ड्राइंगी ता किरेंग लगेगा अच्छा लगेगा है क्योंकि हम लोगोंतों को कित्ुक्ति चोड़ेंगे तो सुन्दर लगेगा ठीक है तो सबसे पहले सब में 33 mm का छोड़ेंगे आप कि और एक बाक्स बनेंगे सब में ठीक है और बहुत कियर फूली बहुत सी सफाई के साथ बनाना ठीक है नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा सब में चारो तरफ से 33 mm छोड़ेंगे ठीक है 33 mm छोड़ेंगे पहला यानि 3 mm उसके बाद 55 mm छोड़ना है ठीक है याद रखेएगा इसको 33 mm के बाद केतना चोड़ेंगे 55 mm ठीक है करेंगे तीन वाले को पांच वाले से मिला जांगे लग रहा है अब क्या लगारा वाद को देखें कितना संदर लग रहा है बनाएंगे स्केल पर ना तो मुदब बॉल उठेगा एंगा है है ठीक है अब का इसकेल को हम मिटा सकते हैं अब तो इभी मिटा सकते हैं पूरा ठीक है इसकी काम नहीं हमको तो क्या हो जाएगा यह इसकेल इसकेल क्या था आपका दस सेंटिमेटर इसकल टू एक सेंटिमेटर एक सेंटिमेटर देखेगा इसे हम लोग काते हैं हॉर्ण क्या कहते हैं और इसको लिखे जाएगा लिखेगा है एड़ पोस्ट कितने का है एड़ पॉस्ट कितने का है है तो चरह साथ गुणे सब्सक्षाइब उसके बाद इधर से दिखा दिएगा एड़ सेंटिमीटर कितना है इसको लिखे जाएगा हम सारे साथ लिए हैं अब दस भी ले सकते हैं या फिर आपको डाइमेंशन दिखा देना और एक तरफ क्या लिख देना है आपको नाम लिख देना लिखना इसको बूड पैनल क्या ल पाइनल क्या लिख सकते हैं अब और आप अब तो कोछ बतना है यह रिवेट इसे लिखना है आपका अब लिखना है देन सेंटिमेटर पूरे तीन सेंटिमेटर ठेक है जो काटे हुए है और तो ठेक है अब समझेगा कि इसका क्या है अपका फ्रंट एलवेशन है क्या है आपका फ्रंट इलवेशन है कि क्या जाएगा है फ्रंट इलेवेशन ठीक है अब इसका क्या बनेगा सेक्षान करने का मतले हम सेक्षान क्या बनाएंगे क्यों क्यों कि रिवेट कैसे दिख रहा है आपको नहीं पता कि रिवेट के बनाए रिवेट काटना यहां इसा नो हो जाएंगे मिस्तरी के दिएजा ड्राइंग अपक्या करे अब बना देगा अब भी अब हतु काटना यहां तोने तब इативन सबनाना पड़ा इसके लिए इसक बनाना पड़ेकं इसका दो तरफ से और इधर से काटके हम इधर बनाईए कैसे बनाना है कि ऊपर थोड़ा सा इस उपर छोड़ देंगे और तोड़ा सा सब्सक्राइब दोपर और स्केशckos favourite चोड़ को बना ले ना मेra हो सकता हूए क्सेंटी मीटर और कम नहीं होता है अभी हम exist घर करने पर को धिक्त। मेरा थ्लसका छोटा लबा बनेगा क्यूंकि एक की मेंने संतीमितर collected कर देए और ऍटनियनी सेंटिमिटर कब नहीं होता हुए समझ रहा है कितना हम असानी से एक और दि बना देखाते बना तो bundी लंबेसे चोटे समाज्द मेरा समझ देगा इसको बना लीजेगा ठीक वीडियो अभी मिलीच वीडियो से क्या करें गए करेंगे और इसका क्या करेंगे दो तरह से से करेंगे और कहां से देखेंगे इसका क्या बनाएंगे समझेगा अब इसको मिटा रहें इसको मिटा रहें इतना आपको इसका वीडियो पहले बना चुक्त सबसे पहले इसका वीडियो परने में जाया कैसे और वीडियो यादा लंबा से फिर्धान ऑगले इस वीडियो से सबसे पहले आप और शुक्त जाएंगा प्रेलिस्त उसका मिलेगा, उसको देखने गए उसको देखने आपको किले समाद आएगा ओक आप आन्स देखने ना बिसको साइवगे सरी डाका दूर अप्वाले सपर्चु के उसको मिता रहें जाएंगा भीतल दीएम कमेतलियां मितादी इसको एना तरिया को अच्छे से समाद है, ठीक है, रात को बद राज सारी करें, हम सोचते हैं कि अधर को बद राज़, अधर सौझ तर लेक हैं, फest लेकिते हाने, अदर को बद राज सारे करें, इसको सेख्षme करेंगे, आपको जहां करें, पहला है यहां सेक्शन कर दिए यहां को नहीं है आपको मन करें पर करें पर करें क्या है इसको पर से उपर्स है उसके लिए आप समझेए कि आपको नहीं दिख रहा है और जो आपको नहीं दिख रहा है प्रंट में कितना साइन हो देखिए वाला आधिक है ना यह साइन है आपका साइन हो अब देखिएगा इसी में कैनल में का लिए इसी तरह क्या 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 कर देखिए रही अब जो आपको में समझनाइं दोर सेक्षिन को समझनाइं ठीक है सब तो समझा गें क्या हरा राता है इससी खर Кटा रहता है अब इसमें तो सामने से देखने और इदेंगे तो कहां कंति है दूइक्पिन देखे hop लेकिन देखे है यहां कंति हुआ है उदर सी देखेंगे तो नहीं कंति लुए मतलब जो हमें डार्ग करने है समझएगा यह मतलत Dent कर दाना एट आर कर रही नहीं कि में लेकिन अथ कि जब आप इस लेवर करते हैं तो अपता है आप आप से देखेंगों उपर से इसा कटा हुआ शिदधेर आपको एसा दिखेए ठीक है I can समझेगा। यह हीसा सिदेरेख्ञा सिदधे सिद्धा कर दायेगा। यहां कांशा नहीं चोकर से चोकर काटेगा। चोकर आईकोद निञाका को नारी पक primeira तो उपर से कर देगा। अब इसक बना बना है। सब्सक्राइब किसी इसका उल्वाइब इसका प्रोजेक्शन और इसका पूर्जेक्शन है कि इसकी 4 कितनी है इसकी 4 आपकर सार्य साथ मदर साठे साथ यहां से लेकर यहां से जाएंगे और सारे साथ और तो प्रजक्शन मिला था और साथ ये लागि करें लाट लाइन करें लेगा ये शाहे साथ अधों करके काट गए है अब देज़िए अब बात को समझें आफ गणा उपर नहीं कहीं कर देजिए और और इसी का पूपर नहीं प्रजा रहे हैं इसे लिए इस दोर को काटएगे बूर को किनारे कि अधर ने घर बो जहां दर्वाजे लगा उसके किनारे को क्या लगा हो है तो दर्वाजे जहां खतम हो रहे हैं तो किनारे किनारे क्या मिल जाएगा आपको दिवार मिल जाएगा तो करना आपको दिवार बना जाएगा ती सेंटिमेट तो करना दिवार जाएगा तो किनारे किनारे क्या मिल जा इन». एवल वल चटना हो कि अति एजेगा हो क्यों पारें करतें इनसेंपिह。 इसके अतिना को करत चाहिए गा चाहिएं पूरें करतें. उनों स्थेंपिंधिमृटरं तुमति नहीं हो को क्यों पunya हैं? इत एंसेंपित हो क्वारें कि एजेंसेंपिमृटर? और झाल है के इसका पर रहेंगे इसका प्रोजएक्षिंट सरस्थ्य नहीं जो साहे सात मिली गया साहिंगी कहीं फिक जो आपकर दोदेखाएंगे जहां यह काटएंगे उसके सामने यह बी लिकाटें यह जो बादे है कि इसके किनारी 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 क्या दिन जाएगा आपको दिवार दे जाएगा कि इसका कुछ नहीं होता है जिसे कि नीचे से कितने दूर्टे बनाएंगे दिवार के बीच में बनाएंगे दिवार के बीच में बनाएंगे लेकिन आप अच्छे तरह जानते हैं आपको आपको नेक हैं मिलार कॉर्टे दिवार गलारी के लिचिति को इसको अपको अपको दिवार से दिवार्टे दिए शबचेंग, जो आपकर कट देखेंगे, ज्योपना विपने होपर से चलेंगे, जो सबक्यमzetष का पूरह्च पर, मेरें होपर देख्ण 13 का चुक होगा ना अने होगा कि सिंटीमीटर नीचा करके कार देड़ा है कि इसे कि मात प्रहें करें सब्सक्राथ पुर्जेक्शन मिल गया और यहां कि नहीं है जो अपने लूम्स कर दिखाए लादा यहां फंसेगा अब दर्वाजे की मुटाई कितनी है कर बताया थें दर्वाजे की मुटाई कितनी है के सखेए अब इसा खूलेगा बन दोगा उना इया ना कालता है आप दर्वाजे एसा खुलता है इसी में खुल देजी पढ़ लेगें इहीं दुनों में फी ट से राता है और आके नीव बन दरता है का जमाब तो नहीं दिख रहा है हु मैं सभी है ठीक है जिन भेच आप रिए ताकी जेरा नहीं में आप इह समझे न है कि इतना समझ है ağa कर रहा है है कि इसे रहे हिए इसयद इर त इस से डिप इस्तैइल है इसके बाद मीटिंग इस्टाइल के बाद मीटिंग इस्टाइल भी लाई दून तरफ इसका प्रजेक्शन और इस लाइन का प्रजेक्शन किसे हैसिंग करना है किसे हैसिंग करना है इसा नहीं है हैसिंग आप इसा कर देजिए अब दूसरे वाज पर लेका दूसरे करना इसको करना है इसको इधर भूमाएं इसको इधर भूमाएं लग लेका इसी उद्धा पैनल बद रहा है अब पैनल को कुछ नहीं करना क्रासक्षां क्रासक्षां कीजात मिर्य बद रहा है किसका करेंगे आपके से सिरीपना उसमा इसमिश अंगे किसका करेंगे अभी हम कहाँ आक भाल में कहां करेंगे यह नी हैं आप में किया लिखनगे है जिरे कना दानों अब दिखेंगे है वाइवुन कि इस के ऊपर किया तो की आवज के मॉटाय कितनी है 50 cm 3 cm समूँ रहा 9 तो ठीक रहा है घ्जा है यह नुर चप्रेटे मेरा कि नacious जिए कैनेथ लेगकर एपिंट स्मूटे के फिर दीकला सेंटीमेटर क्लाक करआ साहे चौकट साले साथ तो प्रॉजेक्शन धे यह हमें पहले साथ नौ मां कहीं काहीं सब्सक्राइब करते जैंडिवाल में कहीं करता था कहने मां लगा ऐसा इसे भाए कि एसा है थीक है इसा किसे आपको अपर लेका ऐसा एक है कि इसी है समय लेजिए इसका पंबनावत थेखिन कि देख यह अब गया कि एक इतना यह पर दियो नवाला परिंध मोला रखने ज्रव्र और तार किरेंगे यजे देंगे क्या कि सिल्हें एकना हम प्रोग्रिक्सीं परकार और अन्य जिस दिन के सब्सक्तार पर होते हैं आइसने पर पर के सिली बिंधाब लमाते हैं तो और चौकत में कि एम और इसी में चिपके जाएगा। बार बार उंकर आपर देखें ऊपर को समझेगा अब क्या क्ट रहा देख लेए ज़े लिए काते हैं इसको बाद इस चौकट कटा बन जा है। इसके बाद जीके बाद करें। करें दाईए करें। नहीं करें। बाद लॉपर को फिर्टता ये डपने करें। लेकिन एक बाद समझेगा इसे बाद समझेगा तो आपके गर में जहां डौर होगा दरवाजा और खिर्टी ऊथ क्या दाला गया होगा उसे ओपर एक बीम डाला ही होगा तो बीम नहीं पढ़ना है हमको लिंटर पढ़ना लेकिन आप मानके वे चलिये यह बाद में कर दनेंगे लिए कि आपक दो इन दर्वायद ऑपर क्या डारा दिए रहाता है है जब इसको ऐसे का जए स्के ंगा इसके जिए बीम और विर तो कंकृींटिंग लड़ाता है तो क्या दिखा देंगे हम कंक्रीटिंग दिखा देंगे और इसके ऊपर क्या रहता है उका दिवार रहता है तो दिवार के इतना मोटा और उसी में क्या लगा हुआ दिखे इतना पतला वह दर्वाजा में पूरी दिवार देखा है इसी में दर्वाजा कि अब समझने में बात है इसको लगता है इधर कुछ नहीं है कि इधर का चोकट कैसा रगा इधर के होगा इधर का चोकट यह बना चोकट होगा ठीक है चोकर से क्या लगा हुआ है दरवादा लगा हुआ 25 00 102 9 अब बदाई बोलत और धरकर तो दिख रहा था बनादिये अधर से देखने पर जो कर बच रहा है वो दिखे किस्ट रहा है देखिए जिदने चावपट के मुटाई है उब सब्सक्राइब क्या लगा वह दरवाद पुलिए जोपट को मुटाईब कितनी है कि यह बदेखे य्जारा हुआग है यूशनके कि अादि कि इतना साथ को चाण है नो तो जब उधर से देखेंगे तो इतना इक्ष्ट दिखेगा दिखेगा इधर वार चौपट दीखेगा कितना साहे नहीं है यहां से लेकर यहां तब यह वारा साहे साहे नहीं है जब आप इसकेल बनाएंगे तो आपका अच्छा बनाएं इसाहे नहीं है आपको नहीं है अपने घर में जो लगा है डोर उसको किनारे से दिखेंगे काट करते देखेंगे जर्वादा क्या है कि बहुत कम जब अभी रहा हुआ है इसकी मूटाई क्या है इसकी मूटाई अधिक दर्वादा पतले में ही लग जाता है और दोसरे वारे का भी क्या देखेगा आपको जोकर देखेगा ठीक है एक कंप्लेट हुआ क्या सेक्षण इन्हीं क्लास सेक्षण वाइवन और वाइवन ठीक है तो अभी हम इस वीडियो मतलब अभी हम डोर का वीडियो कि आप सेक्षण करना है जैसे वीडियो का देख रहे हैं तुरंथ हमको क्मेंट करते करने किसा समझ आया या कि आपको अच्छha से समझा गया होगा वीडियु अच्छे ये ऐने जो करनेां तो जैबना रहे पर ल。 अजह को अच्छे सब्स बना दें दोश्य भूल जब जरूर जरूर एसमेश करिएगा कि आपको सेक्षन कितना समझाया ठीक है उसके आदार्ग पर हम क्या करेंगे आगे का हम डोर का वीडियो गनाएंगे ठीक है यह जिदिक आप चैनल पर नए हो तो इसको सस्क्राइब जरूर कर लेजिएगा और वीडियो क्या करना है यह निवी एक खिडकी अब जैसे डोर तापका डोर तो परकार से हमको परना था एक तो फूलिवड का और जर्टूर ऑुलिव सब्सक्रा pian solve का धरलियो आंशिक का यहा शिच्छ्चर धर खिड़क भी हमको दौड़के को परना पड़ेगा यह मैं लाद नुट दूसरा आपको क्या पढ़ना पड़ेगा आंसिक मतलब कि आधा लकड़ी और आधा काच का ठीक है तो देखें जिसको डूर अच्छे समझ आगे उसको यह समझ आजाएगा ठीक है तो फीफ्ट और शिक्स नमबर का अच्छे देख कि इसको यह कोई दिक्कत ने होगा क्योंकि आप सो अब कुछ बेसिक अंतर समझते हम दोर और विंडो में हम क्या बताएथे आपको उस सेशन में दोर पढ़ा रहे तो क्या बताएथे कि दोर का साइज जो होता है कितना होगा चौड़ाई एक दसमलो दो उचाई दो दसमलो एक किलियर साथ है ना चौड़ाई 120 सेंटीमीटर छाए 210 सेंटीमीटर वात एक लगा लेकिन बींडो का कोई साइज नहीं होता है याद रखिएगा बात बिंडोगा कोई साइज ने होगा तो हम कैसे बनाएंगे का मतलब है कि कोई साइज फिक चैप्स कीविंडो बनाइन sleeping this at 70 or 90 सेट्पीटेमीटर का कहा बिंडो बनाए यानि 90 सेट्पीमिटर कुरे 90 सेट्पीमीटर का समझ रहे हैं बात यह साइस का बिंडो ऑ सकता है लेकिन जब दोर कहेगा तो कहेगा दोर बनाईये लेगन विंडो का साइज फिक्स नहीं होता तो कोई विदो देगा इस वाला बिंडो बनाईये या फिर ओ कहेगा कि कि इसका साइज इतना है विंडो का इसका पैनल विंडो बनाई है ना अब समझेगा एक और चीज में क्या अंतर होता है कि यह देखे डूर एक आउजाएगा आपका कि अधर बनाते हैं ठीक है पर अंतर समझा दे हमना मैं अगरे देखें एक है आपका ढोर है आपका डौर यह वह बस हमें सम्झा रहे हैं विंडो कैसा होगा कश दिख़ा अंतर आपको कुश अंतर दिखा क्या देखा कि विंडो डॉर मैं ढॉर में समझेगा डौर में इसको कहेंगे हम दोनों को पोस्ट लेकिन इसको कहें कि मैं लोग सी याज डबल यह ठीक है तो पहले एक चीजे नहीं होती नहीं होती है पहले होती थे उसी में लगते थै और जाते में नहीं है इसको हते हैं अभी बिंडो में यह पर समझें यहां आप समझेए ौए यहां यहां क्या था दस सेंटीमेटर दस सेंटीमेटर फिर बीच के बाद इधर दस सेंटीमेटर इधर दस सेंटीमेटर ऊपर दस सेंटीमेटर रेल नीचे दस सेंटीमेटर टॉप रेल बाटम रेल लेकिन लेकिन फ्रंट में फ्रंट में किसके विंडो के विंडो के ना फ् हम आपको समझाएंगे डाटा आपको रटना पड़ेगा अब समझेगा बिंडो में मैक्सिमम चीज़े कितनी के होती है आपको सारे साथ सेंटिमेटर बात धान सुनिए बिंडो में फरंट में आपको सारी कि सारी चीज़े कितने डाइमेंशन के दिखेगा सारे साथ सेंटिम है थे कि माल लेते हैं छट्टे हाँ यह आपका है तो फट्टे हाँ यह थे अब समझेगा यह यह निया चौकट अब आप कोची तरह पसाथ पिछले वीडियो में चौकट कितने का होता है चौकट सारे सारे साथ गुणड़े सारे सीह नौ सेन्에 होते हैं हम क्या बोले चाहिए दिखता है युणढ़े साहरे साल SCOTT समझेगा चौकत हैं इधर ऑन पर इधर कीफाइग ना एक कितने कर ऐफ ए इसात कर रएगा कितने का सटारे साथ कतने का वीच मेंट करेगा양 te Francisco स्टाइल आभेगे साथ का रहेगा ऊपार नीचे सेंटेमिटर अभियों की चलिक पुझने केDיק प्रंट में सारे के साइज आपको कितने की दिखेंगी साधे साथ सेंटी मेटर का कि लिया है आपके लिए असान है एलिवेज और सेक्षन करेंगे आपको समझ रहेगा देखियेगा जो मेरा आज का बनेगा बिंडो है नव पाइनल काने दिलेदार बंदो बनाएंगे फुली तका क्या रहे गा उसाइज क्या लेलए 60 संतिमीटर गुले उल्हक आंश अगने चलिए ti-स सेंंटी मिट्रों कितना ओ सुन नबब संटी कि Mak highlights इसकेल कितने रहते है इसके लोग आपका ऊल्च पहला क्वां कितने खेचेंगे एक संथिमीटर सबसे पहले होता है उसके बाद मुचाई होगा ठीक है तो पोष्ट के बाहर से बाहर कितना है साथ सेंटी मिंटर नहीं इन दोंग परद आप 10 श्राइब होगते सबसे पहले इसको एना साथ शेंटिमेटर कितना साथ सेंटिमेटर समझेगा फिर एल्डन कितना होजाएगा सध्षा करना है आगा 60 से भाग देदेजिए यंहीं 6 संटम शाय संटम इसान के सथ मुलोग सथ 5 जाएगा नहीं समधा रहा है अब समझेगा यहां एक ना है यहां से ले करके यहां तक कितना हो जाएगा आपका आपको इंहां से लेकर यहां तक कितना है साथ सेंटी मीटर अब इसी के अंदर समझे है अब यह उचाई कितना मिलेगा आपको 90 cm ठीक है उचाई कितना मिल जाएगा आपको 90 cm ठीक है 90 cm अब समझेगा 90 cm कहां से लाएंगे हम यहां से ले करके 90 cm यहां से लेकर यहां तक भाई जहां मेरा नीचला चौकट रहेगा है ना यह देखिए 90 सेंटीमीटर अफिर यहां से साथ सेंटीमीटर उपर जाएंगे और चौकट बनाएंगे देखते जाईएगा है ना बात फोनते यहां से लेकर ऊपर अधीर अधा है आधे चौकट ठीका रहें है कितना स 만들어 संटीमीटर का और हजिआ का कहने मतलब हार्न कितना सिंटीमीटर निकला है फंडरे सेंटीमीटर अवब 2 वी निकाल सकते कोई दिक्कात नहीं है ठीक है किटना निकला है फंद्रें सेंटीमीटर अब दिखेगा तो इसके बाहर से बाहर और साथ संटीमीटर तब इसके अंदर ही हमको क्या सबसे पहले इन दोनों के बीच में आएंगे एक लाइन कीचेंगे है कि किचेंगे एक सबसेपहले बनाते ह써 क्या बनाएंगे कितने संटिमीटर सबते हैं इधर से साथ संटिमीटर हैंगा यह सीथे ए अद 흰से वीizar सेन्टिमीटर पिस थीच हां अब इधर चलते हैं नीचे से सब्सक्राइब करें दोनों के बीच में आएंगे लाइन की चेंगे उसके उपर सब्सक्राइब का आधा उसके उपर सब्सक्राइब इसके नीचे शाथ इसकी समना तरह इसी परवल खीज़ेंगे ठीक है निसारी के सारी कितने के दिख रहा है आपको साथ सींटिमीटर का यहीं हम बात कर रहे थे थीक है अब समझेगा वेट ए मिनट अब आपको या देखने सारे चौकत में क्या कटा रहेगा रिवेट कटा र अब कितना रिवेट इधा से संतिमीटर इंडेन अब क्या कर दे रहे हैं रिवेट है ना आपको दिखेगा नहीं हमको भी नहीं दिखेगा तो एक ऐसा हो जागा डॉटेड हो जाएगा कि कैसे हो जागा आपको डॉटेड हो ठीक है अब इस दोनों जहां मीट करेंगे उसमें भी देन सेंटिमीटर पर बनाएंगा इधर भी बना सकते हैं इधर पर डॉर में उधर बनाए थे बिंडों जान वो इसका मिधर बना रहे है ठीक है यहां से कितने में पर दिन सेंटि मीटर पर लेकिन इसकेल पर डियां में पर ठीक है अब बना देजिए आप क्या बना यह सबसे पहले चारों तरफ से तीन तीन में छोड़ेंगे पर कोई साइज नहीं होता है ठीक है अगती नहीं कुछ भी ठोड़ी है लेकिन हम जो बता रहे हैं उतना छोड़ेंगा तो आ डोष्ट करों प्ताव क्या होगा अच्छा लगेगा ठीक है सबसे पहले यहां से तिंतीर मीफ छोड़कर लाइन खिची मत शोड़कर लाइन खीचे देखने ल ण आज कि रत्रों में पर पांच से पांच से पांक दो को पटनर से तक हैं कि उसका अन्दर वाले को मिला दी कि अंदर वाज़े से आपको अच्छा दिखना होगा है अब समझेगा आप क्या करना इसका करना है सबसे पहले समझेगा अपने डाइमेंशन देखा देखा रहें एक इतना आज आएगा यहां से लेकर करके यहां तक साथ सेंटीमीटर ठेक है एभी कितना हो जाएगा यहां से लेकर यहां तक यहीं इसकी चौनडाई एभी साथ सेंटीमीटर ठेक है इसकी भी चौनडाई कितनी है यह हैं, साफ सेंटीमीटर, ठीक है, दो नहीं लीख़ए हैं सह सेंटिमीटर यह ठीक है, न रिकां की सकना है, अब देखिए, इथर का करना है, इद्वक को लेका ये लिखना है, टौक है, पोच्ट लिखना है, हेड पोस्ट क्या लिखना हैं सेंटिमेटर बूले साहे नौ सेंटिमेटर सबको पता होगा आप करेगा तोप ने यह कि इतने का है साथ सेंटिमेटर गूंडे धाई सेंटिमेटर क्योंकि यह तो आपका पड़ा है ना यह तो खुलने वाला बंद होने वाला तो उसकी मुटाई पतली रहती है नहीं धाय सेंटीमीटर रहता है ठीक है अब समझेगा एक यह आपका वुड का पैनल है गिभी एक रहा है यह का आइस फाई सब्सक्राइब हो यह पतली आप मीडिल रेल कि अ हुआ है किदने का है सब्सक्राइब momento ngذ ठेक है एक यह का हैंगिंग अस्तु इस्झल हों इस शारे हैं श्च्राइब कर दो हैंगिंग कि इस्टायल कितने का है साड़सा सेंटीमीटर है जाएंप सब की सेम है बत चारवत छोड़कर उसकी वादा इसको लेक पूर्ट एपको जील ना साब सम्सक्राइबै और बयर जाना सब्सक्राइब एक क्य वह घ्यावज एगा पोर्स्ट उपर हेट पोर्स्ट नीचे शील एक वह घ्यावज अपोर्श सरे शीन्टिमीटर गुड़े का ना क्या बूर्ड अ ए dat है आउनों की आउफ का पैनल एक कि क्रांट पैनल क। हुत आपको क्या हो गया कि लिए रो अंदिर अफ है यह वह पतने थ्रहेस्मेस आ गया था ठीक है तो मसारे लिख दी है सिल 6 साथ सेंटिमीटर सेंटिमीटर का एक कोस्ट हो गया अब इसका क्या करना है है अब क्या करना इसका यहां से लेके यहां तक जाईएगा और लिग देगा हार्न अब समझेगा अभे से क्या करेंगे से क्या करेंगे क्या करने वाला है अब हो पर करेंगे यक्स यक्स और वाइब है यह टीकली ठीक है आब जानते क्यों भी कि एक स्ट देख रहें हम फ़र से का सब देख यह इसको अब समझेगा इसको मिटा रहे हैं भी सबसे पहले हमें इसका प्रॉजेक्षन जाएंगे इसका परकूर के इसका दो सबसे पहले 30 cm मोटा क्या बनाना पड़ेगा आपको क्या बनाना पड़ेगा वाल है ना 30 cm मोटा क्या बना देंगे आप वाल बना देंगे ठीक है अब खुश समझे जब दोर रहेगा एक डो रहेगा अब का डोर ठीक है यहांसे इसको डीवार है इसी के बीच में क्या बना हुआ देखिए कि देखतो रहें इसी के बीचमे बना दिये इसे बीच में बन गया को यहां समर्जाओं स्सेधाऊ से अच्छिच को फ़िए क्या हो गया आपका दिवार फुरा है एक हो गया आपका गया ठिक है एक हो जब टॉर में पर दिखने मंद घी बटनाओ दिखेगा ग JON दिखें दिवाल के अंदर ही यह आपक का दोर दिखेगा किनारे किनारे दोर क्या बनांगे दिवार अब दिवार के बगल में क्या दिखेगा सभसे पर दिखेगा चौक जाए फ़ल का फिर्ट का पुर्जेक्शन आप जय का साइज कैसे बैइंड साथ बूसार नौ साहरे तो चले गए साहनों कैमा करते हैं अच्छी तरह से हैं ना हम कलास में बताएं है ठीक है चौकर को काटिए इन रिवेट को काटिए सारे मतलब कि देन जाईए है देन का जाईए आप प्रोजेक्शन और तीन माप के कार देजिए दिखिए देन मुले तीन का क्या देगी आपका अब इसी के बीच में क्या लगा देना है तीन सेंटीमीटर काटे हैं इसमें हम डाइमेंशन गरा कुछ ने रिखाते हैं एक कितना इधरा हैं तीन सेंटीमीटर इधर तो प्रोजेक्शन देन गए तीन हम उधर से आगा कार दिया है और जानते हैं पूरे पल्ला यानि अंदर जो है उसकी मुटाई कितनी है धाई सेंटीमीटर काटें कितना तीन उसी में क्या हो जाएगा ओ फिक्स हो जाएगा ठीक है अब देखे इसकी प्रोजेक्शन दाई है और इन दोनों के बीच में यान बना देजा है ना यही दो पल्ला है है इधर से खोज जाएगा अज्द में टोर में इसमें कुछ नहीं हमें समझना होता है नारर प्रस्ट्रा नहीं को कड्यों को का ओद आधर से एक तरफ से कर दिए इसका इसका इधर से própria कि उसके बाद देखें मीटिंग कट रहा है इसका इधर से कर यह मुफ के अब जानते हैं चौक्ट का सेक्षन कैसे करते हैं दूनों तरफ से अब दोब के तरफ पिछला वीडियों के नहीं विंडू है दोनों तरफ से कर देते हैं चौक्ट का बाकी जो बचा उसमें हम ऐसा प्रकार्ट नहीं कि हम बता रहे हैं दूसरा कुछ बता रहे हैं गलत है ठीक है अब लकड़ी का सेक्षण को होना कई तरस बनाते इसा बना दें तब गलत नहीं होंगा ठीक है इसा लिए उसके बाद क्या करना है सब को मिटा देना है कि अध्या हो गया आपका अब देखिए लेकिन एक वास अधर समझेगा लेकिन जैसे हम डूर में बताये थे कि जब आप इधर से देखे थे इधर वाला चोकट दिखा था वैसे जब आप चमक तो नहीं रहा है न अर्य थे समझे समझेगा वैसे जब आप ऊपर से देखे तो सी लूर में नींसी त्रौकट नहीं था लेकिन बींदो में ते दीखे-चौकट तो नीचे का चौकट धापको दीखेगा तो नीचे का चौकट जो खर तो तो में उपर से देखने देखने नीचे है कि अपका साहे नौत chlag है कि नहीं कितना आही अपका सागे ना थे इस और बाले नहीं नीचे वाला चोकाट सरे नो गदेखे पूरा गया पूरा गया लेकिन इसी के बीच में तो रहेगा वाई इसी में डोर लग गया मेरा हाथ दोर हो गया समझे आपको समझ रहा होगा इतना चीज है ठेक है हम एकदम डीप में जाकर समझा रहे हैं थोड़ा नौभी समझ है तो कोई दिकत नहीं है क्योंकि हम कई वीडियो लाने वाले हैं सब में धीरे-धीरे सारी चीजे समझ आ जाएगी है ना एक ही बार में कोई रजिनी कांत नहीं बनता उसमें टाइम रहेगा जैसे कि हिलकाप् नवस्की बात करने हैं भflowing पूदिशन में दिकत हुआ नहीं फैसमें हो सकता रहा हम कोशिच करनें पूरा के न situación क्या क्या में सेक्षिन थे इदर में सकते हैं है को इसको प कि आप हम क्या करेंगे श्रय्टन या और यह नहीं कि वाई वाई कि देखेंगा है अब दिखिये इसको मिता रहे है और रिखेंगा अब और देखे अब जाहां सेक्षन की एधर तो कुछ ही नहीं है इसके इधर ही हमको देखना अब दो यह एक जांपन लियत आपका अब इसी के बीच में क्या लगाव है अब इसको जब ऐसे काटेंगे समझेगा जब अइसे काटके जब इधर से देख रहा है तो बते खिड़की कूपर क्या लगा रहाएगा अब आप अच्छे तरह जानते हैं शार्जर क्या होगा खिड़की इसके ऊपर हाइडर क्या होगया कि इसे करेंगे section तो क्या दिखेगा क्या देखेगा लिकिन इसके उपर ऑपर क्या देखेगा लिंटर दीवार रहेगा आप समझेगा यह होगे आपका खिड़की इसके उपर 30 cm वार ठेक है इसको थोड़ा और इसको और बड़ा चले जाएंगे न अच्छा लगता ठेक है और इसी के बीच में इसी बिंडो को उपर 10 या फिर 15 cm मोटा क्या रहेगा लिंटल त्यार अगया आश्यार है आपका लींटल आएगा ठीक अब समझेगा जब अब इधर से देखेंगे सबसे पहले साथ सेंटी मीटर वाल दिखेगा एक आऊए आपका साहे मिदो धिखेगा साहे नो क्या करेंगा माप के काड़ देंगे त्युक्षा ब्रॉजेक्शन इतना तो दोर में नीचे सील नहीं था लेकिन इसमें नीचे सील है और एक बात दोर में नीचे वाल नहीं होता है लेकिन बिंडो में नीचे भी वाल होता है इसी 30 cm को आएंगे और नीचे भी क्या बना देंगे हम नीचे क्या बना देंगे वाल इसी निचे में बना देंगे एफ लन बना देंगे और तेन संतिमेंटर उसका साम नहीं कटेगा बना देंगे रिवेट है और इसे में क्या करेंगे किसको पल्ले को यह नहीं चौकट को ठीक है अब समझेगा वाल का सेक्षिन इस तरह हो जाएगा क्या कट रहा है देखर सबसे पहले क्या कटेगा टॉप लिए उसके बाद मीडिल रेल इसके बाद बॉटम रेल बॉटम कर देखर करके प्रोजेक्शन मिठा देजी आप कि उसके बाद जो बत रहा है और कपाइनल है पाइनल का सेक्शन इस्तरा कर देजिए ठीक है अब समझेगा जब इधर से काटे हैं तो इधर वाला चौकट देखेंगा नहीं दिखेंगा फिर वही बात हम समझाएंगे है ना इस चौकट कैसे दिख रहा था आपको इधर का च सीधे-धर दिखेग के न कटा हुआ है ना तो वही क्या कर एक सदैंड मत करेंगे मिला दोनीचे क्या ऑल बना ढखेंगे देंगे निश्के नीचे लिखना आपको सेक्षन के वाई वाई ठीक है कि या स्टी आपका सेक्षन यॉए है ना तो समझाया होगा आपको पूरा थेक कि तो देखें कितना असानी समझ बना है थोलगा सा टाइम कि नहीं को नहीं समझाएगा हम बीना क्लास पांच और छे को देखे इसको देखेंगे ठीक है उसके लिए उसके लिए थ्यान में रखते वड़ा सा टाइम लिए ठीक है बाकी आप आपको समझ आने लगेगा बाकी हम बहुत अभी मतलब की डॉर बिंडो का कम से कम पंचे से स लेकिन हमाहे यहथिशन नौन धूर बना देते हैं एक मिंडोर का इस सेसिशन हम कमेंट जरूर करेए उसके बाद को प्लेजन का लाकटा है और सुपा हम अधुए उसके हम कुश़ चुले टॉर से से मेचरा सुन्य बिंडों कीबार आप चिया पहलेंगा मथ थे मंसंतेरा लकड़े और किसका बना रहेगा भूड़ अब जानते हैं जो पिषले वीडियो देखें हम पूछते हैं कि डोर का साइज कितना आवगा तो कहेंगे 説से भारे सबसे पहले 120 खीचेंगे गया होगा इसके बास चोट की मुटाई जानते हैं वह कितनी की होती है 10 cm is equal to 1 cm ठीक है अब 120 के अंदर ही क्या रहेगा आप कहा देखिए हम गए नीचे कितना जाएंगे 210 210 कहां से जाएंगे उपर से जाएंगे एकदम चौकट के उपर से लेके नीचे तक कितना मिलेगा आपको 210 cm ठीक है यहां आएंगे और इस तरह लाइन खीच देंगे ठीक है अब समझेगा अब इसकी अंदर यह साथ सेंटीमीटर 14 क्या बनाएंगे हम चौकट है ना पता है क्लास नबर फाइफ और शिक्स में बताएं सब सीज़े तो हम डारेट खीच रहा है ठीक है अभी क्या मिला है है 120 के अंदर चौकट और 210 एकदम नीचे से लेकर एकदम चौकट के ऊपर तक इसके बाद 15 सेंटीमीटर हम क्या निकाल देंगे हार न 10 या 15 सेंटीमीटर दस ने निकालने पर थोगा चोटा दिखता है तो अच्छा रगता पंद्रे तो पंद्रे निकाल देते हैं 15 सेंटी सेंटीमीटर पर क्या खिच देंगे लाइन क्या खिच दिये लाइन इधर से 10 सेंटीमीटर चौड़ा बनाएंगे हैंगिंग स्टाइल इधर 10 सेंटीमीटर चौड़ा मीटिंग स्टाइल इधर भी 10 सेंटीमीटर चौड़ा हैंगिंग स्टाइल अग डाइरेक्ट आप इस यहां ठीक है कैमरा यह थोड़ा सा गलबड़ इसलिए गलबड़ बनना पड़ा है अब सब लोग जानते हैं कि इसमें सेंटीमीटर नहीं यहां नीचे से से संटीमीटर क्या बना देंगे रीवे जो कटा रहता है एक है इतना बगल में सब भाई है कि हम बच्चे नहीं सयतान हो कर रची लगब आपका सेंटीमीटर कि अदें इन सेंटीमीटर इ Спफे कितना एगा और देन्ण है इसमें भी कटत आता है सारी चीजें हम पता चुका है ठीक है कलास नमर फाइफ और शिक्स में तो बस खीच रहे हैं कहां अंतर आएगा ना इसमें बता देंगे फिर नीचे से इसको दाइमेंशन को दिखाते हैं यहां नीचे से लेकर यहां 10 cm अब इन दोनों के बीच में जाके लाइन के पतला सा इन दोनों जो खाली स्पेस बस रहा है वहां से और इस लाइन से या यह पर पांच में नीचे इस लाइन से 5 मूब पर वाज़ना इन यह तोटल मिला यह हुआ आज़ा आपका 10 cm का इक्ष्डारें है ना अब देखें कुछ समझा रहे हैं नहीं क्योंकि इसको हम समझा चुके हैं फिर किनारे से 33 mm पे हम क्या खीज़ देंगे लाइन कि देखें किनारे से 33 mm पे पूरे में लाइन की दिज़ पाइनल में कि अब ठेक है है अब देखें फिर इसमें किनारे से 33 mm पे छोड़े से अब पांच में छोड़े देजिए किनारे से अंदर वाले से पांच में कि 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 अब देखें यह दिकाएगा कि पूरता लकड़ी का बनाई है तो उपर भी इसी तरह लगा देंगे यह दिकाएगा कि लकड़ी और कांच दोनों लगा रहे गा तो इसमें कांच का सिंबर बना देंगे देखें अच्छ लगा सकते हैं इसमें भी लगा सकते हैं कोई दिकत ने ठीक है इसमें कुछ भी लगा सकते हैं कम से कम एक जगा कांच आपको चाहिए दोनों लगाने पत्रन अच्छा लगता है थोड़ा सा कि अधिक है अधिक है सिंबल कांच का सिंबल है और बूड का लकड़ी है मतलब बूड का पहनल हो गया तो बस यही अंतर है ना इसमें और आसान है उससे अब देखिया हम नाम लिखेंगे अब एक आपका एंगिंग इस्टाइल तो पोस्ट है न जया देखिए और क्या है पोश्ट पोश्ट है सलै साथ संती मीटर गुडे साथनों सिंटि मीटर एक्या है अपका यह को जाइगा अपका बाटम रेल बी ओ डबल टी ओ यम रेल कितने का 10 गुड़े धाई सेंटिमेटर यह नि जो दिखता है उसे हम पहले लिखते हैं दस वाला दिख रहा है धाई इसकी मुटाई नहीं दिख रहा है ठीक है एक यहाँ जाएगा भूड का पैनल बूड पैनल का कोई साइज नहीं होता है ठीक है एक हो जाएगा हैंगिंग स्टाइल यह अच्छ ए अंज आई अंज हैंगिंग स्टाइल कितने का 10 गुड़े धाई सेंटिमेटर का है न एक यहाँ जाएगा उत्तिरी वेटे मिनाट लाइट कट गई कि चलिए आधा गंटा वेट कराने के बाद लाइट आया ठीक है अब समझेगा एक यह होगा यह होगा आपका लॉक रेल कि एक यहाँ जाएगा लॉक रेल पंद्रे गुड़े धाई सेंटिमेटर का यह ना एक इतने कढ़ाइक है यह होजाएगा आपका ग्लास पैनल क्या यह होगा यह होगा रिवएक यह होगा यह होगा यह दिन सिंटीमेटर गुले सेंटिमेटर और अपका टॉप रेल देखिए क्या है ना कि मेरा मेरा मेन फोकस ही रहता है कि हम जतना कम समय में जतना ज्यादा ज्यादा आपको दे सके ठीक है तेकते होंगे हम पढ़ाते हैं तो मतलब कि एक परसेंट बात नहीं करते हैं आते हैं शुरू में बताते हैं और कि पिछले वीडियो में क्या पढ़े था इस वीडियों का प पढ़ा रहा है इसलिए क्योंकि इसको हम डिसकस कर चुके इसको बहुत ही आराम से पढ़ा है तो इसमें कुछ है नहीं है ना वही चीज को दो आरा लिख रहे हैं है यह होता है और फॉस्ट कि इसले साथ ना देखते हैं यूटूब चैनल पर वीडियो तो बहुत है बहुत सब्सक्राइब लोग है यहां जा रहे हैं यहां पी रहे हैं यहां जालते रहे हैं मेरे में पढ़ाई करा हमाप कोई वीडियो नहीं चाहेगा आपका ठेक है अब बता रहा है वे दिद्धा चालीस परेंट अभी ऐसे लोग हैं जो बीना सस्क्राइब कि यह देख रहे हैं तो बढवाज से मत करिये चैनल को जल्दी जल्दी सस्क्राइब कर लेजिए ठीक है एस हम सेक्षण करेंगे अब देखिएगा इधर जो भी होगा आप लिए कोई सबसे पहले किनारे से इधर क्या दिखेगा 30 cm मोटा वाल यह कितना हो जाएगा आपका 30 cm इसको बता चुके हैं सारी सारी चीजे बता चुके हैं था रहे हैं ठीक है सेम इसी के लेवल में आएगा सेम इसी के लेवल में ठीक है सब्सक्राइब कोई काम नहीं है सेम इसी के लेवल में आएगा और जहां खतम हो रहा है वहां वहीं से इधर आजाएगा आपका 30 cm मोटा क्या मिल जाएगा वाल ठीक है देखें पतला बन गया मेरा कि अधर न क्या हो उसके बाद कश्राइब 50 साथ वाल प्रृजेक्शन जाएगा ढ़ी शाहरे साथ का चेंट चाहिए conoc प्रृड्स त frameworks नेीचे सवह के सब गखेंग अचे जले ठीक है उसके बाड है do कि देन्ध वाला नीचे से कच चलिए यह बाला पोर्जेक्शन देन्ध पोर्जेक्शन देखते और तीन मंप के कट लिजिए हुए है ठूँ फ्र बशुक्षावी तिन किया माह के काट लीजिए और इसी इस बीच प्रिच हम क्या बना दो धर राष होता है 5 και से क्षान दोनों तरफ कर देजिए सब्सक्राइब कर दोनों तरह बन दो एक तरह फोलेगा इस तरह बंद होगा उसके बाद दिखें एक कट रहा है न यह तो काट है एक इस तरह सेक्शन कर देजिए और इस तरह सेक्शन कर देजिए फिर इधर का मीटिंग इस्टाइल इसको ऐसे कर देजिए इतना तम सब पढ़ें को अब इसमें सीशा कट रहा है पिछले वाले में 56 में क्या कटा था कितना मिट का वीडियो हुआ क्टेक्व हाँ 2 लं अब देखे इसमें क्या मिलेगा आपको शीसा का को क्या होते है बस कुछ नहींक्त बना देना सब्हब लगद सब्हुод्याल करके अब यहां से कितना उपर गया है जितना मन कर उपर जए ठेक है जा सकते हैं इसके उपर क्या मिलेगा वाल मिलेगा कि इतना सेंटीमेटर चौड़ा है तीज सेंटीमेटर है ना सेक्षन कर देजिए लेकिन दस सेंटीमेटर मोटा इसके उपर क्या मिलता है लिंटल मिल जाएगा अब जाएगा अब जमझेगा यह तो हुआ सब्सक्राइब गए तो अब देजिए फिर वाला प्रोजेक्षन गए तीन माप के कार देजिए उसके बाद इसी चीज को नीचे क्दमाजी है और कहां मैं करें तक कहां इसकी उन्चाई खतम हो अब दिखिए क्या इधर कर रहा है इधर का डॉयल बहुत इस इस में कटर और इसमें लगड़ी कट रहा थें इसके बाद इधर वाला पूरा देखता है लेकिन बिना कटा उबा तीधर दिखाघ कर दिखा दिए हैं है क्राश सेक्शन वाई वाई ठीक है तो यहां कम्प्लीट हुआ क्या पैनल डॉर जो की लकड़ी और क्राश का बना हुआ आज हम पढ़ेंगे फ्रस्ट डॉर पिछली वीडियों हम कवर कर चुके आपका पैनल डॉर फूली बूड का पैनल डॉर बूड और ग्लास का उसके बहुत ही आसां टापि अधर और यजेश याज तांध मातल होता है आज के अधर सब्सक्राइबं सबस्सक्राइब कहीं तो जाल फॉड़ा यह यह स्लोव ईज क्या करते हैं यह स्वाड़ लगड़ी ना इस अब मेरे चिपका दमें हैँ प्लाइबूर अब जा ABS यह पु twenty words लग mist मैक्सिमम करते हैं एक परिक्दक होते हैं देखिये चीजांद अब सारी चीजे पता में भाथ क्षश esteem साउसने करेंगे कोको पत़ा है 1 2' Болов का साई सबसे पहले स्केल मानेंगे कितना संबंध नहीं कितना नीचे ढ screensente whichever का क्या बना दिया दर्वाजा बना दिए अब दीखें कितना है दो दस्मेलोval-1 के बीच में हम क्या बनाइंगे चौकड़ कितने पता है आपको पता है साह शलये साथ सेंटीमेेटर का और साह नौ सेंटीमेटर के अपको सारी चीजा पता है उच के अंदर ही दो देखिए पंदर से लेकर यहां तक कितना आपका एक दसमेलो दो मीटर चौकट के बाहर से बाहर और चौकट के ओपर से लेकर के नीचे तक कितना है आपका दो तक कितना ठोड़ी है इसके बाद क्या करेंगे समझेगा उसके बाद क्या करेंगे इसके बाद एक एक में दो एक में या फिर तीन में क्या करेंगे एक में दो या फिर तीन तरफ से छोड़ देंगे देखिए तीनों तरफ से एक छोड़ करके क्लाइन खीच देंगे क्या प्लाइबुर आगे चिपकाया गया तो आपको सामलिस को दिखाई देगा क्या क्या करेंगे एक लाइन खीचेंगे तीन में इसलिए बस लगना चाहिए कि यह अलग लाइन है और व अलग लाइन है इसलिए बस लाइन खशना उसके बाद कहीं बीच में डिवाइड कर देंगां कि पीच में किया करते कित не вр нез a कई तरह मुझे उसकते हैं लोगन आप बता यो हंके मिरुक्त करफ्यूस नहीं होना जिस में स्वाइब गलत होगा या फिर एक गलत है कहीं से और पढ़़े होंगे यह क्या करेंगे मांट खीच करेंगे लाइन खीच दिए जितना आप नजचीच पा रहा हैं उतना नचीचिक है जितना अब लाइन खीचेंगे उतना ही सुन्दर लगेगा मेरे तला हाँ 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 है क्या कर आप लोग बढ़ाई करते नहीं है अपने करना पड़ता है अब देखें उसके बाद दूसरे तरह जानते हैं अब क्या चीज़ है अब प्लाइबूर कई तरह से माडल के बने वहते हैं प्लाइबूर कई माडल के बने जो मन करें ओ माडल आप बना देजिए ठेक है कि है ना कि देखें इधर मारडल वन गया इधर सिंपल सा लगड़ी अब आप लेंग मतलब एक क्या की आपया है आपक का लकड़ी जो अन्दर लकड़ी हे हो पर से आन्दर समझे तो इस साइड में थेट आ month और दिख रहा है आंदर वाला उप थी संतलों को बना सकते हैं और कहीं कर दिख Julie oh को पता है लिख सुब्सक्राइब हार्ड गूड किया लिखेंगे आप हार्ड बूर इसमें कहीं मिटा करके क्या लिख सकते हैं कल रहे जाए ठार्ड भूर या फिर से क्या लिख सकते हैं आफ सफ्ट वूर आपका हारड बूर्ड यानी कठोर लखड़ी अंदर है ठीक है और यह क्या हो आपका प्लाय वूड्ड बहुत सिंपल सा हो गए आप अधिक नहीं आसां बताएं कि इतना इसमेच क्लोंद भीए हमें कर तो देगे अब इसका क्या करेंगे हम सेक्शन करेंगे ठेक है कर सब्सक्राइब लेकर देता हैं कि चाइगा साइज को मिटाते हैंं कितुन dob म HR एक मी ज's कि एक इसकेल को मिटाते हैं लिग दे रहा हैँ पर एक शूएपकर इतना था आपका दर सेंटीमीटर को एक सेंटीमीटर माने यह देखले हम दिखाए दे रहा है कि नहीं अच्छे सारी चीज़ है है नो वाउ ठीक है अब समझेगा अब क्या करेंगे हम सेक्षन के लिए आप जानते हैं है इसको अब हम दिखिए आपको सारा एडिया लग गया है थोड़ा साम फटाक्सिक बनाते हैं इसके किनारे हम एक लाइन खीचेंगे हैं इधार ती सेंटीमीटर चौड़ा कांटिनिवस का सिंबर बना देंगे यह एक इतना आपका ती सेंटीमीटर है कि नहीं फिर इसके इधर खीचेंगे लाइन है ना इस वाले पॉर्शन से सेम इक के प्रॉजेक्शन गयंगे और ती सेंटीमीटर शर् mi का बना देंगे रहें यह सारी चीज़े हम बहुत अच्छे सबढ़ें इसको में उसके बाद क्या करेंगे अब देखें चोट को परोजेक्शन रखा इंदर से भी चोट का पॉरजेक्शन आगे चला लोग आपके लिए पिछला वीडियो डॉर का आप लोग देखें ओंगे तब आपको समझ आएगा ठीक है ठीक है अर्ट इक बना देंगे हम अब इसी बन जाएगा आपका दोर है तो बस हो गया साइज लिखना होता है साइज पर लिख देते हैं कितने का साइज साथ सेंटीमेटर गुरे साड़े सेंटीमेटर उसके बाद प्रिवेट को डिश्यक्त कितने का देनों मीटर गुले तीन पाल सोथाइज सेंटीमेटर गुले बहुत लोग नहीं इसमें भी रेल बनाते है बनाते हैं बना सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है लेकिन अब इस तरह बना यहां अब इस तरह से दोनों तरफ से इस सेक्शन दोनों तरफ कर देंगे लेकिन समझेगा लिखेंगे बंदल क्या लिखेंगे डूर इसको डूर ही लिएवाला क्या दोवोड लिखिए गार को अब कि अब को पता आए रिवेट तीन सेंट्शंस्टीमेटर मोटर आता है यहींने एक कितना है संक्राइब है मिनें इससे इस साइड में साइड क्या लगा हुआ है दूनों साइड में पलाइबर लगा हुआ है दिकीएगा जब आप ऊपर से लगाना से देखेंगे तो इस से सस्क्नकैरेट कांटियस साइट के और भूस और इस सेट दोनाइ दोनाय भूड़ लग vet और वीच में किया है लकड़ी है सिर्फ है तो वीच में लकड़ी दिखाई देगा अ्ब दुने साइड में कि यह देखर ऑफ्राइब कि यह मोटाएं कितनी है थाए सेंटीमेटर है कि इसको तीन भागों बातना इधर दो पतले पतले बाग देखिए एक तो और एक दो इधर भी दो पतले पतले भाग एक पतले भाग बढ़ गए ये दोनों किया है एकदम एकदम सिधा सिंबल और कुछ मेरी बाहर गवार बहुत popular देगा तो बाहर लगा देगा अंदर अपने खराद देखता रहेगा ठीक है लिखिन आपको दुनों लगाना एक भी लगा देगे चलेगा उद देखिए आप क्या होगा बीच में लकड़ी हो रहा है तो लगड़ी का सेक्शन कर देंगे करेंगे आप कौन सा करेंगे वाई वाई का सेक्षन करेंगे ठीक है बहुत असान है वाई वाई देखिए यहीं से कार देजिए आप वाई डैस और वाई है ना इसको सेक्षन लेकर जाते हैं इसके ओपर क्या देख जाएगा है ना इसके ऊपर देख जाएगा आपका वाल है उससे पर ले डोर के ऊपर क्या दिखेगा लिंटल दिखेगा लिखेंगा आप गड़ से में थीक पने नहीं एक आपका लिंटल देखता है सबसे उपर ऑर बिंडो को ऊपर लिंटल दिखता अच्छी निनटल को समझ लीजिये अब दिखेगा साथ का प्रोजेक्शन जाएंगे साथे नों माप के क्या करेंगे काट देंगे काट दिए फिर देन्ड का प्रोजेक्शन गए तीन माप के क्या किये हम काट दिए देन्ड का प्रोजेक्शन जाएंगे इधर से रेट वाला और तीन माप के क्या किये काट उसके बाद यहीं कि आजाएंगे हम नीचे तक आदेंगे चौड़ा काट रहा है और यहां मिला देंगे अधिके पीछे वाला चौकट आपको दिखाई देगा यह सब को पता है पहले से परत्राइब पीछे वाला आपको चौकट दिखाई दे दिया है वाला हम इसको जानव देंगे प्लाइबूर बना रहा है कम से कम दो लग खिछना रहा है यह जगा प्लाइबूर का सिम्बल है अ कि अधिशन अ कि प्लाइबूर खुल तिक है इसके बाद क्या हो दो हैगा कि उसके बीच में बना देगे लकडी का सिम्बल देखें पतने वीडियो बलर न करता हो कोई है नहीं न देखने वाला अधिक हो पच्छा क्वाल्टिए हो थिखें ले डेंगे क्राश सेक्षन वाई वाई डैस सिंपल है आपका क्या वाई दिखना है कितना आसान है फ्लश डॉर क्या हो गया आपका कम्प्लेट हो गया ओके कि अब हम पढ़ेंगे कि अब हम पढ़ेंगे वायर गेज डूर ठीक है अब चलिए शुर करते हैं कि अपढ़ना हमको वायर गेज वायर गेज डूर ठीक है अब दिखेंगे वायर गेज डूर एपी से मुझे तरह है कोई अंतर नहीं आएगा ठीक है डूर विंडू एक ही साइड जब यह पहला वाला डूर रेदी समझ गया हूंगे सारे आप समझ लिखेंगे एक सबदो jsब मिटर मुझे दो दश द्रम मेंटर मुझे जो अब matière ह Dual यह धीकर Champ भ compartार कर नहीं लगशिए और वेटा मिध सम्झ कर रहा रहते है थे फिल डूर लगा तरफ है ना लेकिन इसमें क्या करते हैं एक ही चोकड में बाहर के तरफ हम लकड़ी का दर्वाजा लगा देते हैं और अंदर के तरफ किसका दर्वाजा लगा देते हैं जाली का जालीदार दर्वाजा लगा देते हैं ठीक है समझे जैसे कि है ना अब समझें एक क्या हो गया आपका लकड़ी का दरवाजा यह हो गया लकड़ी का दरवाजा एक चोड़ में और इसी के पीछे क्या लगए रहेगा आपका कौँसा वायर गेज इन्हें पूरा जालीदार दरवाजा रहेगा भी हम बनाएंगे ठीक है यहनि क्या होगा जब भी आपको माली गर्मी का दिन है लकड़ी का दरवाजा खोल के छोड़ दीजिए अब क्या होगा अब हावा लाइट जो भी होगा इस दरवाजे के रास्ते से आपको घर में चली जाएंगी लेकिन कुटा बिल्ली या फिर मत मत्षर मक्ही कुछ नहीं जाएंगे सब बात को समझ नहीं जाएं अदर सिर्फ करें जाएगा और कोई नहीं जाने वालाज में एक तरस है ना एक तरफ क्या रगा देते हैं हम लोग कि अलगा दोसरे तरफ कि लगा देते हैं अभी दिरे-दिरे समझाज आब अब समझेगा इसको हम देखते कैसे है ठीक है इसको इसको बनाएंगे सबसे पहले तो आधा हम लकड़िका दरवजा दिखिए गांगा रहा और हम को लेना चाहिए था यापको ऑच्छे समझा है ठी फिस्elnे चाहित तब क्या करें तब क्या करेंगा गाई इधर से काट करके इसरा निकाल देंगे опять 6 यहां से काटके दी आधा दिये त riders आला जब कि लख documents तरब बना देतें एक तरब लगडिका्न बना देटे हैं अभी आजाएगा आपको समझपाने जैसे समझ जब किया है है में आपका हम कि बका चांगत कुछ एक घर आपका लोगने का सफ एकर इधर फॉलाग मैं और सुपान करके खतम कर दोते काम अब क्या करेंगे अब इधर से भी क्या हो अभी अन आपको है की नहीं है है उसे टों से हम लगा नादेंगे जाली वाला और इधर क्या लगा देंगे हम सिंपल सा अपना लकडी वाला जो अभे तक लगाते आते थे क्योंकि अन्दरा जाली वाला नहीं लगम ठीच है खेlles हाँ अब समझेयेगा आप आप इसको बनाते हैं ठीक है सबसे पहले को बनाते है एक दस्यार को दो ठेक है करें उसके बाद दो दूरो एक किसे लिग्त शक्र देखे एक दस्यारर तर्पम्लों जादा चंब्ला ने की नहीं कि यह कि वह हिए अब समझेगा brother है और इसके बीच में इसके अंदर क्या बनताब का है था नहीं इये बाहर से बाहर तक कितना यौह का इप का 2 दसमलों arbitr एक मीटर और यहां से यहां किया आए आफ का efforts दो मेटर ऑनбо कर दिए और आ हैं मेज है कि नहों असान है थेग्ज, अब क्या करेंगे, सिंपल जाय से प्ऐनल डॉर बनाते थे, इन दोनों के बीच में यह एक लाइन चीज दीजै, कि उसके बाद इधर बना ये आप टो हैंगिंग इस्टाइल इधर बना ये आप हैंगिंग इस्टाइल बस पाइनल के तरह इधर बना ये मीटिंग इस्टाइल इधर बना देजा मीटिंग इस्टाइल है ना इधर बोटम रेल बोटम रेल इधर टॉप रेल टॉप रेल करता है एक इतना है आपका दस संटिमेटर कि इतना है आपका 15 संटिमेटर लेकिन नीचे से कितना है आपका स decrease Saanag जैले항 तो दर फटाना है ऑपर वाल योला लगषाओ कितना आपका 10 cm ठीक है ना यह सब 10 cm के यह भी 10 cm एक कितना आपका 7.5 cm आपको पता है आपको कि अब क्या करेंगे एक तरफ किया बनाएंगे हम जाली अब इसको भी आप जानते इसके एगदम सबसे पहले सब्सक्राइब करते थे पीछे भी क्योंकि हम जब दोर शुरू के थे बहुत अराम से एक चीज समझाए थे तो बार-बार उसे चीज़ को बोलना अच्छा भी नहीं लगता है अब देखिए उसके बाद क्या हो जाएगा आपका यह पांच-पांचे में कि है ऊंड़ से एक वह ही आं चीज कह रहें थह एक तरह लगड़ी दिखा दिए लगड़ी का पेनल ठीक है एक तरफ लगड़ी उससी में कांच कहार देगा आज भी उपर लगा सकते हैं आपको पता है ठीक है और दूसरे क्या करेंगे देखे इसमें आपका दिखता अजर 수도 राता है किसी में लगा सकते अब इसको क्या करेंगे पतले एक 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 दूरी पर क्या करेंगे इसको बाट देंगे देखेंगे अब आपको समझ आया है ना कि इधर वाला जो पीछे वाला है है ना समझ गए एक तरफ का चौकट को बीच से काट दिया है एक तरफ लकड़ी का देख रहे हैं एक तरफ हम क्या देख दे रहे हैं आपका वायर जाली दार ठीक है अब समझेगा अब सारी चीजें वहीं लिखने का कोई मतलब नहीं है इसको लिखेंगे हम टॉप रेल है तो आप लिख लिखेंग अब क्या करेंगे एक चल्एगा आपका यक्स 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 डैस ठीक है कि इसके जाएंगे पर ढूंदर ऑपर जाना तहां गेज इसके चलिएंगे है यह कितना चाहुडा तीजिमिटर क्यों मुंटाय से से अजये रहें। सब ग९ह उसके बार दखेंगे क्या को किcida कटिए क एक नहीं कि अब समझेगा मुझे अब हम आदेंन वाला जाएंगे टीनल सब्सकर द lateman काल देंगे दें तिन अब दोणु तरफ से काल टेंगे उत्साइव को मसक्रापना को दोन्हेर्प के लगा दिए ऊंपकिन समय कर दो झाल कि कि शोड़ास यह झाल बाहर यह नहीं इंदर वाला सहाब का जाली काली जाली इसमें में पहले चोकाट का कर देता है बहुत है यह बना देना आपको 2-3 लाइन खीच करके और इसमें जाली बना देजेगा फिर बन गाली और क्या लगड़ी वाला दिखे लगड़ी वाली बहुत सारी चीज़ें करेंगी है कि नहीं सबसे पहले आपका टॉप क्या हैंगिंग इस्टाइल सोरी हां फिर बीच में यन बनाना आपको मीटिंग स्टाइल कि ऐसारी चीज़ आपको आता है इस बीच में पाइनल हो जाए है आपको आता है कराश सेक्षान यक्स यक्स ठीक है कि अधिया भी हम बहुत देर से क्या पढ़ते हुए आ रहा है आपका इसलिए एम दोर विंडो इसलिए हम थोड़ा सा मतलब कि उपर पर हम बता दे रहे हैं कोई दिक्कत नहीं क्या है कि हो चाहता है आपका क्या कि इसका ना अब देखिए इसका पर्रिक्शन जाएंगे कि उसके बाद क्या बनातेंगे व्लिंट पर उसके बाद एस साथ जाएंगे सब्सक्राइब कि मिटा ते पिद्ध जाएंगे इधर से भी तीन काटेंगे इधर से भी तीन काटेंगे अ कि है ना कि देखें इसी में लगा देंगे अब पर को पल्ले को कितना इतना नीचे आएंगे हम दो दस्मुल एग मैट कि अ कि अ कि थीक है अब दिखिया आपका कि यह वाला शिवत्य होसार आ सबस्क्राइब आप जानते हैं अंदर फिकाश को कया ना को इसकंब लगणवक है दर शोंकर काट अब करता है और इसके बाद यहां से क्या कटेगा सबसे पहले इसका प्रोजेक्शन टॉप रेल फिर इभाल उसके बाद वह इसके बाद बॉटम रेल हैं उसके बाद लकड़ी का सेक्शन हो जाएगा ठीक है आपका क्रास सेक्शन वाई वाइड असान है देखिए दोनों फ्लस दोर भी और क्या आपका फ्लस डॉर और वायर गेज डॉर है ना तो देखते था है कि स्क्रीन साथ ले लिजिए आप लो हाँ ठीक तो लग रहा है कि अब हम पढ़ेंगे समझेगा जितना भी परचा होगा ना आज आपका कंप्लेट हो जाएगा बस देखिए कि आप छूटेगा आपका विल्डिंग ड्राइंग विल्डिंग ट्राइंग में एक दो लेक्टर में तो कंप्लेट होने वाला नहीं है तो उसको अलग से कवर कि समझेहां अब कभी कवि को सब्सक्राइब लगए धूट यहां फिर सबसे पहले पनाएंगे सब्सक्राइब हम क्या होता है तो तो क्या है रही चीजे कैसे पढ़ते हुए आ हम इस स्पीड में खतम करेंगे तो यदि आप पीछे का कलास नहीं देखें तो जाइए यादे डिस्क्रिप्शन में चले जाएंगे तब भी प्लेलिस्ट मिल जाएगा नहीं तो आप खुद प्लेलिस्ट में जा करकर ढूंड सकते हैं ठेक है अब समझेगा क्या पाना है को पानल वीथ वेंटिलेटर है एक वेंटिलेटर मतलब क्या होता है रोसंदान के साथ ठेक है अब समझेगा सब को 10 cm को एक संटिमेटर में यादि आप गदह होंगे तभी नहीं पता होगा आपको एक दस्मलों दो मीटर गुने दो दस्मलों एक मीटर है ना जानते हैं आप लोग मेरे सेर हैं ठीक है क्योंकि यह साइज हम इतनी बार बोल चुके हैं कि मैं लोकी पुछिये मत यह तो यादी मेंने चाहिए अब समझेगा सबसे पहले एक दस्मलों दो मीटर सबसे पहले एक दस्मलों दो मीटर सबसे पहले एक दस्मलों दो मीटर उसके वाज दो दस्मलों एक मीटर है ऩो एक विंद्र दो दिश्य इसके इसके अंदर क्या रहेगा मिर सब्देश्य क्वर्मद penga की ऊक्ति है उसके बाद एक प्रॉइंज के बीच में क्या रहेगा मेरा प्रकोट रहेगा उसके बाद और हर न लेंगे है के निम्हों कहोर रेने निखल जायँगा ठीक है भी बीच में क्लाइं आएंगे 10 सेंटीमेटर चे में पिछले बार के तरह है ग्या श्रीड है जाइगा का डॉटंप रेल ब्रेक बॉटम-ार दो उसके वाद किया जाएगा आपका इसके बाद इसके बीच में आएंगे आप जानते हैं ना सुरू से पढ़ते हुआ होगा नहीं तो आप देख लिए कैसे बनाते हैं सारी चीज़े अब समझेगा अभी कोई अंतर नहीं है इसमें क्या बनाएंगे अभी हम रिवेट बनाएंगे ठेक हैं चलिए बाई बना दे कोई पढ़ाता नहीं है जल्दी आपको इंजिनियर्स प्वाइंट पर मिलेगा इसलिए पहले सब्सक्राइब टू इंजिनियर्स प्वाइंट यूटूब चैनल है ना अब क्या करेंगे तीन तीन एमें पर लाइन कीचेंगे अब है ना उसके बाद अब क्या हो जाएगा आपका पांच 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 एमेंट पर अब कि वाव क्लार फूट और हो गया है तो अब समझेगा अब समझेगा सारी चीजें लिख सकते हैं आप जैसे कि एक है आपका टॉप रेल कितने का साथे साथ गुले साथे नौ सेंटिमेटर एक आप आपका बूड पाइनल कि पारिनल का कौई साइज नहीं होता है एक अब का उस्ड़ा रेल शाणे आब साथ गुले अब आप जब आपका दसवर्यet 25 सेंटिमेटर हम से नब उत्मिकाशन वह लगा रहा हुए 10 सब्सक्राइब का बोलं हिएién डाइय सेंटिमेटर ऐसे होजाएगा पोटो जएगा चौसके बाद यहाज यहाज सेंटिमेटर है ना उसके बाद यह हो जाएगा आपका हैंग इस्टाइल है कि हैंगिंग स्टाइल कितने का 10 गुणे 2.5 सिंटीमेटर का यहां से मीटिंग स्टाइल गंता लगने लगा चले लेकर चलते हैं यह जाएगा आपका मीटिंग स्टाइल कि इस टाइल कितने का हो जाएगा आपका इस तो जानते हैं ना हो सकता है को नया वीडियो देख रहा हो तो सबसे पहले रिक्वेस्ट है पीछे का वीडियो दोर का देखके या यह तब यह आपको जागा समझाएगा अब समझेए अभी तो आप पैनल डोर बनाए अब इसके ऊपर क्या बनाना आपको वेंटिलेटर बनाना अब देखिए कोस्चन कैसे कहेगा कहेगा डोर और वेंटिलेटर बनाईए जिसकी चंवलाई एक दसमिलो दो मेटर तथा उंचाए कह देगा यह दो दसमिलो पांच मेटर कुल केंपन कह सकता है यहां पिर और यह दो दसमिलो एक मीटर का डोर कींवचा है को का सकता है ठीक है नहीं कहेगा लेकिन आपको नकुई तो डाटर देगा नहीं देगा तो कितना नहीं लीटो को बनाते हैं इसी को उपर चले जाएंगे के कितना तरही जाएगा कुल ला गार ई होता है हम चॉपकट कि समझ रहा है उसके भाद के हो जाएगा Albka कि पोष्ट पाद को समझ रहा है इधर कि población इसमें वी क्या बनाना पड़ेगा हमको क्यों कि एहां Kayla अब इसी में लगेगा तो इसमें भी अब क्या बनाना पड़ेगा गया अब कि अब बीच वाला चाहे तो मिटा सकते हैं रहने भी देंगे तो कोई नुकसान नहीं ठीक है अब इसमें रिवेट कि य हैं इसने बड़ेंज जाये यानी यहां से लेकर यहां तक कितना है रिशाप अपर सर्क्राइट और यहां अब्र रहेगा अश्यां बड़िद है और यहां तक कितना है एक दसमलो 2 मीटर फिशले har ग कितना या तो डिवाइड कर सकते हैं या फिर इसको एक ही लगा सकते कालिया को लगा सकते हैं उपर लखड़ी का अब लगा यह था लगता है अब दिखें इसको क्या करना आपको तीन भाग में बाट लेंगे 40 सेंटीमीटर का जाएगा इसको भी करने तीन भाग में बाट दिए 40-40 सेंटीमीटर पर देखें 40-40 चार आठ और 12 उसके बाद क्या करिए इधर चले जाएए कितना साथ का आधा इधर साथ का आधा इधर इन्हीं टोटल कितना हो गया आपका साथ साथ सेंटीमीटर का आप 10 सेंटीमीटर कब जा सकते ह कोई बात नहीं बीच में तीन भाग में बाट यह इधर पांच सेंटीमीटर इधर पांच सेंटीमीटर इसके इधर पांच सेंटीमीटर इधर पांच सेंटीमीटर इस सारी चीज़ें भी हम क्या बना देखें पाइनल लग जाएगा देखिए अब इसमें भी क्या होगा आपका इसमें भी क्या होगा आपका यह रहेगा कि अब क्या करेंगे अब सबसे पहले तीन तीन एमें कि सबसे पहले तीन तीने में पिछले बार के तरह देखिए उपर भी लाइन नहीं रहा है कि तीन तीने में सिर्फ हम अभी वह बनाए है है ना क्योंकि अभी आपको अब इसमें से से लगा देना से से काव लोग सिंबल जानते हैं अब लग रहा है कि नहीं एक आपका डोर भी पैनल डोर विद वेंटिलेटर है ना तो एक आओ गया ऊपर वाला क्या खोल देंगे तो हवा निकल जाएगा ठीक है अब देखिएगा अब इसका क्या करना पड़ेगा आपको सेक्शन ठीक है तो ओपर लिख सकते हैं पोस्ट यूइ आवे लगए ग्राव और अपर उपाइनल ग्राव को क्ऌैनल में थेख सक ज्क बहूता असां है जगघावशर ढएक का में क्या में सट्रेशन बहुत आज इसका यक्स प्रविए यक्स यहां से बीज से कहीं यह मिलाए नहीं है यह सदाइस एक सद्वाइस ठीक है देखे ओपर का कट गया नो को पर समझ देख रहा है यह सद्वाइस तो देखे इसके इधर क्या दिख जाएगा आपका 30 सेंटीमेटर चनौला आपका वाल दिख जाएगा इसके इधर क्या दिख जाएगा सक्केल मिटाते हैं एदर 30 सेंटीमेटर चनौला वाल दिख जाएगा आपको को इसके बाद इसमें इसमें डेन वाला जाएंगे तिन माप को काट देंगे दिंगे दोनों को क्या करेंगे हम मिला देंगे कि बहुत देर से लोग पढ़ते विया रहे हैं इधार कि इधार 30 सेंटीमेटर है कि यह चावकाट का सेक्शन दुनों तरफ से कि अगया थीक आप देखे आद देखेगा नीचे वाला सबसे प्रेक्षेक हेंगिंग करता पिर मीटिंग इस्टाइल हैं फिर देखेज इस तरह सेक्शन पही करेंगा तो यह संपर Season कर देजिए नव असान है लेकिन थोड़ा वह दिक्कत क्या करेगा आपका एवाला कौन वाला भाई है कि थोड़ा सा ज्यादा नहीं करता एक जगह क्योंकि बीच में यह जा रहा है तो थोड़ा सा यह करें तो भी सकार देते हैं देखेगा क्रास सेक्षण एक्स एक्स यास थे यह थेक अब देखें है सबसे पहले इसके ओपर अब इसके ऊपर क्या बनाएंगा लिंटल स्री दिवार बनादें में इसके ओपर है देखेगा है और अब समझेगा इसाड़ साथ वाला प्रोजेक्शन गए साट इनुम माप के बाइए दाटेट वाला और तीन माप इदर काट देंगे इसी को क्या अगें हम नीची आजेंगे हम थोड़ा सब्सक्राइब लेकर लिखें आप सिधा रिखाई यह उसके बाद यह वाला कि अब क्या करना पड़ेगा देखें अब क्या दिखेगा चौकट दिख गया कोई दिक्कत नहीं अब क्या दिखेंगा इँधर इस तरह बना देना है कि आअब बताते रहां है आए चैनल निए दो डॉतेड रहें लिए सेंटिमेटर रहें इतना कर देंगे फिन नीचे वाला लिगा रहें कर देंगे सिम्बल है इन ऩई ओपर लेले इस्टाइल नहीं लगा हुगा है तो डायरेक्ट हो जाएब आपका आपका शीमबण यह फिर रेल स्टाइल नहीं लगा काई ठीक है लगा देंगे लगाह भी सकते हैं तो लेखा जाएगा ना अब लगाई एक आँच्छा झाएगा आपका अटीक तक पोड़ नीचे देखिए कि यही क्या हो रहा था इसको दूसरे सब्सक्राइब कर यहीं थोड़ा सा आ रहा था ठीक है यहां जो है न अभी इसको बताते हैं इसको अप एक तरह समत लगी और भी बना सकते हैं लेकिन ज्यादा अब आप इसी तरह बनाएं कोई दिक्कत नहीं है तो एक यह आपका पाइनल दोर विद्वेंटिलेटर एक यहाद आपका क्रास सेक्षन वाई वाई डैस ठीक है चलिए है तो समझे आप दिखे इसको इसको पाइनल भी बना सकते हैं देखे जैसे कि बस कुछ ने करना एक ला रिस RAW खेल लेकिन झालद हो देंगे ज्यादा पलят तो नहीं चोटा है तो इस प्रफवन सब्हेंर लकड़ी और भी लगा उप्षि नहीं तो दो बीनना लकडी का सेशा बेना स्ब्रवन चलिःदों लमकोड़ ला रहे हैं उसके बीनLत उपके सब्सक्का नहीं सेक्षिं सुअ हूब लकडी के लिए क्या करना पड़ेगा संगनी में श्रूनांगल कि नहीं लगता है लेकिन कर बना लग्टि म tussen क्या करें करेंगा समझे सबसे पहले हांगी की श्टाईल है हैं सेन्ट में 10 अब इसके भीच व॥ आपको लघानाा पड़ेगा हैं कि इस तरह होगा एक फूलेगा बंदगा तो भी सब्सक्राइब हम कहांगे यदि पूरा लकड़ी का नहीं कहता तो वही बनाइएगा ठीक है आप समझेगा हम आपको क्या बता है डोर वीथ किसके साथ सेक्षन होगे राच्छे प्रपर दिख रहा है नहीं हम क्या बता है आपक करको मो fi मेरे भाई कोई दिकट ने होगा जैसे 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 हम दोर बना है वेंतिवेटर का साथ वएसाँ क्या बन जाएगगा विंडोस regulated लगा लीजेगा ठीक है तो एडीह अब टाइम त्हे यही बराया था कोई पढ़के नहीं गया था हम खुद पढ़के नहीं गया से कभी कभी याते हैं राता है इसमें आपका सारा कुछ है कुछ नहीं बात की छूटा है ना तो आल दी वेरी वेस्ट